इस पर्टिकुलर सीरीज में हम इतने क्वेश्चंस करेंगे कि आप लोग कहेंगे कि मैम बस थक गए, आपने यही नहीं देखा कि ए बी सी डी क्या होता है, सीधा वर्ड्स बनाना सीख रहे हो, तो कोई फायदा होगा नहीं। तो सेम उसी तरह से आपके कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए बेटा इलेवेंथ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो mole concept चैप्टर है ना, ये केमिस्ट्री के हर जगह में यूज होता है। अब मुझे एक बात बताओ, आपको एक रिएक्शन दे दी, ठीक है, अब कितना रिएक्टेंट यूज करें कि कितना प्रोडक्ट बने, ये सब कैसे पता चलेगा? जब आपको mole concept आएगा। Hello students, welcome to the amazing platform of Physics Wallah. Welcome to your backlog series my dear students. I hope आप सभी सुपर एक्साइटेड हैं क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स का एक बहाना है, मतलब हंड्रेड परसेंट ये बहाना चलता ही है कि मेरा तो ना बैकलॉग हो गया है, मैं ट्वेल्थ कैसे पढ़ूं, मुझे तो इलेवेंथ समझ ही नहीं आई हुई। And let me tell you बेटा, आपकी ट्वेल्थ के लिए इलेवेंथ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यस, वही होता है ना, जैसे हम फाउंडेशन की बात करते हैं, अगर आप कभी एक घर बना रहे हैं तो आपके घर की फाउंडेशन बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए, फिर वो घर सालों साल बढ़िया रहता है। बट अगर फाउंडेशन ही स्ट्रांग नहीं होगी तो काम नहीं चलेगा। खुद से ही रिलेट कर लो, अ, अगर आपको स्कूल में डायरेक्टली फर्स्ट में डाल दिया जाए, नर्सरी एलकेजी ना नहीं आपने अटेंड किया है, आपने यही नहीं देखा कि ए बी सी डी क्या होता है, सीधा वर्ड्स बनाना सीख रहे हो, तो कोई फायदा होगा नहीं, राइट? यस, तो बेटा ये सभी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है फाउंडेशन के लिए, राइट? यस, तो सेम उसी तरह से आपके कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए बेटा इलेवेंथ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक मिस किया है तो आप इस रिकॉर्डेड सीरीज में उस पर्टिकुलर चैप्टर का वो पर्टिकुलर टॉपिक देख लो, राइट? यस, तो आप सभी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम आ गए हैं। And I am Anushka Chaudhary, I will be taking your physical chemistry portion. So let's start my dear students. आज हम mole concept से स्टार्ट करने वाले हैं, ओके? तो ज़्यादा हमें टाइम वेस्ट करना नहीं है क्योंकि हमें बहुत सारी पढ़ाई करनी है, बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं। And let me tell you, इस पर्टिकुलर सीरीज में हम इतने क्वेश्चंस करेंगे कि आप लोग कहेंगे कि मैम बस थक गए, लेकिन हम नहीं रुकेंगे बेटा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और हर एक कॉन्सेप्ट को एकदम क्लियर कर लेंगे, राइट? यस, तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखें तो हमारा टॉपिक जो है, जस्ट अ सेकेंड, तो सबसे पहले बेटा हम mole concept को किन किन टॉपिक्स के अंदर डिवाइड करेंगे, let's talk about that. तो जो पहला टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं that will be your matter. Yes, and matter तो बहुत ही ईजी है, ये तो आप लोग अपनी नाइन टेंथ में भी पढ़ के आए हो, तो कोई खास दिक्कत होने वाली है नहीं, ठीक है। Second topic would be your laws of chemical combination, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Third will be my dear students mole concept. और मैं तुम्हें एक चीज बता दूं, ये जो mole concept चैप्टर है ना, ये केमिस्ट्री के हर जगह में यूज होता है। अब मुझे एक बात बताओ, आपको एक रिएक्शन दे दी, ठीक है, अब कितना रिएक्टेंट यूज करें कि कितना प्रोडक्ट बने, ये सब कैसे पता चलेगा? जब आपको mole concept आएगा, यानी कि कोई भी टॉपिक हो उसके अंदर mole concept जरूर इन्वॉल्व होगा, ठीक है। तो इसको हम एकदम एक्सेल कर लेंगे, don't worry, when I am here nothing to fear. चलो थर्ड टॉपिक हो गया है, then we'll talk about the stoichiochemistry, uh, stoichiometry, and then we'll talk about limiting reagent, my dear students, and finally we'll talk about concentration terms. बहुत ही सारे अमेजिंग क्वेश्चंस जो हैं वो इस टॉपिक से आते हैं, तो सारे टॉपिक्स को हम एक्सेल कर लेंगे। वन बाय वन हम हर एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं। The first topic is matter, ठीक है। तो लेट्स डिस्कस अबाउट मैटर। तो बेटा अगर मैम आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछती हैं, व्हाट इज मैटर, मैटर क्या है, ठीक है। तो ये तो मैम नाइन टेंथ में हमने पढ़ा हुआ है, हमें पता है what is matter. What is matter? Anything that occupies space and has mass is matter. ये तो मैम हमेशा पढ़ के आए हैं, राइट? यस। तो चलिए बेटा इसी को लिखते हैं हम सबसे पहले। यस, तो anything that has mass and occupies space is matter, ठीक है। चलो ये बात तो आपको समझ आ गई कि भाई मैटर क्या है। अब बेटा आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। मैं तुम्हें ना एक एग्जाम्पल देती हूँ। पहले तो हम मैटर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये पेन, मैम ये पेन मैटर है कि नहीं है? बिल्कुल। क्या इसका मास है? हाँ। क्या ये कोई स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है? बिल्कुल। तो ये क्या है? मैटर है। मैम पानी, इसके अंदर जो पानी है क्या वो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है? बिल्कुल। क्या उसका मास है? यस। तो बेटा वो भी मैटर है। Similarly similarly gas, vapours, air जो हमारे अराउंड है वो भी बेटा स्पेस ऑक्यूपाई करती है। अगर नहीं मानते तो एक चीज करना, तुम खुद ये आ, समझ जाओगे। तुम ना एक बाल्टी लेना, पानी की बाल्टी लेना, पानी भर देना बाल्टी में, एंड उसके बाद में एक खाली मग जो है वो परपेंडिकुलरली उसके नीचे ऐसे प्रेस करने की कोशिश करना। तो बेटा आपको ना जब वो पानी के अंदर जाएगा तो सारा का सारा पानी उसके अंदर, उस मग के अंदर नहीं जा पाएगा, थोड़ा आपको बहुत फोर्स लगाना पड़ेगा। तो वो जो रिपल्शन आ रहा है वो क्यों आ रहा है? क्योंकि भाई कुछ स्पेस जो है वो इस एयर ने भी ऑक्यूपाई कर रखा है, तो यानी कि मैम वो भी एक मैटर है, है ना। हाँ, तो चलो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब मैम ये तो समझ आ गया, लेकिन आपने एक चीज दिखाई मैम कि हमने पेन का एग्जाम्पल लिया जो सॉलिड था, हमने वाटर का एग्जाम्पल लिया जो लिक्विड था, ऑल्सो मैम हमने गैस का एग्जाम्पल लिया जो गैसियस स्टेट में था, राइट, एयर का एग्जाम्पल लिया। तो मैम ये अलग अलग स्टेट्स में क्यों है, के बारे में डिस्कस करेंगे, बिल्कुल करेंगे। चलिए बेटा अब मैं तुम्हें ना एक एक क्वेश्चन पूछती हूँ, जस्ट टेल मी दिस कि अगर मैं आपके सामने एच टू ओ लिखती हूँ, क्या ये आपको विजिबल है? आई होप ये आपको विजिबल है। यस। अगर मैं आपके सामने एच टू ओ लिखती हूँ तो क्या दिमाग में आता है? मैम एच टू ओ यानी कि मैम एक ही चीज आ रही है मेरे तो दिमाग में, क्या आ रही है दिमाग में कि this is this is water, water जो हम पीते हैं, एंड मैम ये तो लिक्विड स्टेट में है, है ना। यस, एच टू ओ को देख के यही लगता है, यस, बट यहीं पर आप गलत हो। क्यों? क्योंकि बेटा एच टू ओ तो, एच टू ओ तो सॉलिड स्टेट में भी एग्जिस्ट करता है। कैसे सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करता है बेटा? वो एज योर आइस, हाँ कि नहीं? यस मैम, बिल्कुल एग्जिस्ट करता है। सिमिलरली बेटा स्टीम, वाटर वेपर भी तो बनते हैं स्टीम, और वो क्या है? गैसियस फेज है, यानी कि मैम हम बोल सकते हैं steam that is your gaseous state. यानी कि एच टू ओ जो है वो हमने मेंटली ऐसे सोच लिया है कि वो लिक्विड ही होगा, लेकिन वो तीनों स्टेट्स में एग्जिस्ट कर सकता है। H two O is matter my dear students, and matter can exist in solid, liquid as well. समझ रहे हो कितना अमेजिंग है? तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। यस, तो मैम अब जो अगला सवाल आता है वो ये आता है कि क्यों ऐसा हुआ, मतलब कैसे पता लगेगा कि वाटर मैटर जो है वो सॉलिड स्टेट में होगा, लिक्विड स्टेट में होगा या गैसियस स्टेट में होगा, उसका भी आंसर मिलेगा। चलो अब उसका आंसर ढूंढते हैं, ठीक है। यस, तो बेटा जो आपका मैटर होता है, जस्ट अ सेकेंड, यस, तो जो आपका मैटर होता है वो मैटर बेटा आपका एग्जिस्ट दो, उसकी जो स्टेट होती है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। अब वो दो फैक्टर्स क्या हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। एक दो टाइप की एनर्जीज होती हैं और वो इनफैक्ट हर मैटर के अंदर होती है। एक होती है आपकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और एक होती है आपका थर्मल एनर्जी, ठीक है। तो जो स्टेट होती है ना मैटर की, वो एक्चुअल में फंक्शन होता है टेम्परेचर और प्रेशर का। हर चीज का रिलेशन समझाऊंगी, just two seconds. Ma'am state जो होता है वो फंक्शन होता है टेम्परेचर और प्रेशर का, ठीक है। अब समझो इस बात को, आपने आपने मतलब टेम्परेचर और प्रेशर तो हर मैटर के आसपास ही होंगे ना, यस। अब वो किस तरह से ऑपरेट कर रहे हैं वही डिसाइड करता है कि मैटर की स्टेट क्या है, ठीक है। आसान आसान चीजें कर रहे हैं इनिशियली तो आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, डोंट वरी। अब मान लो आपके पास में दो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, यस मैम हमारे पास में दो मॉलिक्यूल्स, और इन दो मॉलिक्यूल्स के ऊपर बेटा आपने क्या लगाया, बहुत ही सारा प्रेशर लगाया, ठीक है, यस। तो जब दो मॉलिक्यूल्स के ऊपर प्रेशर लगाओगे तो क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और थर्मल एनर्जी दोनों प्रेजेंट होते हैं। मैम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यानी कि पार्टिकल्स पास आ रहे हैं तो ऑब्वियसली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा होगा, बिल्कुल बढ़ रहा होगा। तो यानी कि बेटा हम कह सकते हैं कि यहाँ पे मैम जब हम प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो बढ़ रहा है। जब हम, जब हम प्रेशर बढ़ा रहे हैं तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि थर्मल एनर्जी खत्म हो गया, थर्मल एनर्जी भी एग्जिस्ट कर रहा है, बट अब बेटा आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है वो डोमिनेट करने लग जाता है। कैसे करता है दो मिनट में बताऊंगी, ठीक है। Next let's talk about the increase in temperature. अब मान लो तुमने टेम्परेचर इंक्रीज किया, मान लो तुमने टेम्परेचर इंक्रीज, तो जब तुम टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो पार्टिकल्स ना इधर उधर भागने लगते हैं। चलो एक एग्जांपल देती हूँ, तुम क्लास में बैठे हो, ठीक है, और क्लास में, अ, अचानक से कहीं पे थोड़ी सी आग लग गई, ठीक है, यस, तो भाई टेम्परेचर बढ़ गया, हाँ, तो अब क्या करोगे तुम, एक दूसरे के पास पास आओगे? नहीं, तुम भागने की कोशिश करोगे, रैंडमली इधर उधर भागोगे, मानते हो कि नहीं? यस, यानी कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो पार्टिकल्स का रैंडम मूवमेंट बढ़ जाता है, है ना? यस, तो पार्टिकल्स है भाई, एनर्जी बढ़ गया, रैंडमली मूव करेंगे, और जब वो रैंडमली मूव करेंगे तो my dear students आपके पार्टिकल्स दूर जाएंगे। तो जब टेम्परेचर बढ़ता है तो थर्मल एनर्जी बढ़ती है, और जब थर्मल एनर्जी बढ़ती है तो पार्टिकल्स रैंडमली दूर दूर जाना चाहते हैं। समझ आया? I hope समझ आया। अब इन्हीं दोनों चीजों को यूज करेंगे हम यहां पर, ठीक है। Now tell me something कि बेटा केस वन की बात करते हैं, ठीक है, your case one. Case one क्या है कि मैम अगर, अगर हमारी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो डोमिनेट करे, यानी कि वो बहुत ज्यादा हो थर्मल एनर्जी से। हर एक मैटर में दोनों तरह की एनर्जीज एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन दोनों में से कोई एक डोमिनेट कर रही होती है पर्टिकुलर कंडीशंस पे। तो अगर force of attraction thermal energy को डोमिनेट करे तो मैम अगर force of attraction thermal energy को डोमिनेट कर रही है, मतलब कि पार्टिकल्स ना बहुत पास पास है, और अगर पार्टिकल्स पास पास हैं तो बेटा सॉलिड, लिक्विड और गैस कौन सी स्टेट एग्जिस्ट करना चाहिए? मैम सॉलिड एग्जिस्ट करना चाहिए, राइट? यस, क्योंकि उसमें ना पार्टिकल्स पास पास होते हैं। तो बस वही बेटा यहाँ पे आपकी सॉलिड स्टेट जो होती है वो प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो सॉलिड स्टेट में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है वो डोमिनेट करता है over thermal energy. Let's talk about the case two. Case two में मैम अगर थर्मल एनर्जी जो है वो बहुत ही ज्यादा डोमिनेट करे over your force of attraction, अगर बेटा आपकी थर्मल एनर्जी बहुत ही ज्यादा डोमिनेट करती है over the force of attraction, तो मैम अब पार्टिकल्स ना रैंडमली इधर उधर भागना चाहेंगे। तो जब आपके पार्टिकल्स रैंडमली इधर उधर भागना चाहते हैं तो फिर आती है आपकी गैसियस स्टेट। मानते हो कि नहीं? गैसियस, गैसेस इधर उधर ही भागती रहती है, पार्टिकल्स की रैंडम मूवमेंट होती है। यस, तो मैम यहाँ पे हमारी होगी गैसियस स्टेट।
ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। Let's talk about case three. Case three में बेटा अब थर्मल एनर्जी ज्यादा होती है लेकिन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कंपेरेबल होती है, थोड़ी सी थर्मल एनर्जी ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। तो यहाँ पे आपकी जो स्टेट एग्जिस्ट करती है वो होती है लिक्विड स्टेट। ठीक है, यस, कोई दिक्कत नहीं है, यस। तो इस तरह से अगर कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एनर्जी से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो कोई गलती नहीं करनी। आई होप क्लियर है, यस। मैं साइड हो जाऊंगी, if you want to write it pause कर लो वीडियो को और लिख लो, ठीक है, perfect. Let's move to the next slide. Next my dear students, अब आपके सामने यहाँ पे सॉलिड, लिक्विड और गैस आ गए हैं। ठीक है, जैसी पिक्चर्स मिली आई ट्राइड, वहां पे मुझे स्टीम की पिक्चर नहीं मिल रही थी तो वो मैंने गैस दिखाने के लिए वैसी बना दी। ठीक है, अब देखो वैसे मास शेप यहाँ होना चाहिए था बट ठीक है, ऐसा करते हैं इसे हम यहीं लिख लेते हैं, व्हाइट कलर से लिखेंगे हम यहाँ पे mass, then we will have shape and then we will have volume. ठीक है, यस, परफेक्ट। अब देखो बेटा, अब हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। नाउ आपको ये बताना है कि कौन सी चीज कौन सी स्टेट में फिक्स्ड होती है। ठीक है, बस इतना ही बताना है, सिंपल सा है। लेट्स टॉक अबाउट मास। तो बेटा सॉलिड का मास फिक्स्ड होता है कि नहीं? बिल्कुल मैम, बेटा मास तो ना हर चीज का फिक्स्ड होता है, चाहे वो लिक्विड हो चाहे वो गैस हो। मैटर क्या है? Anything that occupy space and has mass, तो मास तो सबका फिक्स ही है। तो मैम ये भी फिक्स्ड है और ये भी फिक्स्ड है। ठीक है, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। Let's talk about shape. Solid की शेप फिक्स होती है? बिल्कुल मैम, सॉलिड की शेप एकदम फिक्स होती है, तो सॉलिड की शेप होती है fix. Let's talk about liquid. क्या लिक्विड की शेप फिक्स होती है? इस पानी को अगर मैंने इस बॉटल में डाल दिया तो ये इसकी शेप ले लेगा, इसी पानी को अगर आप कोई स्क्वायर बॉटल में डाल दोगे तो वो स्क्वायर की शेप ले लेगा। यानी कि वॉल्यूम की शेप, सॉरी, वो लिक्विड जो होता है उसकी शेप जो होती है वो फिक्स नहीं होती है। तो हम यहाँ लिखेंगे नॉट फिक्स्ड। ठीक है, perfect. Let's talk about gas. Gas की शेप फिक्स होती है क्या? नहीं। इस रूम में गैस है, इस रूम की शेप ले लेगा, किसी कंटेनर में डाल दो उसकी शेप ले लेगा, यानी कि it is also not fixed. ठीक है, चलो let's talk about volume. Volume बेटा सॉलिड की वॉल्यूम फिक्स होती है? बिल्कुल मैम, सॉलिड की वॉल्यूम एकदम फिक्स होती है। ठीक है, yes. Let's talk about liquid. Liquid की वॉल्यूम फिक्स होती है? Yes, that is important. Liquid की वॉल्यूम एकदम फिक्स होती है। अगर ये मान लो एक लीटर पानी होता, ठीक है, तो वो एक लीटर का पानी अगर आप किसी और कंटेनर में भी डाल दोगे तो भी वो एक ही लीटर रहेगा, वो दो लीटर नहीं बन जाएगा, है ना? यस। तो यानी कि मैम वॉल्यूम जो होती है वो लिक्विड की फिक्स होती है। Let's talk about gas. क्या गैस की वॉल्यूम फिक्स होती है?
ये है सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। गैस की वॉल्यूम बिल्कुल फिक्स नहीं होती। एक एग्जांपल देती हूँ। इमेजिन आप कोई इवेंट में जा रहे हो, मतलब, अ, रिश्ते, अ, किसी शादी में जा रहे हो और आपके कजिन सब एक रूम में आपका वेट कर रहे हैं। आप रेडी हुए, आपने फटाफट डीओ वीओ लगाया, डीओ क्या है, गैस ही तो है, ठीक है, डीओ वीओ लगाया और आप फटाफट उस रूम में गए, ठीक है। जैसे ही आपने रूम खोला, आप उन तक पहुंचो ना पहुंचो, पर आपके डीओ की खुशबू उन तक पहुंच जाएगी। कैसे? जो डीओ लगाया था वो गैस थी, यस मैम, और जैसे ही आपने दरवाजा खोला उस गैस ने उस पूरे रूम की वॉल्यूम को अपना वॉल्यूम बना लिया और पूरी की पूरी वॉल्यूम को एक्वायर कर लिया, राइट? यस। तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं कि भाई गैस जो है उसकी वॉल्यूम फिक्स नहीं होती, आप उसको जिस कंटेनर में डाल दो वो उसी की वॉल्यूम को ले लेता है, ठीक है, यस। तो मैम यानी कि it is also not fixed. चलो अब बेटा एक ना छोटा सा आइडिया दे देती हूँ आपको, छोटा सा आइडिया दे देती हूँ कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है, कब शेप फिक्स होती है और कब वॉल्यूम फिक्स होती है, वो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ, ठीक है, यस। अ, यहीं पे ही छोटा सा, अ, मैं एक पॉइंट बना देती हूँ। लेट्स सी हमारे पास पीछे जगह है क्या? नहीं, यहाँ तो हमारे पास जगह नहीं है। लेट्स राइट इट हियर, ठीक है। अब मैं तुम्हें एक छोटा सा, अ, एग्जाम्पल दे रही हूँ। लेट्स से शेप फिक्स करनी है आपको, शेप फिक्स करनी है बेटा। जब आपको शेप फिक्स करनी होती है ना तो इसके लिए ना दो चीजें चाहिए होती है। वो दो चीजें क्या है? अब इमेजिन करो आप और, अ, लेट्स से दो आपके फ्रेंड्स हैं, अ, यहाँ पे ये और ये, let's say this is Rahul and this is Ajay, ठीक है, राहुल और अजय, ठीक है। अब आप दोनों एक पर्टिकुलर जगह पे खड़े हो, ठीक है। अब मैंने बोला, अब मैंने बोला कि आप दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, ठीक है, तो ये जो इंटर पार्टिकल डिस्टेंस होता है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसे हम इंटर पार्टिकल डिस्टेंस समझ लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मान लो, अ, राहुल और इधर अजय खड़ा है, तो राहुल और अजय अपनी मीन पोजिशन को नहीं छोड़ सकते हैं। क्यों नहीं, अ, मीन पोजीशन को क्यों नहीं छोड़ सकते हैं वो भी समझाऊँगी। तो दो चीजें होंगी, ये जो पॉइंट्स है ये है आपकी मीन पोजीशन और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो है इंटर पार्टिकल डिस्टेंस, ठीक है, यस। तो मैम जब, जब पार्टिकल्स की मीन पोजीशन फिक्स होती है, यानी कि आप यहाँ से अपनी जगह नहीं छोड़ सकते हो, तो आप बस ऐसे ऐसे हिल सकते हो लेकिन अपनी जगह नहीं छोड़ सकते हो, ठीक है, यस, मीन पोजीशन फिक्स्ड। और जब आप दोनों पार्टिकल्स के बीच का डिस्टेंस भी फिक्स है, यानी कि जो मान लो, मान लो ऐसे हाथ पकड़ के खड़े हैं तो जितना डिस्टेंस है वो फिक्स है, उसको भी नहीं चेंज कर सकते हो, तो इंटर पार्टिकल डिस्टेंस भी फिक्स है। जब दोनों चीजें फिक्स हो जाएँ तो क्या होगा बेटा, आपकी शेप फिक्स हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि जगह जगह से पार्टिकल्स अपनी चेंज ही नहीं कर पा रहे अपनी जगह, इधर उधर ही बस ऐसे से हिल पा रहे हैं, तो इतना सा तो होता ही है, सॉलिड में इतनी वाइब्रेशनल एनर्जी तो होती है, लेकिन पार्टिकल्स अपनी जगह छोड़कर नहीं जाते हैं। तो शेप कब फिक्स होती है? जब मैम मीन पोजीशन फिक्स होती है, mean position fixed, and second is my dear students your inter particle distance is fixed, ठीक है।
Perfect. Let's talk about, let's talk about, ये तो था शेप फिक्स के लिए। अब हम बात करते हैं वॉल्यूम फिक्स के लिए, ठीक है। तो वॉल्यूम फिक्स के लिए क्या होता है, वॉल्यूम फिक्स यहाँ लिख देते हैं, वॉल्यूम फिक्स्ड। अब देखो, अब मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि ठीक है, अब मुझे थोड़ी बहुत दया आ गई इन दोनों पे कि यार मैं इतना भी पनिशमेंट नहीं देती हूँ इनको। लेट्स से दैट बिल्कुल तुम ऐसा करो, अपनी मीन पोजीशन छोड़ सकते हो, लेकिन जो तुम्हारे बीच में डिस्टेंस है, कोविड में होता था ना एक गज की दूरी है जरूरी, है ना, आई थिंक ऐसा ही कुछ होता था, जो भी था वो दूरी जो थी वो मेंटेन रखनी है, लेकिन अपनी मीन पोजीशन तुम छोड़ सकते हो। तो ये पार्टिकल्स क्या करेंगे, अब ये मीन पोजीशन छोड़ सकते हैं बट डिस्टेंस नहीं चेंज होगा। तो यानी कि मैम अब अगर राज यहाँ पर है तो अजय यहाँ आ जाएगा, पर ये डिस्टेंस सेम रहेगा। फिर से ये राज है, ये अजय है, इन्होंने अपनी मीन पोजीशन तो चेंज कर दी, लेकिन, लेकिन इंटर पार्टिकल डिस्टेंस नहीं चेंज किया। जब तक इंटर पार्टिकल डिस्टेंस चेंज नहीं होगा बेटा आपकी वॉल्यूम फिक्स्ड रहेगी, और जब मीन पोजीशन चेंज हो गई तो मैम शेप फिक्स नहीं रही, ठीक है। तो वॉल्यूम फिक्स होने के लिए सिर्फ एक कंडीशन चाहिए होती है, which is your, which is your inter particle distance fixed, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लो, इसके लिए इंटर पार्टिकल डिस्टेंस फिक्स्ड होना चाहिए। Perfect, yes. अब अगर आप गैसियस फेज की बात करोगे तो उसमें इन दोनों में से कोई कंडीशन नहीं होती है, और इसीलिए ना तो शेप फिक्स होती है ना वॉल्यूम फिक्स होती है। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया। अब अगर कोई इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा तो कभी गलत नहीं करेंगे, पक्का। चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो यहाँ तक अगर आप पॉज करके लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, then we'll move forward. Now अब इतना पढ़ा है तो थोड़ी सी, थोड़ी सी एंटरटेनमेंट तो जरूरी है ना। So see my dear students, liquid, liquid कहता है सॉलिड आई कैन एक्सप्लेन, ठीक है, तो मतलब लिक्विड को पढ़ा जाता है, ठीक है। Solid in the most popular state of matter taught in schools, okay, yes. Gas, your joke, gas is what is more popular in schools, ठीक है। ये तीनों स्टेट्स आपस में बात कर रही हैं क्योंकि आप इलेवेंथ में स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ते हैं, आप ट्वेल्थ में सॉलिड स्टेट पढ़ते हैं, आप लिक्विड सॉल्यूशंस भी पढ़ते हैं, राइट, यस। अब, अब plasma, my dear students, matter की सिर्फ तीन ही स्टेट्स नहीं होती हैं, मैटर की बहुत सारी स्टेट्स होती हैं, ठीक है। ये बात हमेशा याद रखना, मैटर की बहुत सारी स्टेट्स होती हैं, यस। और बेटा उसमें से प्लाज्मा भी एक होती है। जब आप गैस को बहुत ज्यादा हीट कर देते हो तो वो आयंस में कन्वर्ट हो जाती है, और जब वो आयंस में कन्वर्ट हो जाती है तो उसे प्लाज्मा स्टेट कहा जाता है। बट आपके सिलेबस में नहीं है, सो डोंट वरी। इसीलिए प्लाज्मा कहती है कि अच्छा आप लोगों को स्कूल में पढ़ाया भी जा रहा है, राइट, यस। चलो अब तुम्हारे बस एंटरटेनमेंट के लिए मैं तुम्हें एक चीज दिखाऊंगी, आई विल शो यू प्लाज्मा क्या है, ठीक है। So just a second, let's ask, lights off करवा देते हैं दो सेकंड के लिए, ठीक है। I will show you what is plasma, ठीक है।
ओके, आई होप आप सभी को दिख रहा होगा। अब हम आपको प्लाज्मा दिखाएंगे। तो दिस, क्या आप लोगों को दिखाई दे रहा है? ये प्लाज्मा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो श्रिंग रिंग सर्वलिंग जादू करते हैं, और ये देखो आप जहां पे, जहां पे टच करोगे वहां पे आपको एक अलग लाइट दिखेगी। This is what is plasma, ठीक है। अब सर लाइट ऑन कर दीजिए, thank you. Okay, so plasma में आयंस फॉर्म, फॉर्मेशन होती है, तो चार्जेस जो होते हैं ऑपोजिट और नेगेटिव चार्जेस जो होते हैं उनकी वजह से जो आपको लाइन दिखी थी वो दिखी थी, ठीक है। यस, मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है ये, बस आपके, अ, थोड़ा इंटरेस्टिंग यू नो विजुअलाइजेशन जब करवाओ तो आपका इंटरेस्ट जाग जाता है। So for that I brought this. Now let's move forward to the next topic, ठीक है। चलो next topic my dear students. अब मैम आपने हमें जो पढ़ाया है उस पे क्वेश्चंस भी तो करवा दीजिए, तो चलिए क्वेश्चंस करते हैं। Which is an example of matter according to physical state at room temperature and pressure, ठीक है। इनमें से कौन सा मैटर है? ये तो बहुत ही स्टूपिड सा सवाल हमसे पूछ दिया गया है। हमें तो पता है कि मैटर जो होता है वो कोई भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। So here the correct answer would be all of these, ठीक है। कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं थी, परफेक्ट, चलो बहुत बढ़िया, let's move forward. Now my dear student, अब मैटर के बारे में थोड़ा और डिस्कस करते हैं। मैटर मेजरली दो टाइप्स का होता है, मैटर मेजरली दो टाइप्स का होता है, ठीक है। अब हम इसको, अ, डिवाइड करेंगे एंड देन वील अंडरस्टैंड। मैटर को बेटा आप दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हो, one is your mixture and the other is your pure substance, ठीक है। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब मिक्सचर जो होते हैं वो मेजरली दो टाइप के हो सकते हैं। वो जो दो टाइप है वो क्या-क्या है बेटा? It can either be homogeneous mixture और it could be heterogeneous mixture, ठीक है। सबके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, so don't worry. And if we talk about pure substance, तो उसको हम मेजरली दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। The first is your elements and the other is your compounds, ठीक है। और इससे बहुत सवाल आते हैं, so you have to pay attention here. चलो, सो सबसे पहले मिक्सचर की डिफ-, अ, डिस्कशन कर लेते हैं। व्हाट इज मिक्सचर, ठीक है। अब देखो, मैं मिक्सचर को समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल चाहिए होगा, बिल्कुल। देखो बेटा, जब हम मिक्सचर की बात करते हैं तो मिक्सचर समझने के लिए हमें चाय बनानी पड़ेगी। मिक्सचर समझने के लिए हमें चाय बनानी पड़ेगी, ठीक है। यस, चाय तो I think most of the students को पसंद होती है, तो उसी का एग्जाम्पल लेके समझाऊंगी तो बिल्कुल अच्छे से समझ आएगा। तो अगर आप यहाँ पर मिक्सचर की बात करते हो तो मैं आपसे चाय बनवा रही हूँ, ठीक है। यस मैम। तो बेटा चाय कैसे बनती है? चाय बनाने के लिए आपको चाहिए होता है पानी, पानी, ठीक है, यस। उसके बाद में मैम हम उसमें चाय पत्ती डालते हैं, ठीक है, मुझे नहीं पता उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, सो I am not that अंग्रेज, मुझे चाय पत्ती पता है तो चाय पत्ती डालते हैं। उसके बाद में अदरक भी डालते हैं और सौंफ भी डालते हैं और बहुत सारी अलग अलग तरह के टेस्ट, मुझे अदरक पसंद है, लेट्स से अदरक, ठीक है। उसके बाद में मैम हम डालते हैं, मीठी चाय भी पसंद होती है, फीकी चाय भी पसंद होती है, तो मैम शुगर डालेंगे, मीठी चाय पियेंगे, ठीक है, यस शुगर। उसके बाद बेटा आप डालते हो मिल्क, ठीक है, तो इस तरीके से आपकी चाय बन जाती है। तो मेरा क्वेश्चन आप लोगों से बहुत ही सिंपल सा है, मुझे एक बात बताओ, जब आप चाय बनाते हो तो कोई तो मीठी चाय बनाता है, कोई मतलब अलग-अलग लोग सारे स्टेप्स तो यही फॉलो करते हैं, बट किसी की हाथ की बनी हुई चाय बड़ी अच्छी होती है, किसी के हाथ की बनी हुई चाय बड़ी खराब होती है, है ना। यस, ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बेटा, क्योंकि बेटा यहाँ पर ये जो चीजें हैं ये सब क्या हैं, चाय के कंपोनेंट्स हैं। इन सबको अगर हम केमिस्ट्री में देखें तो हम कहेंगे मैम ये ना कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, ये कंपोनेंट्स हैं। और चाय जो है बेटा आपका एक मिक्सचर है, ये क्या है आपका एक मिक्सचर है। अब आपको समझ आएगा कि मिक्सचर और प्योर सब्सटेंस में डिफरेंस क्या होता है। तो बेटा मिक्सचर में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जिनसे मिलके आपका मिक्सचर बनता है, लेकिन इन कंपोनेंट्स को आप अपनी मर्जी से कितने भी अमाउंट में डाल सकते हो। आपको पानी ज्यादा डालना है तो आप पानी ज्यादा डाल सकते हो, आप चीनी कम डालना चाहते हो आप चीनी कम डाल सकते हो, आप चीनी नहीं डालना चाहते आप चीनी मत डालो। यानी कि एक मिक्सचर के अंदर जो कंपोनेंट्स होते हैं उनकी अमाउंट को हम अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब एक बार आपकी चाय बन गई उसके बाद क्या होगा उसकी डिस्कशन करेंगे। अभी हम मिक्सचर और प्योर सब्सटेंस में डिफरेंस समझ रहे हैं। मिक्सचर वो होता है जिसके कंपोनेंट्स की अमाउंट को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चाय के एग्जाम्पल से हमेशा याद रहेगा। वहीं पर अगर आप प्योर सब्सटेंस की बात करते हो तो उसके अंदर बेटा जो भी कंपाउंड प्योर सब्सटेंस में आपका सब्सटेंस होगा उसकी अमाउंट जो होती है वो फिक्स होती है, आप उसे बदल नहीं सकते, ठीक है।
So this is the major difference between a mixture and a pure substance, ठीक है, यस। तो मैम यहाँ पर हमें मिक्सचर की डेफिनेशन समझ आ गई। It contains two और more substances and each substance is known as a component, okay. And a mixture is a matter that can change the composition, जो अमाउंट को चेंज कर सकता है। अब जो आपका मिक्सचर होता है बेटा, वो मैंने आपको बताया था दो टाइप का होता है, या तो वो होमोजेनस मिक्सचर हो सकता है या फिर वो हेट्रोजेनस मिक्सचर हो सकता है। अब इसके बीच का डिफरेंस हमें समझना है। What is homogeneous mixture and what is heterogeneous mixture. Again let's take the example of चाय। आपने एक बार चाय बना ली, ठीक है, वो जो हमने स्टेप्स फॉलो किए थे उससे हमने मान लो इस तरीके से चाय बना ली और अब ये आपका चाय का कप है, ठीक है, समझे कि नहीं, है ना? यस। अब बेटा इसके अंदर ये आपकी चाय है, ठीक है। Once the mixture is made, एक बार जब आपका मिक्सचर बन चुका है, इसके बाद बेटा मुझे एक बात बताओ, आप चाहे चाहे चाय चम्मच से इस वाले पार्ट से निकाल लो, चाहे आप एकदम बॉटम वाले पार्ट से निकाल लो, चाहे आप इधर से निकाल लो, क्या चाय का टेस्ट बदल जाएगा? नहीं। एक बार जब चाय बन गई है उसके बाद में मैम हम किसी भी जगह से उस मिक्सचर में से पार्ट ले लें, वो सेम कॉम्पोजिशन का होगा, सेम टेस्ट होगा, सेम मीठा होगा, सब कुछ सेम होगा। यानी कि बेटा होमोजेनस मिक्सचर्स वो मिक्सचर्स होते हैं जिनके अंदर एक यूनिफॉर्मिटी होती है, ठीक है। वहीं पर हेट्रोजेनस मिक्सचर्स वो होंगे जिसमें वो यूनिफॉर्मिटी नहीं रहेगी। तो मिक्सचर समझ आया जिसमें कंपोनेंट्स की अमाउंट चेंज कर सकते हैं, उसमें होमोजेनस वो होता है जब एक मिक्सचर बन जाए उसके बाद में वो हर जगह से सेम कॉम्पोजिशन का दिखे, वो होगा आपका होमोजेनस मिक्सचर। लेकिन बनने के बाद भी आप अलग-अलग जगह से अगर मिक्सचर का पार्ट लो और वो अलग-अलग दिखे तो वो होगा आपका हेट्रोजेनस मिक्सचर, ठीक है। यस, चाय नहीं पसंद तुम नींबू पानी का एग्जाम्पल ले लो, नींबू पानी तुम अपने टेस्ट के हिसाब से बना सकते हो, बट एक बार बन गया उसके बाद में वो हर जगह से उसकी कॉम्पोजिशन सेम होती है और इसीलिए हम कहते हैं कि वो क्या है, होमोजेनस मिक्सचर है, ठीक है। यस, तो now you can write the definition of homogeneous mixture. यहां पर है आपके पास में definition of homogeneous mixture. If the composition of the mixture remains uniform throughout, it is called homogeneous mixture, ठीक है। एग्जाम्पल है शुगर प्लस वाटर, चाय, लेमनेड, जो आपको पसंद है वो आप एग्जाम्पल ले सकते हो। लिख लो इसको, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Let's talk about heterogeneous mixture. तो मैंने तुम्हें हेट्रोजेनस मिक्सचर का डिफरेंस तो समझा ही दिया है, अब यहाँ पे समझ लो हेट्रोजेनस मिक्सचर। मान लो आपने आ, मिट्टी और चीनी लिया, ठीक है। लेट्स टेक एन एग्जांपल कि आपने मिट्टी और चीनी लिया। तो मैम मैं इसमें ना थोड़ा सा कलर चेंज कर देती हूँ तो तुम्हें ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। लेट्स से ये वाइट जो पार्ट है वो है आपका चीनी, ठीक है। और जो मिट्टी है वो रेड कलर से इस तरीके से पड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये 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 भी आपकी मिट्टी है, यहाँ पे आपकी मिट्टी है, तो इस तरीके से मैंने पूरा मिट्टी बना दिया, ठीक है। अब देखो जब आपका ये फॉर्मेशन हो चुका है तो अब आप मान लो एक स्पून लेके अलग-अलग जगह से देखोगे, आप यहाँ से देखोगे तो आपको मिट्टी ज्यादा मिलेगी, ठीक है। अगर आप यहाँ से पार्ट लोगे तो आप देखोगे कि चीनी ज्यादा मिल रही है, अगर आप यहाँ से देखोगे तो अगेन मिट्टी ज्यादा मिल रही है। तो बेसिकली एक मिक्सचर में हमने अपनी मर्जी से चीनी और मिट्टी मिलाया, लेकिन जब वो बन गया उसके बाद भी वो कॉम्पोजिशन फिक्स नहीं थी, उसके बाद वो यूनिफॉर्म नहीं थी, हम अलग-अलग जगह से देख रहे थे तो अलग-अलग कॉम्पोजिशन दिख रही थी, तो वो आपका एक हेट्रोजेनस मिक्सचर होगा। I hope आपको क्लियर है। Yes, you can pause the video, you can write and then we'll move forward, ठीक है। चलो, अगर आपको ये समझ आया तो अब आप इन क्वेश्चंस को चुटकी में कर सकते हैं। जल्दी से इस सवाल का मुझे जवाब दो। Read the question and try the question yourself. Select the homogeneous mixture, mixtures in example. अब ये सिंगल करेक्ट भी हो सकता है, ये मल्टीपल करेक्ट भी हो सकता है, क्योंकि अब मैं तुम्हें कॉन्सेप्ट पूरा समझा चुकी हूँ। Try the question. तो होमोजेनस मिक्सचर हमें देखना है। Let's talk about air. Ma'am अगर हम एयर की बात करें तो एयर में हमें पता है कि अमाउंट ना फिक्स सा होता है कि 78% नाइट्रोजन होता है, 20% ऑक्सीजन होता है, बाकी का कार्बन डाइऑक्साइड और बाकी सारी गैसेस होती है। नियरली वो सेम होता है। पर मुझे एक बात बताओ, तुमने सुना है ऐसा, तुमने ऐसा सुना है कि जब आप अलग अलग जगह जाते हो तो ब्रीदिंग इश्यूज भी हो सकते हैं कई जगह पे, क्योंकि वहां पे ना ऑक्सीजन की परसेंटेज थोड़ी सी कम होती है। इसका मतलब है कि एक रफ आइडिया जरूर है कि 78% नाइट्रोजन गैस है और 20% ऑक्सीजन गैस है, लेकिन आप जब अलग अलग जगह जाते हो तो उनका कॉम्पोजिशन में थोड़ा बहुत चेंज आता है, ठीक है, ऑक्सीजन की परसेंटेज में। पहली चीज तो मैम एक चीज तो समझ आ गई कि वो हमारा होमोज, वो हमारा एक मिक्सचर है, प्योर सब्सटेंस तो नहीं है। एयर जो है वो आपका प्योर सब्सटेंस नहीं है, वो एक मिक्सचर है, क्योंकि एयर की जो कॉम्पोजिशन है वो थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है। Let's talk about homogeneous है या हेट्रोजेनस है। अब मान लो तुम इस पर्टिकुलर रूम में हो और इस पर्टिकुलर रूम में एयर है। हाँ बेटा एक बात बताओ, तुम यहाँ पे देख लो उस एयर को, ब्रीद कर लो, तुम्हें ऑक्सीजन सेम लगेगी। तुम किसी इस रूम के दूसरे कोने में जाके ब्रीद करोगे तो भी तुम्हें <laughs> ऑक्सीजन सेम लगेगी। ऐसा तो नहीं है ना कि कोने से अलग-अलग डिफरेंस आ जाएगा जगह से, नहीं। इस रूम में ना एयर की कॉम्पोजिशन फिक्स होएगी, तो जिस जगह में हम हैं वहां की कॉम्पोजिशन फिक्स है, तो यानी कि वो मिक्सचर भी है और वो होमोजेनस मिक्सचर भी है। तो एयर आपका होमोजेनस मिक्सचर होता है, ठीक है। तो मैं होमो लिख देती हूँ। Let's talk about oil and water. Ma'am पानी और ऑयल की बात करें तो वो डिफरेंट लेयर्स बना लेते हैं क्योंकि उनकी डेंसिटीज में डिफरेंस होता है। यानी कि मैम अगर हम अलग-अलग जगह से देखेंगे तो कॉम्पोजिशन अलग-अलग दिखेगी।
यानी कि this is not a homogeneous mixture. तो आप क्या लिखोगे? This is a heterogeneous mixture. Clear? Yes. चलो next is your sugar solution. Sugar solution तो अभी पढ़ा था, होमोजेनस होता है। Yes ma'am, so this is homogeneous. तो आपको होमोजेनस ही बताने थे, तो दो आपके होमोजेनस हैं, so option A and C will be your correct answer. तो बस ऐसे सोच के आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो let's move forward. Next question बेटा, ट्राई दिस क्वेश्चन। अब अगर मेरा, मेरी कहीं बात समझ आ गई है तो अब आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। Which of the following is an example of homogeneous mixture? Again आपको होमोजेनस मिक्सचर का ही एग्जाम्पल देना है, ठीक है। चलो सोचो बेटा, सोचो। Water plus alcohol. Yes, alcohol को हम वाटर के अंदर कंप्लीटली मिक्स कर सकते हैं और उसके बाद में एक बार मिक्सचर बन गया फिर कॉम्पोजिशन फिक्स होती है, तो बिल्कुल ये आपका होमोजेनस मिक्सचर है। वाटर प्लस सैंड, बेटा पानी के अंदर जब आप सैंड को मिक्स करते हो तो सैंड नीचे जाके बैठ जाती है, मिक्स नहीं होती है, तो यानी कि मैम अलग अलग कॉम्पोजिशन होगा, तो ये होगा आपका hetero. Let's talk about oil and water. अब भी देखा था मैम हेट्रो, ठीक है, आपको तो एक होमो ही बताना था, तो हमें दिख गया है ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर है। इजी था, बस ऐसे ही सवाल आते हैं, क्या मुश्किल है, बहुत आसान है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है बेटा। Now let's talk about pure substance, ठीक है। तो अगर आप प्योर सब्सटेंस की बात करते हैं तो प्योर सब्सटेंस में लेट्स सी क्या होता है। मैम प्योर सब्सटेंस में आपने बोला कि जो कॉम्पोजिशन होती है वो फिक्स होती है, मतलब कि जो कंपोनेंट्स होंगे वो एग्जैक्ट अमाउंट में डलेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल लो, ठीक है, लेट्स टेक एग्जाम्पल। मैंने बोला, मैंने बोला सोडियम, ठीक है, सॉरी मैंने बोला सोडियम, ओके। तो बेटा सोडियम जो है वो आपका सोडियम फिक्स ही होगा मैम, ये ना हमारा एक केमिकल एलिमेंट है और ये फिक्स ही होगा, ठीक है। सोडियम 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 ही प-, सारा प्रेजेंट होगा आपका, ठीक है, यस, तो ये तो फिक्स है। Let's talk about another example, let's say H two O, ठीक है, इससे तुम्हें ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। एच टू ओ में मैंने बोला कि जब तुम दो ग्राम हाइड्रोजन लोगे और सोलह ग्राम ऑक्सीजन लोगे तभी वाटर बनेगा, ठीक है। अगर तुमने दोनों में से किसी की भी अमाउंट को चेंज कर दिया तो फिर वाटर नहीं बनेगा। तुमने कहा नहीं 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 मैम, आप ऐसे करो, आप दो ग्राम हाइड्रोजन ले लो और थर्टी टू ग्राम ऑक्सीजन ले लो, ठीक है, तुमने कहा मैंने मान लिया। मैं अगर दो ग्राम हाइड्रोजन और दो ग्राम ही ऑक्सीजन ले लूं तो वो एक नया कंपाउंड बन जाता है विच इज एच टू ओ टू, यानी कि आपका पूरा का पूरा कंपाउंड ही बदल गया, राइट, यस। इसीलिए प्योर सब्सटेंसेस के अंदर कॉम्पोजिशन फिक्स होती है, ठीक है, क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया।
It has one component only, एक ही कंपोनेंट होता है जो बार बार रिपीट होता है, ठीक है। अब आप कहोगे मैम ऐसा कैसे हो सकता है, अभी दो मिनट रुको, दो मिनट में मैं तुम्हें सारी चीज समझा दूंगी, ठीक है। Let's talk about the two types जो इसमें होते हैं, एक होता है एलिमेंट और एक होता है आपका कंपाउंड। तो पहले हम एलिमेंट की बात करते हैं। एलिमेंट में बेटा एक ही तरह का कंपोनेंट बार बार रिपीट होता है, ठीक है। जैसे कि, जैसे कि सोडियम, सोडियम एक ही तरह का एलिमेंट है, एक ही तरह का कंपोनेंट है जो बार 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 रिपीट होता रहेगा, तो आपके पास में सोडियम एलिमेंट आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली लेट्स से क्लोरीन, तो बेटा क्लोरीन एक ही कंपोनेंट है जो बार बार रिपीट हो रहा है, तो क्लोरीन भी एक एलिमेंट है। अब मेरा तुमसे एक क्वेश्चन, जरा मेरे क्वेश्चन का जवाब देना। अगर बेटा Cl2 हो तो क्या ये एलिमेंट होगा या नहीं? मैम जो डेफिनेशन आपने बताई है उस हिसाब से एक कंपोनेंट जब बार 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 रिपीट होता है तो फिर हम उसे क्या कहते हैं, सॉरी एक कंपोनेंट जब बार बार रिपीट होता है तो हम उसे एलिमेंट कहते हैं। क्लोरीन में दो Cl हैं लेकिन है तो सेम ही एलिमेंट ना, है तो सेम ही कंपोनेंट ना जो बार बार रिपीट हो रहा है। हाँ तो मैम ये एक एलिमेंट होगा, बिल्कुल ये आपको ध्यान रखना है। इसको आप कंपाउंड नहीं कहते हो, इसको आप एलिमेंट कहते हो। सिमिलरली O2, O3, ये सब में बेटा जब एक ही कंपोनेंट बार बार रिपीट हो रहा है तो हम उसे एलिमेंट कहेंगे, ठीक है। ये सब आपके एलिमेंट्स के एग्जाम्पल। आई होप यहां तक क्लियर है। तो ये लिख लो, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ना वो ये वाले पार्ट से बनेगा, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। ये दे देंगे और बोल देंगे कि ये एलिमेंट है या नहीं, ठीक है। चलो ये लिख लिया, फटाफट लिख रहे हो तुम लोग। चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो if the pure substance has all the same type of atoms it is called element. It can be a molecule और it can be an atom. हाँ तो एटम है यानी कि मैम आप एक ऑक्सीजन ले दो, अगर आप मॉलिक्यूल की बात कर रहे हो तो O2 हो गया, लेकिन सेम कंपोनेंट जब रिपीट होगा, ठीक है। अब तुम मुझे ये बोलो कि मैम क्या NO2 जो है क्या वो हमारा एलिमेंट है? नहीं बेटा, इसके अंदर नाइट्रोजन अलग आ गया, तो फिर ये same type of element, same type of component repeat नहीं हो रहा है, फिर ये आपका एलिमेंट नहीं होगा, ठीक है। परफेक्ट, तो इसे लिख लो, फिर आगे बढ़ेंगे। Now let's talk about a few questions. Questions कर लेते हैं। uh, ये क्वेश्चन दो मिनट में करना, पहले मैं तुम्हें कंपाउंड कंपाउंड बता दूं, उसके बाद में करना। Let's talk about compound. अब मैंने तुम्हें बोला कि ये प्योर सब्सटेंस तो है क्योंकि यहाँ पे अमाउंट फिक्स है, कॉम्पोजिशन जो है वो फिक्स है, दो ग्राम हाइड्रोजन, सोलह ग्राम ऑक्सीजन, ठीक है। लेकिन लेकिन यहाँ पे बेटा आपका एक ही कंपोनेंट बार बार रिपीट नहीं हो रहा होता, ठीक है। कैसे, आप देखना।
मतलब सिमिलर कंपोनेंट रिपीट नहीं हो रहा होता, एक ही कंपोनेंट रिपीट होता है बट सिमिलर और उसमें डिफरेंस है। आप समझना मैम, एन ओ टू, ठीक है, तो बेटा इसके अंदर आपका एन ओ टू एक साथ होना चाहिए। अब इसमें एक एटम नहीं है, एक एटम नहीं है जो बार बार रिपीट हो रहा है। अब आपका ये पूरा का पूरा एन ओ टू मॉलिक्यूल रिपीट होगा बार बार, ठीक है, यस। लेकिन इसकी कॉम्पोजिशन फिक्स्ड है कि भैया 14 ग्राम नाइट्रोजन 32 ग्राम ऑक्सीजन के साथ रिपीट हो रहा है, ठीक है, यस, ये फिक्स है, तो इसीलिए ये एक कंपाउंड है। सिमिलरली मान लो तुम्हें सी ओ टू बोल दिया या फिर तुम्हें एस ओ टू बोल दिया, ठीक है, ये जो सारे के सारे कंपाउंड्स हैं ये आपके रिपीट होते हैं और इसीलिए इन्हें कंपाउंड कहा जाता है, ठीक है। चलो ये लिख लिया, तो इसकी डेफिनेशन लिख लो। Compounds contain different elements in fixed mass ratio, ठीक है, यस। अब आप वो सवाल कर सकते हैं, ये लिख लो पॉज करके और फिर ये सवाल कर दो। क्वेश्चन देखो, select the correct example of elements. अब आपको एलिमेंट बताना है, अब आपको एलिमेंट बताना है, ठीक है। You have O2, you have air, you have CO2, you have H2, ठीक है। मैम O2, O2 की अगर हम बात करें तो एक ही तरह का एटम है, दैट इज योर ऑक्सीजन, जो बार बार रिपीट हो रहा है, बिल्कुल मैम, तो यानी कि ये आपका एक एलिमेंट है, ठीक है, यस, प्योर सब्सटेंस भी है और एलिमेंट भी है। लेकिन अगर आप एयर की बात करते हो तो मैम एयर जो है ना वो तो प्योर सब्सटेंस ही नहीं है, वो तो मिक्सचर है और मिक्सचर तो एलिमेंट हो ही नहीं सकते, तो ये आपका मिक्सचर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। Let's move forward. Next is your CO2। अगर CO2 देखो तो मैम CO2 बार बार रिपीट होता है, यानी कि सेम रेपिटेशन हो रहा है, और मैम मास रेशियो भी यहाँ पे फिक्स है, लेकिन मैम सेम एटम बार बार रिपीट नहीं हो रहा, तो ये प्योर सब्सटेंस तो है लेकिन ये एक कंपाउंड है। तो ये क्या है बेटा, आपका एक कंपाउंड है। सिमिलरली अगर आप H2O की बात करोगे तो H2O भी एक कंपाउंड है, क्योंकि एक ही एटम बार बार नहीं रिपीट हो रहा, एक मॉलिक्यूल है जिसमें दो अलग अलग तरह के एटम्स। तो मैम ये भी क्या है, एक कंपाउंड है। आपको तो एलिमेंट ही बताना था, तो मैम एलिमेंट कौन सा हुआ, ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो गया। इजी राइट, यस। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ओके चलो अब बहुत सारे सवाल करने हैं, मैंने तुम्हें कहा था टॉपिक मैं बढ़ाऊंगी लेकिन सवाल तुम करोगे, चलो करो। Which of the following particles are the example of pure substances. अब आपको बताना है कि प्योर सब्सटेंसेस कौन से हैं। अब अगर प्योर सब्सटेंसेस बोला है ना बेटा, तो वो आपका एलिमेंट भी हो सकता है।
और वो आपका कंपाउंड भी हो सकता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलो ठीक है मैम, तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो हमारे पास में CO2 है। CO2 बेटा बार बार रिपीट होगा, मास रेशियो फिक्स है, प्योर सब्सटेंस तो है, ये एक कंपाउंड है। तो हम बोलेंगे, मैं दूसरे पेन से लिखती हूँ, लेट्स से येलो से, तो मैं बोलूंगी pure substance PS and it is a compound, ठीक है। चलो H2 गैस बेटा, H2 गैस, H2 गैस में एक ही हाइड्रोजन एटम है जो बार बार रिपीट हो रहा है, राइट, यस। तो यानी कि मैम हम क्या कहेंगे, ये भी प्योर सब्सटेंस है और ये हमारा एलिमेंट है, ठीक है। Let's talk about the other thing. Sodium solid बेटा, सोडियम जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है, अगेन मैम ये भी प्योर सब्सटेंस है और ये क्या है, एक एलिमेंट है। तो आंसर क्या होगा, ऑल, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर, आई होप कोई इशू नहीं है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Next, which of the following particles are the example of element, ठीक है, यस, ये होमवर्क क्वेश्चन दे दूं। चलो ये तुम्हारा होमवर्क होगा। अब आपके मन में सवाल आएगा कि मैम होमवर्क का आंसर कैसे मिलेगा, तो बेटा आपको होमवर्क के आंसर्स जो हैं, जो आपकी पीडब्ल्यू की ऐप है उसके अंदर आपको ये पूरे के पूरे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। उन नोट्स के अंदर मैं इसी के नीचे यहाँ पर आंसर लिख दूंगी, ठीक है। तो आप अपने आंसर्स होमवर्क क्वेश्चंस के नोट्स से क्रॉस चेक कर सकते हो। तो ऐप से आप नोट्स ले लेना, वहां से आप अपने होमवर्क क्वेश्चन के आंसर्स चेक कर लेना। आई होप क्लियर है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अब बेटा यूनिट सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप केमिस्ट्री में यूनिट सिस्टम समझे, केमिस्ट्री में क्या-क्या चीजें आप यूज करेंगे, जो फिजिक्स में यूज करेंगे सेम टेबल आप फिजिक्स में भी देखते हो, तो फिजिक्स वाले सर तो आपको बता ही देंगे कि कौन से कौन से यूनिट्स यूज करने हैं। केमिस्ट्री के लिए जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता देती हूँ। ऐसा यूनिट सिस्टम बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेंथ बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, मास आपको पता होना चाहिए, टाइम आपको पता होना चाहिए, इलेक्ट्रिक करंट हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं, टेम्परेचर केल्विन में होना चाहिए, amount of substance mole, this is the chapter that we are going to study, so yes this is important. And हाँ, बस केमिस्ट्री के लिए ये वाले यूनिट्स जो हैं वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है, क्लियर है। चलो बहुत बढ़िया, ये लिख लेना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे बेटा ये है यूनिट, छोटे छोटे आपके यूनिट्स हैं जो यूनिट कन्वर्जन्स आप बहुत ज़्यादा यूज करेंगे। मैथ्स में आपको ये सारी चीज, केमिस्ट्री सॉरी फिजिक्स में ये सारी यूनिट कन्वर्जन सिखाएंगे, but I don't want to take a risk, तो इसीलिए मैं आपको केमिस्ट्री के लिए बता रही हूँ इंपॉर्टेंट चीज़ें, ठीक है। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमें, हम मेगा यूज़ करते हैं, हम गीगा यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे बेटा हम deci, centi, milli, micro, nano, ये नैनो है वो आएगा यहाँ पे, पीको, मोस्टली हम यहाँ तक यूज़ करते हैं, फेमटो भी यूज़ हो जाता है। तो ये कुछ कुछ वैल्यूज हैं जो आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये न्यूमेरिकल्स के अंदर बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। यस, कैसे यूज करते हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे मैं आपको विद क्वेश्चंस समझाते रहूंगी, तो डोंट वरी, क्लियर है। चलो बहुत बढ़िया।
With this my dear students, पहला टॉपिक दैट इज मैटर हमारा क्लियर हो गया है। हम अब नेक्स्ट टॉपिक पर चलेंगे। ओके, तो let's go to all topics. ठीक है मैम, यहां तक तो हमें क्लियर है। अब हम जो दूसरा टॉपिक पढ़ने वाले हैं that is your laws of chemical combination. तो अगर आप बहुत ज्यादा थक गए हैं तो एक ब्रेक लीजिए, ठीक है, पॉज करो और पानी पी लो, ठीक है, थोड़ा सा अ, अपने आप को एंटरटेन कर लो, गाना वाना सुन लो, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। आई होप ब्रेक ब्रेक ले लिया होगा। Now let's move forward and हमारा सेकंड टॉपिक शुरू करते हैं which is laws of chemical combination and it is very easy, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ें हैं नहीं, तो फटाफट से इस टॉपिक को अब हम कंप्लीट करते हैं। तो next is your laws of chemical combination. ठीक है, तो जब आप लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन की बात करते हैं, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है, तो जब आप लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन की बात कर रहे हैं तो बच्चे यहाँ पे हम मेजरली मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लॉज होते हैं। Law of conservation of mass, law of constant proportion, law of multiple proportion, law of reciprocal proportion, Gay Lussac's law, Avogadro's law. तो ये सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ लॉज हैं जो हम स्टडी करने वाले, ठीक है, यस। अब बेटा ये ना बहुत ही सिंपल से लॉज हैं। अब जब केमिस्ट्री ना, जब केमिस्ट्री बनी भी, मतलब जितने भी टॉपिक्स हम पढ़ते हैं, अब अभी आप लॉज देखोगे ना आपको लगेगा क्या बेसिक सी बात है, बट ये साइंटिस्ट ने जब ये सारी रिसर्च हुई नहीं थी ना, तभी हमें ये सारी चीजें बताती थी। तो they were such a great mind कि इतने साल पहले, तुम देख रहे हो 1774 में जब केमिस्ट्री का अता पता भी नहीं था, तभी उन्होंने इतने अमेजिंग लॉज दे दिए थे। दे वर ग्रेट माइंड्स। तो इसीलिए हमें बस थोड़ा थोड़ा उनकी बात, उनके लॉज को देखना और उन पे बेस्ड क्वेश्चंस करने बहुत ईजी है, ठीक है। चलो पढ़ते हैं आगे बेटा। तो first is your law of conservation of mass, ठीक है। तो law of conservation of mass क्या है आप सभी को पता है। Law of conservation of mass is that mass can neither be created nor be destroyed, यानी कि मैम जो मास रिएक्शन से पहले होगा मास उतना ही रिएक्शन के बाद में भी होगा। सीधी सी सिंपल सी गल है ना। हाँ, तो बेटा आपके सामने थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सा बना दिया गया है। यू हैव मर्क्यूरिक ऑक्साइड, ठीक है, आपके पास मर्क्यूरिक ऑक्साइड है। तो बेटा जब आप उसको डिकम्पोज करते हो, हीट करते हो, तो आपको मरकरी मिलता है और ऑक्सीजन गैस मिलती है। अब ऑक्सीजन गैस वैसे तो दिखा नहीं पा रही थी, तो मैंने तुम्हें बलून के अंदर ऑक्सीजन गैस को ट्रैप करके दिखा दिया, ठीक है। तो बेटा अगर ये टोटल 100 ग्राम्स हो है तो माइंड इट, मरकरी और ऑक्सीजन का मास मिलके टोटल 100 होगा ही होगा, ठीक है, यस। यानी कि law of conservation of mass सिर्फ यही कहता है कि मास को आप डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हो। ऐसा नहीं हो सकता कि मास खत्म हो गया, नहीं, वो किसी ना किसी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सॉलिड स्टेट थी और ये गैस में चला गया, लेकिन, लेकिन मास को खत्म नहीं कर सकते हम, ठीक है। This is something very important और ये तो बहुत लॉजिकल सी बात है, हमें पता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज सेम इसी तरह से मान लो तुमने लॉग और फायर, तुमने आग लगाई तो तुम्हें एशेज मिली और स्मोक मिला, तो स्मोक का भी कुछ मास होगा, बट दैट दिस इज क्लियर कि रिएक्शन से पहले जितना टोटल मास था रिएक्शन के बाद भी टोटल मास उतना ही होगा, ठीक है, यस। और ये दुनिया की हर केमिकल रिएक्शन अप्लाई करती है, ठीक है। चलो let's move forward. Next is my dear students law. The law states that matter can neither be created nor be destroyed. Mass को आप ना तो क्रिएट कर सकते हो और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो। And it is therefore often called the law of indestructibility of matter. As per this law, in all chemical and physical changes, the total mass of the substances involved remain unchanged. यानी कि हम क्या कह सकते हैं that mass of reactants is equal to total लिख देते हैं, that would be a better word. Total mass of reactants will always be equal to total mass. Mass की स्पेलिंग कितनी अमेजिंग लिखी है ना मैम ने, टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो अमेजिंग, आगे बढ़ते हैं। Next my dear students, next is <laughs> तो बिल्कुल आपके लिए यहाँ पर कुछ ये हमेशा जिंदगी भर याद रखने के लिए है। अ, शीशे में देखोगे तो वही वाली बात, इनिशियल मास फाइनल मास हमेशा इक्वल, ठीक है, यस। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट इज अब क्वेश्चन, अब मैम लॉ पढ़ लिया, लॉ पे क्वेश्चन, क्वेश्चन अप्लाई कर दो, ठीक है, आई एम सॉरी क्वेश्चन पे लॉ अप्लाई कर दो। चलो कहता है if the law of conservation of mass was to hold true then 24 grams of carbon on reaction with x grams of O2 will produce 56 grams of, uh, CO2, hence value of x is, ठीक है, यस, ये आपको बताना है। यहाँ पे एरो है बेटा ये, ठीक है, ये सिंपल है, क्या बड़ी बात है, ये तो हमें आता है। Carbon plus O two will give me CO two. Carbon का मास मुझे 12 ग्राम्स दिया हुआ है, O2 का मास मुझे x दिया हुआ है और CO2 का मास मुझे कितना दिया हुआ है, 56 ग्राम्स दिया हुआ है। तो बस क्या करना है, law of conservation of mass, mass of reactants is equal to mass of products, तो यानी कि 12 प्लस x जो होगा वो 56 के बराबर होगा, तो x जो होगा वो 56 माइनस 12 के बराबर होगा, यानी कि this will be 4 and this will be 4, 44 grams जो है वो आपके ऑक्सीजन का मास हो जाएगा, ठीक है, यस। तो यही आपको बताना था, तो 44 grams is your correct answer. So आपको किसका मास बताना है, on reaction with x grams of O2 will produce 56, है ना।
ओके, मास 12 नहीं दिया हुआ, 24 है। ओके, इट इज 24, तो ये इरेज कर देते हैं, इसको 24 कर देते हैं, मैंने 12 पढ़ लिया, सॉरी। ओके, यहाँ पे है 24, तो ये भी होगा बेटा 24, इसको करेक्ट कर लो, माइनस ट्वेंटी फोर, तो ये भी कट कर देते हैं, तो 4 यहाँ पे आ गया 2 एंड दिस इज 2, तो ये हो गया 332 ग्राम्स। तो 32 ग्राम्स यानी कि ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, यस परफेक्ट। इस तरीके से हमें क्वेश्चन को करना है। Let's move forward. Next is, next is the law of conservation of mass holds good for all the following except. अब यहां से मैं आपको इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको लिमिटेशन बताना चाहती थी। सो, इस जगह पे आप मार्क कर लो, लिख लो लिमिटेशन, लिमिटेशन ऑफ, तो लिमिटेशन आपके law of conservation of mass की ये है बेटा कि वो जो है जो न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्शंस जो होती हैं, जो आप केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ के अंदर, उन पे law of conservation of mass apply नहीं होता। तो क्या लिखना है, नॉट एप्लीकेबल, लॉ आपका जो है वो एप्लीकेबल नहीं है ऑन न्यूक्लियर रिएक्शंस, ठीक है। और ये न्यूक्लियर रिएक्शंस आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, so don't worry. Limitation of law लिख लो, ठीक है। So this is the limitation of law. तो कौन से पे अप्लाई नहीं होगा, ये सारे केमिकल रिएक्शंस पे होता है, चाहे वो एंडोथर्मिक रिएक्शंस हो, चाहे वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस हो, वो आपके न्यूक्लियर रिएक्शंस पे एप्लीकेबल नहीं होता है, ठीक है, यस। और एक्सेप्शन से ही क्वेश्चंस आएंगे, जो आपकी लिमिटेशन होगी, जो एक्सेप्शंस होते हैं वहीं से क्वेश्चंस आते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next is, next is law of constant proportion और डेफिनेट प्रोपोर्शन, ठीक है। तो अब ये लॉ क्या कहता है, कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड बात तो कहता नहीं है, बहुत सिंपल सी चीज है बेटा। अब मुझे एक बात बताओ, मैंने इस पानी की बात करी, ठीक है, ये पानी है मैम एच टू ओ, हाँ ये पानी है मैम एच टू ओ, ठीक है। अब बेटा मुझे एक बात बताओ, मुझे ना पानी चाहिए दैट इज एच टू ओ, तो मैं पानी कहीं से भी ले आऊं, चाहे वो पानी, let's write it here, water, let's say हमने ये वाटर जो है वो आरओ से लिया, फिर हम इसी पानी को रिवर से लाए, ठीक है, फिर हम इसी पानी को ओशन से लाए, फिर हम इसी को ग्राउंड से लाए, ग्राउंड वाटर जो हम कहते हैं हम वहां से लाए। आप पानी कहीं से भी ले आओ, क्या बेटा, क्या बेटा उसकी कॉम्पोजिशन चेंज होगी? अगर यहाँ पे 2 ग्राम हाइड्रोजन 16 ग्राम ऑक्सीजन के साथ मिलके पानी बना रहा है, तो आप किसी भी जगह से पानी ले आओ, वो 2 ग्राम हाइड्रोजन 16 ग्राम ऑक्सीजन के साथ ही कंबाइन हो रहा होगा। यानी कि इररिस्पेक्टिव ऑफ द ओरिजिन जो रेशियो होता है कंपोनेंट्स का, जो रेशियो होता है एटम्स का एक मॉलिक्यूल के अंदर मास रेशियो, वो फिक्स्ड रहता है, वो चेंज नहीं होता है। और यही होता है लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। चाहे कितनी भी कॉम्प्लिकेटेड बात लिखी हो, सिंपल सोबर बात यही है कि आप कहीं से भी ले आओ, कोई भी ओरिजिन ले आओ, जो कंपाउंड है उसके जो भी एलिमेंट्स हैं उनका मास रेशियो फिक्स रहता है। तो क्या कहता है, This law states that a given compound, wherever obtained and however prepared, contains its components elements in a fixed ratio by weight. ठीक है, the reverse statement of law of constant proportion may not be right. लेकिन ये रिवर्स जरूरी नहीं है कि सही हो, ठीक है, रिवर्स जरूरी नहीं है सही हो, लेकिन अगर कंपाउंड है एक तो उसका मास रेशियो हमेशा फिक्स होगा, ठीक है। व्हेन वी टेक आइसोटोप्स, अब ये बेटा आपको ना यहाँ पे लिमिटेशंस लिखी हुई हैं, तो आप इसको लिमिटेशन लिख लो चाहे, कि जब आप आइसोटोप्स लेते हो तो फिर लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन जो होता है वो फेल हो जाता है। अब आइसोटोप्स में तो मान लो अब तुमने H2O की जगह पे H2O की जगह पे D2O ले लिया, अब ड्यूटेरियम क्या है, हाइड्रोजन का आइसोटोप है, तो बेटा फिर आइसोटोप्स के केस में तो वो फेल हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आइसोटोप्स नहीं है उसके अलावा हर जगह पे वो एप्लीकेबल होता है, ठीक है। यस, D2O heavy water होता है ना, अब तुम हैवी वाटर ले आओ और तुम कह दो कि मैम मास रेशियो तो फिक्स नहीं है, हाँ क्योंकि तुमने आइसोटोप लिया है उसका हाइड्रोजन का, तो आइसोटोप्स के केस में ये फेल हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस करते हैं। पता है क्या, ये वाली चीजें क्वेश्चंस के थ्रू ही अंडरस्टैंड होंगी तुम्हें। क्वेश्चन देखो, कहता है the percentage of copper and oxygen in samples of CuO obtained by different methods were found to be the same. This proves that, कौन से लॉ को ये प्रूव कर रहा है? और ये सिंपल सी तो बात है, आप चाहे C, C U, C U O, अ, लैब में प्रिपेयर कर लो, चाहे आप नेचुरली ले आओ, सी यू ओ तो सी यू ओ ही है ना, उसका मास रेशियो तो फिक्स ही रहेगा ना, तो law of definite proportion, right, yes, या फिर कांस्टेंट प्रोपोर्शन, तो ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलो बहुत बढ़िया बेटा, मैं इस वन शॉट सीरीज के अंदर आपके साथ सिर्फ और सिर्फ वही टॉपिक्स डिस्कस कर रही हूँ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हमारे पास जो लिमिटेड टाइम है, आई वांट कि मैं उसके अंदर सारी इंपॉर्टेंट चीजें आपके साथ डिस्कस कर सकूँ, ठीक है। तो हाँ, there will be thousands of topics, ठीक है, जो आप बोलेंगे कि मैम ये वाला टॉपिक हुआ नहीं, ये वाला टॉपिक, आई हैव ट्राइड हर एक टॉपिक जिससे प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस आए हैं वो आपका वन शॉट में कवर हो। तो ये वन शॉट के बाद में अगर आप क्वेश्चंस देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे, तो यू विल अंडरस्टैंड कि यस हर एक टॉपिक कवर हुआ है। So you have to trust your teacher and move forward, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बाकी तो बढ़िया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the following are the results of analysis of two samples of the same और two different compounds of phosphorus and chlorine. From the results decide whether the two samples are from the same or different compounds. ठीक है, आपको बस यही बताना है।
Also state the law which will be obeyed by the given compound, ठीक है। चलो, आपके पास ना दो, अ, दो कंपाउंड्स है, कंपाउंड ए और कंपाउंड बी, जिसके अंदर आपके पास में फॉस्फोरस के मासेस दिए हुए हैं और क्लोरीन का मास दिया हुआ है, ठीक है। आपको बताना है कि ये दोनों सेम कंपाउंड है या नहीं, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, आप कहीं से भी ले आओ एक कंपाउंड को, उसका मास रेशियो तो फिक्स रहेगा, है ना, मास रेशियो तो दोनों का फिक्स रहेगा। अगर फर्स्ट वाले में देखें तो जो रेशियो आ रहा है वो क्या आ रहा है, कौन से पेन से देखें, blue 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 yellow से लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैम वन, यहाँ पे मैम टू, तो वन रेशियो टू आ रहा है, बिल्कुल। अगर आप यहाँ पे देखोगे बेटा, दूसरे वाले में भी फॉस्फोरस टू क्लोरीन का मास रेशियो वन रेशियो टू ही आ रहा है, तो यानी कि सेम कंपाउंड है और ये law of constant proportion follow कर रहा है, ठीक है। तो यानी कि ma'am it is same and the law of definite proportion जो है वो फॉलो कर रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यस परफेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। Next my dear students, next is your law of multiple proportions. अब हम बात करते हैं लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शंस की। Law of multiple proportions basically आपको ये बताता है, अ, कि मान लो आपके दो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, और वो दो, सॉरी, वो दो एलिमेंट्स जो हैं वो क्या कर रहे हैं, वो दो या फिर दो से ज्यादा अलग-अलग कंपाउंड्स बना रहे हैं। इसका मतलब है, सोचो यहीं पे आपके सामने एग्जाम्पल भी लिखा हुआ है, let's say you have two elements, you have hydrogen and you have oxygen, ठीक है, बिल्कुल सही है, क्लियर है। अब ये दो एलिमेंट्स मिलकर एक कंपाउंड बना सकते हैं, दो भी अलग-अलग बना सकते हैं। मैंने तुम्हें बताया था अगर दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन के साथ मिलते हैं तो आपको एच टू ओ मिलता है। वहीं पर अगर दो हाइड्रोजन दो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाए तो आपको एच टू ओ टू मिल जाता है, जिसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड कहते हैं, ठीक है। तो दो एलिमेंट्स हैं जो दो, मिनिमम दो तो बनाने ही चाहिए या फिर दो से ज्यादा कंपाउंड्स बना रहे हों। तो ये लॉ कहता है कि अगर आप इन दोनों में से किसी एक एलिमेंट का मास फिक्स कर दो तो दूसरे एलिमेंट का जो मास रेशियो है वो स्मॉल होल नंबर्स होगा। इसका मतलब है अगर तुम यहाँ पे वाटर में देखोगे तो you have 2 gram hydrogen and you have 16 grams of oxygen. यहाँ पे बेटा you have 2 grams of hydrogen combining with 32 grams of oxygen. आप इनमें से किसी एक एलिमेंट का मास दोनों कंपाउंड्स के अंदर फिक्स कर दो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे हाइड्रोजन का मास दोनों कंपाउंड्स में लेट से फिक्स कर दिया, तो यहाँ पे 2 ग्राम हाइड्रोजन 16 ग्राम ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो रही है, यहाँ पे 2 ग्राम हाइड्रोजन 32 ग्राम ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो रही है, ठीक है, यस। तो यानी कि हाइड्रोजन का मास हमने फिक्स कर दिया। तो जो ऑक्सीजन का मास होगा, let's call this oxygen 1 and let's call this oxygen 2। तो बेटा जो ऑक्सीजन 1 और ऑक्सीजन 2 के मास का रेशियो होगा वो कोई ना कोई होल नंबर रेशियो होगा, ऐसे नहीं होगा पॉइंटों में आंसर है, वो होल नंबर रेशियो होगा। यानी कि यहाँ पे अगर 16 है और ये 32 है तो ये 1 और ये 2, 1 रेशियो 2 आ रहा है, ठीक है। तो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन यही कहता है कि अगर दो एलिमेंट्स कंबाइन होके दो या दो से ज्यादा कंपाउंड बनाएं तो आप उनमें से किसी एक एलिमेंट का मास फिक्स कर दो, तो जो दूसरे एलिमेंट का जो मास होगा वो एक स्मॉल होल नंबर रेशियोज आएंगे। और एग्जाम्पल्स दूंगी तुम्हें, डेफिनेशन भी तुम्हें समझ आएगी, लेट्स सी। ठीक है, ये लिख लो पॉज करके। अब तुम डेफिनेशन लिख लो, ठीक है। It states that when two elements combine to form more than one compound, the several weights of the first element that combine with the fixed weight of the second one are the ratio of small whole numbers. Clear? चलो अब तुम्हें एक ट्रे टेबल के थ्रू ये चीज समझाते हैं। अब नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो होते हैं, दो एलिमेंट्स हैं जो दो या फिर दो से ज्यादा, यानी कि वो तो दो से बहुत ज्यादा कंपाउंड्स बना रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे कंपाउंड्स बनते हैं, एन टू ओ बनता है, N O, N O two, N two O three, N two O five, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सबके मासेस लिखते हैं और फिर हम किसी एक का मास फिक्स कर देते हैं, ठीक है। तो नाइट्रोजन यहाँ पे बेटा हम बोल सकते हैं कि two into two into fourteen nitrogen का मास है और यहाँ पे सिक्सटीन इंटू वन ऑक्सीजन का मास है। यहाँ पे मैम वन इंटू फोर्टीन है और यहाँ पे मैम सिक्सटीन इंटू वन है, ठीक है। ओके, देन यहाँ पे नाइट्रोजन है तो वही वन इंटू फोर्टीन है, यहाँ पे मैम हम सिक्सटीन इंटू क्या कर देते हैं, टू कर देते हैं। ये हो गया ma'am two into fourteen and this is sixteen into three, ठीक है। Then you have two into fourteen and here you have sixteen into five. कोई दिक्कत नहीं? यस। अब ध्यान से देखना, अब ध्यान से देखना बेटा, हमें किसी एक के मास को फिक्स करना है, ठीक है। तो किसका मास फिक्स करें, नाइट्रोजन का मास फिक्स कर देते हैं, यस। तो यानी कि सभी केसेस में नाइट्रोजन का सेम मास होना चाहिए, ओके। तो मैम हम ऐसा करते हैं, ये देखो 14 14 14 14 14 तो सेम ही आ रहा है, ठीक है, यस मैम। तो अब देखो अगर बेटा आपके पास में 2 1 1 2 2 है, अब हमें अगर फिक्स करना है तो लेट्स डिवाइड, जहां जहां पे 2 है वहां पे पूरे को 2 से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो अगर बेटा 2 को यहाँ पे 2 से डिवाइड करोगे तो आपको यहाँ भी 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप पूरे के पूरे मास को 2 से डिवाइड कर रहे हो ना। अगर यहाँ पे तो 1 ही है, यहाँ पे 1 ही है, तो यहाँ पे चेंज नहीं होगा। अगर इसको 2 से डिवाइड कर रहे हो तो आपको इसको भी 2 से डिवाइड करना, अगर इसको 2 से डिवाइड कर रहे हो तो इसको भी 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, यस। अब हमें, अब हमने सभी जगहों पे, सभी जगहों पे नाइट्रोजन के मास को 1 ग्राम, 1 ग्राम, 1 ग्राम, 1 ग्राम और 1 ग्राम फिक्स कर दिया है, ठीक है, यस। सब जगहों पे 1 ग्राम मास आ रहा है। अब यहाँ पे हमें ऑक्सीजन के मासेस का रेशियो देखना है, ठीक है। तो let's see my dear students, यहाँ पे 16, 16, 16, 16, 16 तो कैंसिल हो ही जाएगा, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे बचा है 1/2, यहाँ है 1, यहाँ पे है 2, यहाँ पे है 3/2 और यहाँ पे है बेटा 5 बाई।
टू, ठीक है, यस। तो अब क्या करना है, सिंपल होल नंबर रेशियोज देखने हैं। तो क्या करो, अब क्या करते हैं, अब हमें सिंपल होल नंबर रेशियोज चाहिए, तो आप डिवाइड कर सकते हो टू से पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर दो, जिस तरीके से आप सिंपल होल नंबर रेशियोज निकालना चाहो, ठीक है। मैथ्स आप और बेटर तरीके से इसको कर पाओगे। सो ये रेशियो आ जाएगा आपका, अ, वन, तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा बेटा फोर, ये हो जाएगा आपका two into three two six, ये हो जाएगा five two. Just a second, just a second, just a second. हाँ, तो यहाँ पे हमने टू से मल्टीप्लाई किया, वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे फोर, यहाँ पे थ्री एंड यहाँ पे फाइव, राइट, यस। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो सभी का सिंपल होल नंबर रेशियो आ रहा है, which is one ratio two ratio four ratio three ratio five. तो वही बात है कि जब आप किसी एक एलिमेंट का मास फिक्स करोगे तो दूसरे एलिमेंट का जो मास रेशियो है वो आपका स्मॉल होल नंबर्स में आएगा, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है। ये लॉ से ज्यादा टिपिकल क्वेश्चंस आते नहीं है, but still you need to have a better understanding of every topic, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, लिख लीजिए इसे। नाउ बेटा when we take again limitations की बात करें तो जब भी आप आइसोटोप्स की बात करोगे तो फिर यहाँ पे वहाँ पे ये लॉ फेल हो जाएगा, क्योंकि उस टाइम पे जब साइंटिस्ट ने ये लॉज दिए थे तब आइसोटोप्स के बारे में कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं थी, ठीक है, आइसोटोप्स डिस्कवर ही नहीं हुए थे। So when we take isotopes of the element, law of constant proportion fails. In case of some hydrocarbons also it fails. तो ये लिमिटेशंस आपको पता होने चाहिए, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, amazing my dear students. Let's solve a few questions. Try the question, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कहता है the law of multiple proportions is illustrated by the two compounds. दो कंपाउंड से आपको ये इलस्ट्रेट किया गया है। इस क्वेश्चन को ट्राई करना है आपको सॉल्व करने का, ठीक है। Okay, the law of multiple proportions is illustrated by sodium chloride. अब आपको ना यहाँ पे कंपाउंड्स पता होने चाहिए, अगर अभी नहीं पता है तो डोंट वरी, क्लास ट्वेल्थ में जब पूरी केमिस्ट्री पढ़ लोगे तो आपको ये कंपाउंड्स लिखना आ जाएगा, ठीक है। तो you have sodium chloride, you have sodium bromide, you have ordinary water that is H two O, you have heavy water that is D two O, ठीक है। You have caustic soda, you have NaOH and you have caustic potash that is you have KOH, ठीक है। You have sulfur dioxide and you have sulfur trioxide. अब हमें पता है, हमें पता है कि जो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन है उसकी दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, दैट इज दो एलिमेंट्स होने चाहिए, ठीक है, और उनमें से किसी एक का मास फिक्स करो तो दूसरे का मास का रेशियो जो होता है वो स्मॉल होल नंबर होना चाहिए, यानी कि दो एलिमेंट्स होने चाहिए, ठीक है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे बेटा तो यहाँ पे सोडियम भी है, क्लोरीन भी है और एक तीसरा एलिमेंट भी है ब्रोमीन।
तो ये तो law of multiple proportions follow कर ही नहीं सकता, क्योंकि हमें एलिमेंट सिर्फ दो ही चाहिए, कंपाउंड्स अलग-अलग चाहिए, तो ये नहीं हो सकता आपका, ठीक है। सिमिलरली हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है और ड्यूटेरियम है, आइसोटोप है, आइसोटोप्स के केस में तो वैसे ही नहीं फॉलो करता है, ठीक है। You have sodium, you have OH, you have potassium and you have OH, ठीक है। अगेन बेटा ये भी फॉलो नहीं करेगा क्योंकि सोडियम और पोटेशियम अलग-अलग हो गए, सो नॉट पॉसिबल। यहाँ पे है सल्फर और ऑक्सीजन जो दो अलग-अलग, अ, कंपाउंड्स फॉर्म कर रहे हैं। सो यस, यहाँ पे अगर आप सल्फर का मास फिक्स करोगे तो ऑक्सीजन का मास जो है वो स्मॉल होल नंबर रेशियोज में आएगा। तो बिल्कुल ऑप्शन डी जो है वो आपका लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन को फॉलो करेगा, ठीक है, क्लियर। चलो बहुत बढ़िया, let's move forward. Next is Given the following data for the two compounds SNO2 and SNO, what is the whole number ratio of the oxygen of SNO to the oxygen of SNO2? Does this follow the law of multiple proportion or not? ठीक है, तो law of multiple proportion follow करने के लिए दो एलिमेंट्स चाहिए, एक का मास फिक्स करो और अगर दूसरे एलिमेंट का mass small whole number ratios में आ रहा है तो वो law of multiple proportion follow करेगा। क्या दो एलिमेंट्स हैं? बिल्कुल मैम, एसएन और ओ है, बिल्कुल है, दो ही एलिमेंट्स हैं। और वो क्या दो अलग-अलग कंपाउंड्स फॉर्म कर रहे हैं, SNO और SNO2, बिल्कुल दो अलग-अलग कंपाउंड्स फॉर्म कर रहे हैं। अगर आप एक का मास फिक्स करते हो तो क्या दूसरे के मास का रेशियो होल नंबर में है? यस, अगर आप देखोगे तो अप्रोक्सीमेटली ये 1 तो ये अप्रोक्सीमेटली 2 आ रहा है, सो 1 रेशियो 2 आ रहा है, बिल्कुल 100 100 ग्राम्स उसका मास फिक्स था। तो यस, ये आपका law of multiple proportion follow करता है। So you will say yes it follows the law, ठीक है। पूरी लाइन नहीं लिख रही हूँ क्योंकि इतना हमारे पास टाइम नहीं है, बट आई होप आपको पता समझ आ गया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, let's move forward. Next talk about Avogadro's law. बेटा गे लुसैक्स लॉ जो है वो हम, हम ग-, जब, अ, गैसियस स्टेट पढ़ेंगे, स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ेंगे तो मैं आपको तब पढ़ाऊंगी। इनफैक्ट एवोगैड्रोस लॉ भी आप जब mole concept पढ़ लोगे उसके बाद में आपको समझ आएगा, बट स्टिल अभी मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे सकती हूँ। एवोगैड्रोस लॉ को पढ़ने के लिए आपको पूरा mole concept पता होना चाहिए। बेसिकली एवोगैड्रोस लॉ क्या कहता है वो मैं आपको जिस्ट दे देती हूँ कि सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे जो इक्वल वॉल्यूम्स ऑफ गैसेस होती हैं, उन इक्वल वॉल्यूम्स ऑफ गैसेस जो होती हैं उनके इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो आप क्या बोल सकते हो, that at same temperature and pressure equal volumes of gas have equal number of molecules. अभी आपको इसके पीछे का रीजन बिल्कुल नहीं समझ आएगा कि मैम क्यों equal volumes of gas, equal volumes of gas से मेरा कहने का मतलब है, मान लो आपके पास में एक लीटर N2 है और मान लो एक लीटर O2 है, जब तक, और ये दोनों सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे हैं, जब तक इनकी वॉल्यूम सेम है इनके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी सेम होंगे, ठीक है। लेकिन इसका रीजन नहीं समझ आ रहा होगा मैम ऐसे कैसे रट ले हम, है ना। हाँ, माना मत करो ऐसे कोई रीजन के बिना, तो मत माना करो कि क्यों रटे हम, मैंने बोला था कि नहीं रटवाऊंगी। तो इसका रीजन आपको mole concept, that is अगला टॉपिक जो होगा उसमें मिलेगा, ठीक है। मैं बोलूंगी आपको उस पॉइंट पे जब हम यहाँ पहुंचे, ये समझने वाले पॉइंट पे पहुंचेंगे कि देखा मैंने कहा था ना, वो मैंने प्रूव कर दिया, तो ये मैं प्रूव करूंगी, ठीक है। यस, अभी के लिए आप इतना समझ लो कि इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस होंगी तो वो इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक है, क्लियर। चलो let's see, let's see, let's solve a question. Equal masses of H2O2 and methane have been taken in a container of volume V at same temperature in identical conditions. The ratio of volumes of gases H2 ratio O2 ratio methane would be, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है बेटा वो मैं आपको mole concept के थ्रू करवाना चाहती हूँ, ठीक है। I don't want कि मैं आपके लिए चीजें कॉम्प्लिकेट करूं, तो आप इस जगह पे ऐसा लिख लो mole concept, mole concept. तो ये क्वेश्चन आप खुद कर लेंगे जब मैं आपको थर्ड वाला पार्ट करा दूंगी, that is your mole concept, ठीक है। तो इसको हम होमवर्क देते हैं, ये मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ, ठीक है। इसका आंसर तो आपको मिल ही जाएगा, इसका आंसर तो आपको मिल ही जाएगा, बट ये होमवर्क है और ये आप तभी कर पाओगे जब आप mole concept खत्म कर लोगे, ठीक है। That is your third topic, okay, perfect, yes. तो ये करेंगे, बहुत जल्द करेंगे। यही क्वेश्चन जो है वो हमें थर्ड टॉपिक को पढ़ने के लिए मजबूर कर रहा है, यस। चलो बहुत बढ़िया बेटा, we'll do this question. And जाते जाते, मतलब ये टॉपिक खत्म करते करते आपके लिए कुछ यहाँ पर है, that how I take critical decisions. Critical decisions कैसे लेते हो, क्या करूं, कैसे करूं, बाहर में जाए हो जाएगा जो देखा, क्या था, जो होगा देखा जाएगा, राइट, यस। तो ऐसे ही लिए जाते हैं critical decisions, I know that. चलो with this we have completed our second topic, ठीक है, यस। इसके बाद बेटा अब हम हमारे थर्ड टॉपिक पर चलेंगे, which is your mole concept. Let's move to the third topic, which is your mole concept. तो बेटा अब हम सबसे important topic mole concept start करने वाले हैं, जिसकी नॉलेज होना सबसे ज्यादा जरूरी है, राइट, यस। तो let's start the mole concept topic.
तो बेटा अब इसके अंदर मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ। stoichiometry केमिस्ट्री की वो ब्रांच होती है जो सारे के सारे केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड जो कैलकुलेशंस होती है ना उससे डील करती है, ठीक है। यस, अब वो कैलकुलेशंस दो तरह से हो सकती हैं, या तो आप mole concept से कर लो या फिर आप उसको रिडॉक्स रिएक्शन से भी कर सकते हो, और ये दोनों ही टॉपिक्स हमारे सिलेबस में हैं। तो रिडॉक्स रिएक्शंस हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे, सॉरी इस आज नहीं, मतलब आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे, एंड आज हम mole concept को डिस्कस करेंगे। आई होप क्लियर है। चलिए, तो stoichiometry it is the branch of chemistry that involves calculations based on chemical reactions और केमिकल डेटा। चलो तो बेटा अब ये समझने के लिए मैम आपको ले आई हैं कहाँ, मैम आपको ले आई हैं सब्जी मंडी में। बिल्कुल बेटा, तो अब आपको यहाँ पे मैं समझाऊंगी कि ये मोल की ना जरूरत क्यों पड़ी, ये मोल है क्या, राइट। यस, तो अब मुझे एक बात बताओ, बहुत सिंपल सी चीज है। मैं तुम्हें सब्जी मंडी में लेकर गई और मैंने तुम्हें एक टास्क दिया, ठीक है, बिग बॉस टास्क होते हैं ना, वैसे टास्क दिया मैंने तुम्हें कि जाओ और एक डजन बनानाज लेकर आओ। तो तुम एक डजन बनानाज ले आओगे? बिल्कुल मैम, एक डजन बनानाज तो हम ले आएंगे, हम बोलेंगे और वो हमें बारह बनानाज दे देंगे, ठीक है। अब, अब मैं तुम्हें बोलती हूँ कि जाओ और मैंने बोला एक डजन ले आओ, चाहे मैं बोलूँ कि तुम बारह बनानाज ले आओ, चाहे चार बनानाज ले आओ, तो तुम ले आओगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं तुम्हें बोलूँ कि जाओ और भैया के पास जाके बोलो कि मुझे हजार दाल चाहिए। जब तुम हजार दाल लेने जाओगे तो तुम दाल लेके तो वापस नहीं आओगे, पर डंडा खा के जरूर आओगे। <laughs> बिल्कुल, क्यों होगा ऐसा भाई? जैसे ही तुम बोलोगे भैया हजार दाल दे दो, भैया तुम्हें चाटा मारेंगे, भैया बोलेंगे क्या ये, मैं नहीं हजार गिन सकता, किलो में बताओ, चाहिए तो दूंगा, ठीक है, यस परफेक्ट। तो ऐसा क्यों हुआ यार, क्यों आप हजार दाल के पीसेस नहीं मिलते हैं हमें, लेकिन अगर हम हजार बनाना बोले तो हमें हजार बनानाज मिल जाएंगे? क्योंकि बेटा गिनना पॉसिबल है, राइट। यस, जो चीज़ गिन पाए वो ही तो वो पॉसिबल हो पाएगी ना। अब मान लो दाल के पीसेस है, छोटे छोटे पीसेस है, ऐसे थोड़ी कोई देता है, यस। तो हर एक चीज़ को रीड करने के लिए उसकी क्वांटिटी के हिसाब से एक रेफरेंस चीज़ वैल्यू जो होती है वो डिसाइड की जाती है, उसको मेजर करने के लिए एक रेफरेंस वैल्यू डिसाइड की जाती है। जैसे कि अगर हम यहाँ पर बात करें तो दाल को हम केजीज में स्टडी करते हैं, है ना, हम किलो बोलते हैं, किलोग्राम्स हमें मिल जाता है। वैसे ही अगर हम यहाँ पर इसकी बात करें तो हमें बनानास जो हैं वो डजन्स में मिल जाते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर ग्रेप्स की बात करोगे तो ग्रेप्स भी आपको किलो की फॉर्म में मिलते हैं, ठीक है। तो वो जिस तरह के हैं, उनको गिनना जिस तरह से पॉसिबल है, उसी के हिसाब से आप एक रेफरेंस वैल्यू डिसाइड करते हैं। आई होप यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है। अब बेटा इसी तरह से हमारी जो बॉडी है उसके अंदर इतने सारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं, इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, और वो टेन की पावर फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी तक जाते हैं, ठीक है। तो मैम इतने बड़े बड़े नंबर्स हैं, अगर आप इनको वन टू थ्री करके गिनने लगे ना हो गया काम, ठीक है। यस, तो बस उन्हीं को रीड करने के लिए बेटा मोल जो है वो इन्वेंट किया गया। मोल सिर्फ और सिर्फ हमारी कैलकुलेशंस को आसान करने के लिए बनाया गया। It is just a number and उसको कैसे यूज करते हैं वो अब मैम आपको समझा देंगे, ठीक है। तो mole is a unit to represent the number of micro particles such as atoms, molecules, ions जो हमारी बॉडी के अंदर होते हैं वो बहुत ही छोटे छोटे अमाउंट में होते हैं, तो उनको स्टडी करने के लिए यूज किया जाता है। Then one mole represents your Avogadro's number of any identity. इसका मतलब क्या है? यानी कि बेटा यहाँ पे वन मोल जो है वो बस एक नंबर है जिसको एक सिंबल दे दिया एन ए, जिसको कहा जाता है एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। ये होता है एवोगैड्रो नंबर और ये जो नंबर है this is equal to six point zero two two into ten raise to the power twenty three. बस एक नंबर है। जैसे डजन में एक डजन बारह के इक्वल होता है, सेम उसी तरह से वन मोल इतने नंबर के इक्वल होता है। बस इतनी सी गल है और कोई बात नहीं है, ठीक है। यस, परफेक्ट। तो Avogadro number is a universal constant और ये एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, पूरी दुनिया ने एवोगैड्रो की वैल्यू ये जो है वो एक्सेप्ट कर ली है और फिर हम इसी वैल्यू को यूज कर लेते हैं। क्लियर, कोई इशू नहीं है यहाँ तक। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब हम mole concept को स्टडी करने वाले हैं। तो लेट्स सी, तो जब आप mole concept को पढ़ोगे तो कैसे आप मोल कैलकुलेट करोगे मैं वो आपको समझाती हूँ, ठीक है। तो इसको मैं फिर से तुम्हें बनानास के एग्जाम्पल से समझाऊंगी तो तुम बहुत आसानी से हर चीज़ को रिलेट कर पाओगे। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपको बोलती हूँ that you have twelve banana, twenty four bananas, ठीक है, तो मैंने बोला ट्वेंटी फोर बनानास, ठीक है मैम, आपने बोला ट्वेंटी फोर बनानास, ठीक है। और मैं पूछ रही हूँ कि अगर मेरे पास ट्वेंटी फोर बनानास है तो जल्दी मुझे ये बता सकते हो कि मेरे पास कितने डजन है? तो आप कह दोगे कि मैम अगर ट्वेंटी फोर बनानास है तो आपके पास ना दो डजन है। चलो मान लिया तुमने मुझे सही बताया, पर तुमने ये कैलकुलेट कैसे किया? तुमने ये कैलकुलेट ऐसे किया, तुमने कहा कि मैम हमें पता है that one dozen, one dozen is equal to twelve, एक डजन बारह के इक्वल होता है। तो ये क्या है आपकी, ये आपकी रेफरेंस वैल्यू है। ये क्या है बच्चा, रेफरेंस वैल्यू है। अब मैम आपने हमें कितना नंबर दिया, गिवन एंटिटी कितनी है ट्वेंटी फोर, तो गिवन एंटिटी कितनी है आपकी, इट इज ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ma'am number of dozens calculate करने के लिए ये तुमने ना अनइंटेंशनली कर दिया, तुम्हें पता भी नहीं लगा और तुमने ये अनइंटेंशनली नंबर ऑफ डजन्स कैलकुलेट कर लिए। और नंबर ऑफ डजन्स कैलकुलेट करने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ा, जो भी मुझे गिवन एंटिटी थी, जो भी मुझे गिवन एंटिटी थी उसको मैंने रेफरेंस वैल्यू से डिवाइड कर दिया।
है ना? यस, गिवन एंटिटी थी 24, रेफरेंस वैल्यू थी 12, तो मैम मेरे पास आ गया 2 डजन। ये तुमने ना जानते हुए भी कर दिया कैलकुलेशंस, है ना? हाँ, तो तुम मोल क्यों नहीं कैलकुलेट कर सकते? अब मैं अगर तुम्हें नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे दूं तो क्या तुम नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर पाओगे? Super easy ma'am, given number of particles divided by the reference value. Reference value क्या है? एवोगैड्रो नंबर। एवोगैड्रो नंबर क्या है? 6.022 into ten raise to the power 23। यानी कि मैम बहुत आसान हो गया, बस यहाँ पे एक लाइन लगाओ और इसी से रिलेट करता हुआ तुम मेरे को नंबर ऑफ मोल्स बता सकते हो। कैसे मैम? नंबर ऑफ मोल्स जो होंगे वो किसके इक्वल हो जाएंगे? गिवन नंबर, जो भी आपको क्वेश्चन के अंदर नंबर दिया होगा, और उसको डिवाइड करना है किससे बेटा? रेफरेंस वैल्यू से। रेफरेंस वैल्यू क्या है? 1 एवोगैड्रो नंबर 1 मोल, है ना? यस, तो मैम यहाँ पे लिख दो एवोगैड्रो नंबर, बस ये आ गया आपके पास में आपका formula for calculation of number of particles, right? Yes, और ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स आप कब कैलकुलेट कर सकते हो? In terms of number of particles. जब आपको नंबर दिया होता है पार्टिकल्स का तो आप मोल्स कैसे कैलकुलेट करते हो, ये फॉर्मूला है। अब गलती नहीं करो, है ना? क्लियर? चलो ये समझ आया तो फिर अब हम क्वेश्चंस के थ्रू इसको और अंडरस्टैंड करेंगे। आप पॉज करके वीडियो इसको लिख लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो yes, here is a little of, uh, तुम्हारा क्या कहते हैं, तुम्हें थोड़ा सा चिल करवाने के लिए, ठीक है। सो हे mole, where where is you going, ठीक है। हाँ, तो मोल, आई होप आप सभी को पता है कि इसे मोल ही कहते हैं, और हम जो मोल यूज करते हैं वो एवोगैड्रो नंबर वाला यूज करते हैं। तो ये बेचारा थोड़ा सा परेशान हो गया, ही इज लाइक मैं अपनी आइडेंटिटी ढूंढने जा रहा हूँ कि मैं एक्चुअल में हूँ कौन, मैं मैं ही हूँ या फिर मैं एवोगैड्रो नंबर हूँ, राइट? यस, चलो बहुत बढ़िया। अब हम बढ़ते हैं बेटा। अब आपको अगर, अगर आपको किसी ने बोला कि you have 1 mole of chlorine atoms, तो इसका क्या मतलब है, ठीक है। उस चीज को समझने के बाद मैं आपको मोल, मोल सॉरी एटम और मॉलिक्यूल्स के बीच का डिफरेंस भी बताऊं, ठीक है। यस, तो अगर मुझे बोला है 1 मोल ऑफ क्लोरीन एटम, तो इसका मतलब क्या है ma'am? 1 mole of chlorine atom का मतलब है Avogadro number of chlorine atoms, है ना। एवोगैड्रो नंबर की वैल्यू कितनी होती है? It is 6.022 into ten raise to the power 23 chlorine atoms, ठीक है बेटा। तो आपको ना ये समझ आना चाहिए कि रीड कैसे करते हैं, ठीक है। ये समझ आया तो इसके बाद में मान लो मैं तुम्हें बोलती हूँ that you have 5 moles of oxygen atom, अगर पांच मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम है, इसका मतलब होगा बेटा आप ना कुछ भी मत किया करो, सिंपल सी चीज है, जहां पे मोल लिखा होता है उसकी जगह पे एवोगैड्रो नंबर लिख लिया करो और फिर उस एवोगैड्रो नंबर की वैल्यू पुट कर दिया करो। तो यानी कि मैम फाइव का फाइव मोल लिखा है, ये देखो मोल लिखा है तो यहां पे आ जाएगा क्या, एवोगैड्रो नंबर, तो फाइव एन ए, राइट, यस, बाकी तो सेम ही लिखना है, ऑक्सीजन एटम, ठीक है। तो मैम फाइव तो लिखना ही पड़ेगा, यस, और इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे फिर six point zero two two into ten raise to the power twenty three और यहाँ आ जाएगा ऑक्सीजन एटम्स, ठीक है। तो मैम अगर मुझे एटम्स के मोल्स दिए होंगे तो अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे आप पांच बोल दो, छह मोल्स बोल दो, सात मोल्स बोल दो, दस मोल्स बोल दो, हम ये कर लेंगे, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है। चलो बहुत बढ़िया। अब मुझे एक बात बताओ, अब हम एटम और मॉलिक्यूल के बीच का डिफरेंस समझते हैं। अब हम एटम और मॉलिक्यूल के बीच का डिफरेंस समझते हैं, ठीक है। आपके पास है बेटा क्लोरीन और आपके पास है बेटा सी एल टू, ठीक है। तो एक एटम जो होता है वो सिंगल होता है, सिमिलर तरह के एटम्स होंगे, मतलब जो एक ही होते हैं, ठीक है। लेकिन जब एक से ज्यादा एटम्स मिल जाते हैं तो वो मॉलिक्यूल बन जाते हैं, ठीक है। यानी कि मैम इसको हम बोलेंगे एटम, लेकिन इसको हम बोलेंगे मॉलिक्यूल, ठीक है। क्लियर है बेटा, ठीक है। अब वो प्योर सब्सटेंस वाली कहानी को मत यहाँ पे रिलेट करना, यहाँ पे हम कैलकुलेशंस के लिए बात कर रहे हैं। वो जो प्योर सब्सटेंस था, एलिमेंट था, कंपाउंड था, वो वहीं पे छोड़ के आना, ठीक है। अब इस चीज को समझो मॉलिक्यूल, क्योंकि इस चैप्टर में ये बार बार रिपीट होगा। मैम क्या मॉलिक्यूल सिर्फ C L two O two ऐसे ही हो सकते हैं? क्या अलग अलग एटम से मिलकर मॉलिक्यूल्स बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। यानी कि C L two, N O two, S O three, ये सारे के सारे बेटा आपके क्या होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे, ठीक है, यस। अब अगर मैं आपसे ये पूछूं, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या आप मुझे बता सकते हो दैट एक सी एल टू के अंदर कितने एटम्स होते हैं, तो हम बोलेंगे that one C L two molecule has two atoms. एक सिंगल सी एल टू मॉलिक्यूल के अंदर दो एटम्स हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर हम एक मॉलिक्यूल ऑफ एन ओ टू की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, has one nitrogen atom, one nitrogen atom and You have two, तो टू ऑक्सीजन एटम्स और दो आपके पास ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं। तो आप एक मॉलिक्यूल के हिसाब से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। पता है यहां तक भी चीज आसान लगती है, मुश्किल कहां आती है अब देखना, मुश्किल कहां आती है अब देखना, ठीक है। अगर बेटा एक बार मैं देख लेती हूँ मेरे पास आगे जगह है क्या, हाँ बिल्कुल आ गई। अब देखो मुश्किल यहाँ आती है, अभी तक हमें एक एटम भी समझ आ रहा था, हमें एक मॉलिक्यूल भी समझ आ रहा था। अब अगर बेटा आपको बोल दिया जाए that you have two moles of Cl2 molecule, तो हम इसको कैसे समझेंगे? ध्यान से अभी मेरी समझो मैं क्या बोल रही हूँ, उसके बाद में खुद से ट्राई करना, मैं बहुत सारा होमवर्क दूंगी। अब देखो अगर आपको दो मोल Cl2 molecule बोले हुए हैं तो मुझे एक सीधी सी बात पता है कि मैम यहाँ पे हम इसको ऐसे लिखेंगे टू, और जब मोल लिखा होता है तो हमें यहाँ पे लिखना होता है एवोगैड्रो नंबर, है ना। हाँ, तो टू एवोगैड्रो नंबर और यहाँ पे आ जाएगा हमारा Cl2 molecule. मानते हो? यस। अभी तक कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आ रही है, ठीक है। अब देखो, अब देखो हमें पता है जब एवोगैड्रो नंबर लिखा होता है तो हम 6.022 इसकी जगह पे लिख सकते हैं। तो this will be equal to 2 into 6.022 into ten raise to the power 23 Cl2 molecules, ठीक है, Cl2 molecules. यहां तक भी किसी को कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी? नहीं मैम। यही आपसे पूछा था कि दो मोल Cl2 molecule के अंदर कितने Cl2 के मॉलिक्यूल्स होंगे, तो बेटा इतने Cl2 के मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं तुमसे इसके आगे क्वेश्चन पूछ लूं, मैं तुमसे क्वेश्चन पूछती हूं number of Cl atoms in two mole Cl2 molecule. अब आई अमेजिंग सी बात। अब क्वेश्चन कहता है कि कितने Cl के एटम्स हैं दो मोल Cl2 में, ठीक है। तो आप कहोगे, आप कहोगे कि हमें ये तो पता है कि दो मोल Cl2 में हमारे पास में two into six point zero two two into ten raise to the power twenty three Cl2 molecules हैं। यहां तक तो आप लोगों को सबको पता है, ये तो हमने कर लिया। एक मॉलिक्यूल में बेटा कितने एटम्स होते हैं क्लोरीन के? अगर मैम हम एक मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो one molecule of Cl2 has two chlorine atoms. मानते हो ये बात, मानते हो कि एक मॉलिक्यूल Cl2 के में दो क्लोरीन के एटम्स होते हैं? बिल्कुल। तो अब जैसे वही चीज होती है ना कि एक Cl2 में दो मॉलिक्यूल्स हैं, दो Cl2, सॉरी, एक Cl2 मॉलिक्यूल में दो क्लोरीन के एटम्स हैं, तो अगर आपके पास में दो क्लोरीन के मॉलिक्यूल, Cl2 के मॉलिक्यूल्स होते तो चार एटम्स हो जाते, आप इंटू टू कर रहे हो सिंपली। हाँ, तो भाई मुझे एक बात बताओ, अगर एक मॉलिक्यूल में दो क्लोरीन एटम्स हैं तो इतने मॉलिक्यूल में कितने क्लोरीन के एटम्स होंगे? Simple ma'am, two into six point zero two two into ten raise to the power twenty three Cl2 molecule will have, will have, इसी नंबर को बस टू से मल्टीप्लाई कर दो, सीधी सी बात है। यस, तो will have two into two into six point zero two two into ten raise to the power twenty three chlorine atom. तो आपको ना कुछ नहीं करना, जब भी मॉलिक्यूल दिया हो तो उससे कितने मॉलिक्यूल्स हैं वो फाइंड आउट कर लो, फिर एक मॉलिक्यूल में जितने एटम्स होते हैं उसी को इस नंबर से मल्टीप्लाई कर, ठीक है। आई होप इतना समझ आया, अगर समझ आया तो अभी हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, सो डोंट वरी, ठीक है। यस, चलो ओके, अमेजिंग, यहाँ तक मैम क्लियर हो गई होगी चीजें, ठीक है। लेट मी सी आगे हमारे पास जगह है क्या। यस, तो अब हम क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं कि हमें इस पार्ट को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। चलो, तो the question says that 1.2 into 10 raised to the power 25 Cl2 molecules हैं, find the number of moles of Cl2 molecule. बहुत आसान है, सिंपल, आपको नंबर ऑफ एंटिटीज गिवन है, आपको मोल्स कैलकुलेट करने हैं, फॉर्मूला हमें आता है, तो चलो अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं। और ये ना बहुत जल्दी जल्दी चीजें कैलकुलेट करना सीखना है हमें। तो सबसे पहले हमें पता है बेटा n जो होगा ना उसको हम हमेशा नंबर ऑफ मोल्स से कैलकुलेट करेंगे। अपना शॉर्ट फॉर्म्स लिखना स्टार्ट कर रहे हैं ताकि टाइम वेस्ट ना हो। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो नंबर ऑफ मोल्स जो होते हैं वो होता था given number upon Avogadro number, ठीक है, ये फॉर्मूला होता था, इस फॉर्मूला को हमें अप्लाई करना है। लेट्स अप्लाई दिस फॉर्मूला। तो नंबर ऑफ मोल्स जो होंगे गिवन एंटिटी है 1.2 into ten raise to the power 25 divided by आपका एवोगैड्रो नंबर 6.022 होता है। इसको कैलकुलेशन आसान करने के लिए मैं 6 into ten raise to the power 23 ले रही हूँ, ठीक है। यस, तो इसको हम लिख देते हैं 6 into ten raise to the power 23। Calculation easy करने के लिए कर रही हूँ, वैसे 6.022 ही होता है। चलो तो मैम अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये जाएगा 1.2 upon six into ten raise to the power 25 minus 23 is 2, ठीक है। तो ये हो जाएगा 120 अपॉन 6। आई होप यहाँ तक क्लियर है। यस, तो लेट्स सी, अब यहाँ पे आ जाएगा आपका 2 और 0, तो यानी कि 20 मोल्स ऑफ Cl2 जो है वो आपके पास है, ठीक है। यस, तो इसी तरह से आप नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। अब बेटा यहाँ तक तो चलो मैम बहुत आसान था, ये तो सुपर इजी था। अब ना थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस को बढ़ाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको यहीं पे एक क्वेश्चन देती हूँ।
क्या क्वेश्चन है उस उसको ध्यान से सुनना। You have you have question is, क्या ये विजिबल है? I hope नहीं, इतना साफ क्लियर नहीं दिख रहा है, तो हम ब्लैक यूज करेंगे, ठीक है। ओके, तो your question is कि आपके पास में दो मोल NO2 molecule है, ठीक है। आपको मुझे ये बताना है कि कितने नंबर ऑफ नाइट्रोजन एटम्स हैं और कितने नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स हैं। ये अप्लाई करना आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो अब देखते हैं। मैम हमें पता है कि अगर एक मॉलिक्यूल NO2 होता है तो इसके अंदर हमारे पास एक नाइट्रोजन का एटम होता है और दो ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं। ये बात मानते हो? हाँ। अगर मैम, अच्छा एक मॉलिक्यूल बेटा, इसको ना एक मॉलिक्यूल लिखो, पहले मॉलिक्यूल से शुरू करेंगे फिर मोल पर बताऊंगी। तो अगर आपके पास में एक मॉलिक्यूल NO2 को होता है तो एक नाइट्रोजन एटम होता है और दो ऑक्सीजन एटम्स, ठीक है। हाँ, अगर एक मोल NO2 होता तो, चलो अगर एक मोल NO2 होता, अगर एक मोल NO2 होता तो मैम हमारे पास एक मोल नाइट्रोजन के एटम्स होते और दो मोल ऑक्सीजन के एटम्स होते। ये बात मानते हो? बिल्कुल मानते हैं। आपने हमें दिया है दो मोल NO2, है ना, तो मैम अब हमारे पास में दो मोल NO2 है, तो यानी कि you have two mole NO2। तो इसका मतलब है कि हमारे पास में दो मोल नाइट्रोजन के एटम्स हैं और हमारे पास में two into two four moles oxygen के एटम, तो फोर मोल ऑक्सीजन एटम्स हैं। आपसे पूछा है एग्जैक्ट नंबर, मोल्स की टर्म में नहीं पूछा, एग्जैक्ट नंबर पूछा है। तो अगर यहां तक आ गए फिर तो कैलकुलेशन बहुत ही आसान हो गई। यस मैम, फिर तो कुछ करना ही नहीं है। टू मोल्स है यानी कि two into Avogadro number of nitrogen atoms, ठीक है। एवोगैड्रो नंबर 6.022 होता है, मल्टीप्लाई कर लोगे और ये हो जाएगा four Avogadro number of oxygen atom. देख रहे हो कितना आसान है, देख रहे हो कितना आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपनी कैलकुलेशंस करनी है। तो स्टेप बाय स्टेप चलोगे तो गलती नहीं होगी, लेकिन अगर ऐसे फटाफट करने की कोशिश करो तो गलत हो जाएगा। और ये बेटा प्रैक्टिस के साथ ही समझ आएगा, ठीक है। यस, तो बहुत सारी प्रैक्टिस करेंगे, don't worry, मैं बहुत प्रैक्टिस करवाऊंगी। चलो यहां तक क्लियर है, चलो आगे बढ़ेंगे। ये लिख लेना, ठीक है, ये लिख लेना पॉज करके। नेक्स्ट, नेक्स्ट is, अब बेटा थोड़ा सा मास की बात कर लेते हैं। नंबर के टर्म्स में तो मैम आपने हमें कैलकुलेट करना सिखा दिया, लेकिन मास की टर्म्स में कैसे कैलकुलेट करते हैं? So your next topic is actual atomic, ठीक है। अब एक्चुअल एटॉमिक मास का मतलब होता है कि जो रियल मास होता है आपके एक एटम का, जो रियल मास होता है एक एटम का वो हम कैलकुलेट करेंगे और वो हमेशा ग्राम्स में कैलकुलेट करा जाता है। तो एक्चुअल एटॉमिक मास को बेटा ए ए एम भी, आम, आम किस किस को पसंद है, आम से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। चलो, the real mass of atoms is expressed in grams and it is known as actual atomic mass, that is आम, ठीक है। तो बेटा अगर मैं आपको बोलूं कि एक क्लोरीन एटम का मास जो होता है वो पता है कितना होता है, 35.5 into 1.66 into ten raise to the power minus twenty four grams. ये होता है एक एटम का ग्राम्स में, ठीक है। आप बोल रहे होगे कि मैम नहीं यार ऐसा सा तो नहीं सुना था हमने, हमने तो कुछ और ही सुना था। I know I know, but अभी के लिए ये समझ लो, ठीक है। सिमिलरली बेटा अगर आपसे कोई एक ऑक्सीजन एटम का मास पूछता है तो वो होगा 16 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams. ये एक्चुअल एटॉमिक मास होता है और एक्चुअल एटॉमिक मास हमेशा ग्राम्स में होता है, ठीक है। सिमिलरली वन हाइड्रोजन का एटम का मास जो हो जाएगा वो हो जाएगा one into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams, ठीक है। तो these are the actual atomic mass आम ऑफ एटम्स, ठीक है, हमेशा इस तरह से कैलकुलेट होते हैं। आई होप यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। Next is your relative atomic mass, और रिलेटिव एटॉमिक मास होता है आपका राम। क्या होता है? राम। और यही सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम यही यूज करते हैं, ठीक है। तो रिलेटिव एटॉमिक मास होता क्या है, ये मास जो होता है, अब क्या था ना, उन्होंने जो भी साइंटिस्ट थे उन्होंने बोला कि यार ऐसे करते हैं सारे मासेस को ना एक दूसरे से रिलेट करके आंसर निकालते हैं। तो फिर इसलिए उन्होंने कार्बन 12 को रेफरेंस लिया, ठीक है। तो कार्बन 12 का 1/12 मास लिया और उससे रिलेट करके सबके मासेस बता दिए। जो चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ वही वही आपको बता रही हूँ। तो द एटॉमिक वेट और atomic mass of an element may be defined as the average relative weight. Relative weight कब होता है? जब आप किसी और की रिलेशन में आंसर देते हो, ठीक है। तो रिलेट करके उन्होंने आंसर निकाला किसके साथ, with respect to 1/12 mass of carbon atom, ठीक है। तो यानी कि जो भी कार्बन एटम था उसका जो भी मास था उसका 1/12 मास लिया, ठीक है। तराजू लेते हैं ना ऐसे तराजू, ये तराजू ले लिया, ठीक है, इधर रख दिया 1/12 ऑफ कार्बन 12, कार्बन 12 का जो भी मास था उसका 1/12 रख दिया, और फिर यहाँ पे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन सब रखते गए और उनके जो जो मासेस आते गए उनको एक कॉपी में लिखते गए, ठीक है। और ये जो रिलेटिव एटॉमिक मास होता है बेटा, ये आपका आपको U that is your unified mass या फिर ए एम यू की फॉर्म में मिलता है, ठीक है। यस, तो रिलेटिव एटॉमिक मास राम कैसे कैलकुलेट किया जाता है? वन ट्वेल्थ ऑफ कार्बन ट्वेल्व से रिलेट करके सारे एटम्स का मास लिखा गया था। और जब आप रिलेटिव एटॉमिक मास की बात करते हो तो बेटा वन एटम ऑफ हाइड्रोजन का मास आया था वन यू, ठीक है। वन एटम ऑफ ऑक्सीजन का मास आया था सिक्सटीन यू, यू लिख दो, ए एम यू लिख दो, जो भी यूनिट है वो लिख दो। अब ये वाली वैल्यू ना आपको दिखने में ज्यादा अच्छी लग रही होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो one point six six into ten raise to the power minus twenty four वाला पंगा खत्म हो गया, ठीक है। यस, तो इसीलिए इस तरीके से यूनिफाइड मास यू की फॉर्म में आया था रिलेटिव एटॉमिक मास। हमेशा याद रखना एक्चुअल एटॉमिक मास ग्राम्स में होता है और जो रिलेटिव एटॉमिक मास होता है राम, वो होता है यूनिफाइड या फिर ए एम यू में, ठीक है। क्लियर है? चलो लिख लो इसको। The atomic mass is a unitless quantity and it is a relative quantity. तो बोला कि जो आप यूनि-, रिलेटिव एटॉमिक मास से मास कैलकुलेट करते हो, एक्चुअल में उसकी कोई यूनिट नहीं होती, क्योंकि ग्राम से ग्राम जब आप रिलेट कर रहे हो कार्बन से किसी और एटम के मास को, तो ऑब्वियसली उसकी कोई यूनिट नहीं होगी, बट हम उसको ए एम यू या फिर यूनिफाइड मास में ऐड करते हैं, मतलब लिख देते हैं उसके आगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलो इसके बाद एक और टाइप का मास होता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, and that is your molar. और ये क्या है? molar mass, ठीक है। molar mass को बेटा एम एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। The mass of one mole of a substance, अगर one mole of a substance बोला है यानी कि Avogadro number of that substance, अगर एटम है तो Avogadro number of that atoms six point zero two two into ten raise to the power twenty three atoms का मास, अगर मॉलिक्यूल है तो six point zero two two into ten raise to the power twenty three उतने मॉलिक्यूल्स का मास जो होगा वो आपका molar mass होता है, ठीक है। अब जो सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल चीज है वो ये है बेटा कि जब आप एक मोल हाइड्रोजन का मास कैलकुलेट करते हो, इसके पीछे पूरी कैलकुलेशन होती है, बट वो आपसे कोई पूछता तो है नहीं, तो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे दूंगी, अब समझ लो उस चीज को। एक मोल हाइड्रोजन का मास ना आप हमेशा ग्राम्स में लिखते हो, ग्राम पर मोल में, तो मा-, molar mass हमेशा ग्राम्स में आता है। और ये बेटा आपका वन ग्राम पर मोल के इक्वल होता है, एक मोल का मास वन ग्राम होता है, ठीक है।
सिमिलरली अगर एक मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम लिख लो, अगर कंफ्यूजन हो रही है तो, वन मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम की अगर बात करोगे बेटा तो वो 16 ग्राम्स पर मोल होगा। एक मोल का मास 16 ग्राम्स होता है। लेकिन मैम ये आया कैसे, तो मैं ये तुम्हें थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ। अगर आपको समझ आए तो वेल एंड गुड, अगर नहीं समझ आए तो कोई बात नहीं, पेपर में कोई नहीं पूछेगा। आपको पता है कि एक एटम का मास, एक एटम ऑफ हाइड्रोजन का मास ग्राम्स के अंदर आम जो होता है वो क्या होता है बेटा, one into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams. और आपको molar mass भी ग्राम्स में ही चाहिए होता है। हाँ, तो जब हमें वन मोल का मास चाहिए तो एक एटम का इतना है, तो वन मोल का यानी कि सिक्स पॉइंट जीरो टू टू से इस मास को मल्टीप्लाई कर दो, है ना? यस मैम। तो वन मोल हाइड्रोजन एटम्स का मास कितना हो जाएगा, ये जो वैल्यू है one point six six into ten raise to the power minus twenty four into one, इसको मल्टीप्लाई कर दो six point zero two two into ten raise to the power twenty three से, तो जो मास आएगा वो ग्राम्स में आएगा। मानते हो ये बात, मानते हो? यस मैम। आपको पता है ये वाला number into six point zero two two into ten raise to the power twenty three multiply करके देखो, मल्टीप्लाई करके देखो, वन आता है। इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन हमेशा वन होता है, ठीक है। और इसीलिए जो मास आता है एक मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम्स का वो वन ग्राम होता है, ठीक है। ये आपको कॉम्प्लिकेशन समझने की जरूरत है नहीं, बस ये ब्यूटी है केमिस्ट्री की, बट अगर आपको ये नहीं समझ आ रहा तो ये आपके लिए काफी है, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से हम एक पिक्चर बना सकते हैं। यहाँ से आपको जितनी भी चीजें पढ़ी वो सबको मैं आपको रिलेट करके बता सकती हूँ। तो लेट्स राइट यहाँ पे आम, ठीक है, राम एंड molar mass, ठीक है। ये अब आपको समझना है, ध्यान से देखना। लेट्स राइट फॉर हाइड्रोजन। सबसे पहले हाइड्रोजन के लिए लिखते हैं। राम आम किसमें कैलकुलेट होता है, ग्राम्स में। ये यूनिफाइड मास में और ये भी ग्राम्स में ही होता है, ठीक है। तो अगर हाइड्रोजन है तो मैम ये होगा one into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams, ठीक है। ये कितना होगा, वन यू, तो ये होगा वन यू, ये कितना होगा, वन ग्राम, ठीक है, क्लियर है। इसी तरह से अगर आप ऑक्सीजन लिख लोगे तो कितना हो जाएगा, ऑक्सीजन का मास सिक्सटीन, तो sixteen into one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम्स, ये हो जाएगा बेटा सिक्सटीन यू और ये हो जाएगा सिक्सटीन ग्राम्स।
तो बहुत आसान हो गया हमारे लिए कैलकुलेशंस करना, और इसीलिए हम ये जो रिलेटिव एटॉमिक मास है ना, यही कैलकुलेट करते हैं। इसमें क्या होता है, बस यूनिट बदल जाती है, एक एटम का इतना मास होता है, एक मोल का इतना मास हो जाता है, ठीक है। लेट्स टॉक अबाउट अदर, क्या ले, तुम्हारा जो मन है, जो तुम बोलो। सोडियम, ठीक है, तो अगर तुम यहाँ पे सोडियम लिखते हो तो मैम ये हो जाएगा 23 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams, ये हो जाएगा 23 यू और ये हो जाएगा 23 ग्राम्स, ठीक है। एक और लिख लेते हैं, मैग्नीशियम लिख लेते हैं, मैग्नीशियम, तो ये हो जाएगा बेटा 24 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams, ये हो जाएगा 24 यू और ये हो जाएगा 24। देख रहे हो, देख रहे हो कितना कितना अमेजिंग चीज है। तो ये आपको ध्यान रखना है, यूनिट्स एंड मास, और हम जनरली यही वाले मासेस को कैलकुलेट करते हैं। ओके, क्लियर? चलो बहुत बढ़िया, लिख लो इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। तो अब अगर आपको एटॉमिक मास 35.5 दिया है तो आपको पता है कि राम, आम और एमएम molar mass कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं, वो सारी की सारी चीजें मैंने आपको लिखवा दी है, ठीक है। तो अगर यही 35.5 को मुझे आम में लिखना होगा तो मैं कहूंगी it will be 35.5 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four grams, ठीक है। अगर यही चीज मुझे राम में लिखनी होगी तो मैं कहूंगी this will be 35.5 U, ठीक है। और यही अगर मुझे molar mass में लिखनी होगी तो ये हो जाएगी 35.5 ग्राम्स। क्लियर? अमेजिंग, है ना। ये क्लियर होना चाहिए, फिर ये आगे की चीजें समझ आएगी। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो बेटा अब आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से देखो। क्वेश्चन कहता है calculate the number of moles of chlorine atom in 71 grams of chlorine atoms. अब आप कहोगे मैम ये तो हमें नहीं आता कैलकुलेट करना। बेटा आपको ना एक ही फॉर्मूला यूज करना है जो मैंने आपको बहुत पहले कराया था। मोल्स कैलकुलेट करने के लिए given value divided by the reference value, है ना। अब अगर आप यहां पर ध्यान से देखोगे तो आप कहोगे कि मैम रेफरेंस वैल्यू पता है यहाँ पे क्या होगी, यहां पे आपकी रेफरेंस वैल्यू होगी molar mass, क्योंकि एक मोल का मास तो आपको पता ही होता है एलिमेंट्स का, हाँ, तो उस एलिमेंट का या उस मॉलिक्यूल का molar mass से अगर हम गिवन मास को डिवाइड कर दें तो हमें हमेशा नंबर ऑफ मोल्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहां से आपके पास में मोल्स का एक फॉर्मूला आया which is given mass divided by molar mass, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला कैसे आ गया, moles in terms of mass. तो अगर आपको मास की टर्म्स में कभी मोल्स कैलकुलेट करने हो, एक फॉर्मूला किया था in terms of number of particles, अब हम कैलकुलेट कर रहे हैं in terms of molar mass, ठीक है। तो अगर आपको ये समझ आ गया तो अब आप कैलकुलेट कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। मैम हमें मोल्स कैलकुलेट करने हैं और गिवन मास हमें कितना दिया हुआ है, 71 ग्राम्स। तो गिवन मास को आप W, पता है हमेशा ना गिवन मास को W से रिप्रेजेंट किया जाता है, आगे तुम्हारे लिए आसान रहेगा, और molar mass को कैपिटल M से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो ये शॉर्ट फॉर्म्स हम यूज करेंगे तो हम कैलकुलेशंस जल्दी कर पाएंगे। देखो तो given mass upon molar mass, given mass कितना है 71 ग्राम्स और molar mass कितना है बेटा, कितना था? अगर आप देखो तो आपको क्लोरीन ए क्लोरीन एटम्स का molar mass निकालना है। क्लोरीन एटम का molar mass कितना होता है, मैंने तुम्हें बताया था molar mass ग्राम्स में होता है, और कितना होगा बेटा 35.5 ग्राम्स पर मोल। तो जो आपके पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट 20 एलिमेंट्स हैं, कम से कम पहले 20 एलिमेंट्स के मासेस आपको याद होने चाहिए, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये 35.5 से डिवाइड कर दोगे, जनरली इसको ग्राम पर मोल लिखते हैं तो ग्राम से ग्राम जाता है, और ये आपके पास में दो मोल जो है वो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यस, तो यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट डाल के लिख सकते हो, learn molar masses of first 20 elements. ये आपको बेटा याद होने चाहिए क्योंकि हो सकता है कि पेपर में आपको ना दिए हों, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। यस, चलो अभी ना इजी से मुश्किल जगह में जा रहे हैं, धीरे धीरे मुश्किल क्वेश्चंस भी आएंगे, तो कॉन्सेप्ट क्लियर रखना। Next is average atomic mass. अब एवरेज एटॉमिक मास क्या है बेटा, कि एक एलिमेंट के ना आइसोटोप्स होते हैं, है ना। एवरेज एटॉमिक मास में एक एलिमेंट जो होता है उसके आइसोटोप्स होते हैं, सेम उसी तरह से बेटा वो आइसोटोप्स आइसोटोप्स के अलावा आइसोबार्स भी होते हैं। मैं धीरे धीरे सारी चीजें तुम्हें समझाऊंगी। तो क्या होता है कि मान लो तुम एक ही एटम की बात करते हो, लेट्स टॉक अबाउट क्लोरीन। तो क्लोरीन जो होता है वो दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट, ये तुम्हारा क्लोरीन है, ठीक है, यस। तो क्लोरीन जो है वो बेटा आपका क्लोरीन 35 भी होता है और क्लोरीन जो है वो 37 मास के साथ भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो जब आइसोटोप्स की आपकी डिस्कवरी हो गई तो ये कंक्लूड किया गया that same element can be present in the nature with different atomic masses. तो अलग अलग मासेस के साथ भी वो एग्जिस्ट कर सकता है, जैसे कि क्लोरीन जो है वो 35 और 37 दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, ठीक है।
अब ये भी पता लगा कि ये जो होता है वो नेचर में 75% होता है और ये जो होता है वो 25% होता है, ठीक है। तो यार अब मुझे एक बात बताओ, क्लोरीन जो है वो 35 फॉर्म में भी एग्जिस्ट करेगा, क्लोरीन जो है वो 37 में भी एग्जिस्ट करेगा। हाँ मैम, अब आइसोटोप्स हैं तो ऑब्वियसली वो आ, दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट करेंगे। तो अगर मैं इसका मास 35 दे दूं तो 37 वाला गुस्सा हो जाएगा, और अगर मैं 37 दे दूं तो 35 वाला गुस्सा हो जाएगा। तो क्या करें, इसीलिए जब आइसोटोप्स डिस्कवर हुए तो फिर एवरेज एटॉमिक मास की बात आई, ठीक है। तो जब तुम्हें परसेंटेजेस पता लग जाते हैं तो कोई गुस्सा ना हो, इसीलिए एवरेज एटॉमिक मास निकाला जाता है। और एवरेज एटॉमिक मास जो होता है वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ऐसे लिख देते हैं, दिस इज कैलकुलेटेड एज जो भी मास है इनटू इट्स परसेंटेज, ठीक है। तो मान लो 35 है तो 35 को मल्टीप्लाई कर दो उसकी परसेंटेज से जो 75 है, ठीक है, प्लस आपके पास में 37 है, वो कितना परसेंट प्रेजेंट है 25, उस पूरे को डिवाइड कर दो टोटल परसेंटेज से विच इज योर 100, ठीक है। तो यहाँ पे इसको कैलकुलेट करोगे तो आपके पास में रिलेटिव मास आ जाएगा विच इज 35.5। अब इस 35.5 को आप राम आम और molar mass की तरह यूज कर सकते हो। आइसोटोप्स के केस में ये यूज किया जाता है और परसेंटेज आपको दी होगी क्वेश्चन, ठीक है। अब यहाँ पे एक अमेजिंग सी ब्यूटी बताती हूँ तुम्हें केमिस्ट्री की। अगर तुम ध्यान से देखो तो क्लोरीन का जो 35 वाला आइसोटोप है वो 75% प्रेजेंट है, वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में है, और ये 37 वाला कम अमाउंट में प्रेजेंट है। तो बेटा जो आपका एवरेज एटॉमिक मास आता है वो ज़्यादा परसेंटेज जिसकी होती है उसके मास के क्लोज होता है। तो अगर थर्टी सेवेंटी फाइव परसेंट है तो ध्यान से देखो 35.5 यानी कि इसके मास के क्लोज है, ठीक है। तो ये आप कैलकुलेशंस के थ्रू देख सकते हैं। आई होप क्लियर है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं, लिख लो इसको। तो calculate the average atomic mass of chlorine if its abundance is 75%। तो ये अभी मैंने तुम्हें करके दिखाया, ये तुम दोबारा खुद से भी कर सकते हो। तो मैं होमवर्क दे देती हूँ, वैसे तो अभी मैंने पीछे किया ही है इसी क्वेश्चन को, तो आई होप कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next my dear students question करते हैं, और ये आपका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, ठीक है। तो क्वेश्चन कहता है that boron has boron has two isotopes, boron 10 and boron 11, ठीक है, yes, and calculate the average atomic weight of boron in the periodic table. तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, कैलकुलेशंस तुम कर लेना, स्टेप्स मैं तुम्हें बता देती हूँ। तो मैम हमें पता है, सिंपल सी बात है, अगर हमें एवरेज एटॉमिक मास कैलकुलेट करना है तो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, दिस विल बी जो भी इसका मास है, अगर आप इसका मास देखोगे तो 10 है, तो 10 इंटू परसेंटेज कितनी दी हुई है 19 प्लस यहाँ पे 11 इंटू परसेंटेज कितनी दी हुई है 81 डिवाइडेड बाय टोटल परसेंटेज जो होगी आपकी 100। इसको आप कैलकुलेट करके अपना आंसर फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। अब बेटा इस क्वेश्चन को देख के मैं एक चीज तो बता सकती हूँ कि क्योंकि 81% बी इलेवन वाला है, यानी कि जो एवरेज एटॉमिक मास होगा वो 11 के क्लोज होगा, ठीक है। तो 11 के ज्यादा पास होगा एज कंपेयर टू 10, ठीक है। तो अब आप कैलकुलेट कर लेना इसमें इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है and do let me know, ठीक है। यस, तो इस तरीके से क्वेश्चन करना था, बहुत आसान था। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, calculate the atomic mass of an element if 60% of the atoms have a mass 69 and the rest have a mass of 71 AMU। तो आई होप अब आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। होमवर्क दे दूं इस क्वेश्चन को, yes, so this will be your homework question my dear students. अब आप इस क्वेश्चन को बहुत आराम से कर सकते हो, हम इस तरह का टॉपिक क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। Let's move forward. Next is your molecular mass. अभी तक हम एटम्स के बारे में बात कर रहे थे, मॉलिक्यूल्स में कुछ नहीं होता, सारे के सारे जितने भी एटम्स हैं, जैसे कि मान लो Cl2 है आपके पास में, तो मॉलिक्यूल के अंदर जो भी एटम्स हैं उनके मासेस को ऐड कर दो, आपको एक मॉलिक्यूल का मास मिल जाएगा। मतलब कि अगर एक मॉलिक्यूल है Cl2 का, तो उसके अंदर दो क्लोरीन के एटम्स हैं और एक क्लोरीन के एटम का मास 35.5 होता है, तो ये हो जाएगा बेटा आपका two into thirty five point five which is equal to 71। अब ये भी आप सारे बिल्कुल उसी तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। जो आपका, अ, आर्म है, राम है और आपका molar mass है, ठीक है। बस इसमें चेंज थोड़ा सा आप ये कर लेना, ये था एक्चुअल एटॉमिक मास, लेकिन क्योंकि अब मॉलिक्यूल है तो ये क्या हो जाएगा एक्चुअल मॉलिक्यूलर मास। तो इसको आप ए एम एम भी कर सकते हो, इसको आप ए एम एम कर लो, इरेज करना पड़ेगा क्या, ऐसे कर लेते हैं, ये हो जाएगा एक्चुअल मॉलिक्यूलर मास, तो अब ये ए एम एम हो गया, ठीक है। सिमिलरली रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, तो ये हो जाएगा रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, तो ये क्या हो जाएगा, एक मॉलिक्यूल का मास ग्राम्स के अंदर, ये ग्राम्स में होता है, एक मॉलिक्यूल का मास यू के अंदर, और ये तो ग्राम्स में होता ही है, और आपको वैल्यूज तो पता ही है। ये हो जाएगा 71 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four, ये हो जाएगा 71 यू और ये हो जाएगा 71 ग्राम्स, ठीक है। यस, तो इस तरीके से आप कैलकुलेशंस कर सकते हैं। एक मॉलिक्यूल के लिए पूछा है या एक मोल के लिए पूछा है, वो आप उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करो, ठीक है। Let's talk about H two S O four. तो अगर हम एच टू एस ओ फोर के मास की बात करें तो मैम हमें पता है one into two plus sulphur होता है thirty two plus sixteen into four. अब बेटा ये अगर याद नहीं है तो फिर कुछ नहीं कर सकते, ये याद करने पड़ेंगे फर्स्ट ट्वेंटी एलिमेंट्स। तो इसको जब कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 98। अब ये हो सकता है बेटा 98 ग्राम्स एक मॉलिक्यूल के लिए, ग्राम्स के अंदर अगर आप 98 into one point six six into ten raise to the power minus twenty four कर लो। अगर एक मॉलिक्यूल का मास आपको रिलेटिव वाला चाहिए तो 98 यू हो जाएगा और molar mass तो 98 ग्राम्स, ठीक है, सेम उसी तरह से। परफेक्ट, आई होप आपको क्लियर है। तो इस तरीके से आप कैलकुलेशंस कर सकते हैं। Molecular mass is obtained by adding the atomic masses of constituent atoms and expressing the figure in atomic mass unit, ठीक है। सिमिलरली अब एच एन ओ थ्री की भी बात कर लेते हैं। हाइड्रोजन होगा one into one plus nitrogen is fourteen plus three into sixteen, ठीक है। तो ये हो जाएगा one plus fourteen plus six into three forty eight, ठीक है। यस, तो ये हो जाएगा चार बारह तेरह तीन चार पाँच और एक छः, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री। अब यूनिट आप अपने हिसाब से लगाएंगे जो भी यूनिट होगी, ठीक है। लेट्स जस्ट कैलकुलेट, आठ बारह तेरह तो थ्री वन फोर फाइव सिक्स, ठीक है, सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब आप उसको तीनों में यूज कर सकते हैं। जनरली molar mass ही चाहिए होता है तो आप molar mass के हिसाब से कैलकुलेशंस कर सकते हैं, ठीक है। परफेक्ट, आई होप यहाँ तक क्लियर है सारी चीजें। It is the mass of one mole. अगर मॉलिक्यूलर मास को अगर आप मोल्स की टर्म्स में कैलकुलेट कर रहे हैं तो it will be one mole molecules expressed in grams. Numerically molecular mass and molar mass should be equal, same होंगे, बस उनकी यूनिट्स बदलेंगे, ठीक है। H two S O four हम कैलकुलेशंस कर चुके हैं, परफेक्ट। अब हम क्वेश्चंस करते हैं और क्वेश्चंस के थ्रू बहुत सारी चीजें समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ओके, तो परफेक्ट है। Try to do this question. Find the number of moles of H two S O four in three ninety two grams of H two S O four, ठीक है। यस, तो चलो करते हैं। सिंपल सी चीज है, अब चाहे मॉलिक्यूल हो चाहे एटम हो कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें पता है कि हमें एक मॉलिक्यूल का molar mass कैलकुलेट, एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल का molar mass कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले तो molar mass of H two S O four calculate कर लो। मैंने तुम्हें बताया था ग्राम्स में होता है और हमने ये कैलकुलेट किया था, ये 98 ग्राम्स पर मोल आता है, ठीक है। हमें गिवन मास कितना दिया हुआ है, 392, है ना। यस, तो मैम नंबर ऑफ मोल्स कैसे आते हैं, given mass upon molar mass. तो गिवन मास है आपका कितना, 392, और molar mass कितना है, 98। तो इस तरीके से आप नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। कर लोगे, बहुत इजी है, परफेक्ट, बहुत बढ़िया। Okay, let's move forward, let's move forward my dear students. Next question. अब क्वेश्चंस करेंगे और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन तो सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। अभी तक अगर मोल का सारा पार्ट समझ आया है तो आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। टाइम लगाओ और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, पॉज करो वीडियो को and you have to do this question, try to do this question. Question कहता है कैलकुलेट द, ठीक है, हाइड्रोजन, फॉस्फोरस और ऑक्सीजन के आपको मासेस दिए गए हैं, दो दिए नहीं जाने चाहिए थे, आपको पता होने चाहिए, बट फिर भी दे दिए हैं तो अब करो।
In 784 grams of H3PO4, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज करनी है हमें कैलकुलेशंस ऑफ मोल्स, ठीक है। तो मैम हम कहेंगे कि मोल्स ऑफ H3PO4 हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे मैम गिवन मास जो है वो 784 है और मैम molar mass हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो molar mass कैसे कैलकुलेट करोगे बताओ? Molar mass of H3PO4 जो होगा वो बेटा किसके इक्वल हो जाएगा, 3 इंटू वन प्लस एक फॉस्फोरस है, एक फॉस्फोरस 31 मास दिया हुआ है, 4 इंटू सिक्सटीन। जब इसको करोगे तो ये 98 ग्राम्स पर मोल जो है वो आपका molar mass आ जाएगा, ठीक है। तो मैम 784 को हम डिवाइड करेंगे 98 से तो हमारे पास में आ जाएंगे 8 मोल्स, ठीक है। तो आपके पास में 8 मोल है किसके बेटा, 8 मोल है आपके पास में H3PO4 के, ठीक है। यस, तो एक सेकेंड, यहाँ पे हमारे पास जगह की थोड़ी कमी होगी, ठीक है, तो हम कोशिश करेंगे कि इसी में सारी चीजें लिख पाएं। लेट्स ट्राई, ठीक है, ओके। तो मैम अगर मेरे पास में, अगर मेरे पास में 8 मोल है H3PO4 के और मेरे से पहली चीज पूछी है कि कितने नंबर ऑफ फॉस्फोरस एटम्स है, ध्यान से देखना बेटा, आपको नंबर ऑफ फॉस्फोरस एटम्स पूछे हैं, ठीक है। तो मैं वन बाय वन बहुत छोटा छोटा लिखूंगी क्योंकि जगह हमें हमारे पास थोड़ी कम है, बट आई विल ट्राई कि तुम्हें सारी चीजें दिख जाएं। तो फर्स्ट पार्ट कर रही हूँ मैं, ए पार्ट में यहाँ पे कर रही हूँ, and I am given that I need to know the number of phosphorus atoms. तो number of phosphorus atoms find out करने के लिए पहले मुझे मोल्स ऑफ फॉस्फोरस एटम्स पता होने चाहिए। मुझे पता है कि जब मेरे पास एक मोल H3PO4 होता है तो इसके अंदर मेरे पास एक मोल फॉस्फोरस होगा। ध्यान से देखो, अगर एक मॉलिक्यूल ऑफ H3PO4 होता तो एक मॉली, एक एटम आपका फॉस्फोरस का होता। अगर एक मोल H3PO4 है तो एक मोल फॉस्फोरस होगा, ये बात मानते हो? यस। चलो, आपके पास है कितने मोल्स H3PO4 के? 8। तो यानी कि मैम 8 मोल H3PO4 में मेरे पास कितने हो जाएंगे? 8 into one mole of phosphorus atoms हो जाएंगे। ये बात मानते हो? यस। लेकिन आपको मोल्स नहीं बताने हैं, आपको नंबर बताना है। तो बस क्या करना है, जब नंबर ऑफ फॉस्फोरस एटम्स हमसे पूछे हैं तो बहुत ही सिंपल सी बात है, 8 और मोल जहां लिखा होता है वहां पे लिख देना होता है एवोगैड्रो नंबर, एवोगैड्रो नंबर। तो आपको आपके फर्स्ट पार्ट का आंसर, फर्स्ट पार्ट का आंसर मिल गया विच इज एट एन ए। 8 को six point zero two two into ten raise to the power twenty three से मल्टीप्लाई कर। क्लियर? यस। चलो अगला पार्ट करते हैं। Let's try to solve the next part which is your B part, ठीक है। I hope it is visible. Yes, ठीक है। अगर नहीं विजिबल तो ब्लैक से लिख देती हूँ, कोई।
ये वाला ब्लू आई थिंक ये विजिबल है, हाँ ये विजिबल है। तो अब बी से बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट कहता है, बी पार्ट करने से पहले बेटा बाकी के दोनों आसान वाले पार्ट्स कर लेते हैं, फिर बी लास्ट में कराऊँगी, ठीक है। चलो सी पार्ट करते हैं पहले, ठीक है। बी पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है वैसे तो, बट हम पहले सी और डी कर लेते हैं फिर बी करेंगे। तो सी पार्ट कहता है number of moles of hydrogen atom. अब तो बहुत आसान हो गया। अगर एक मोल, एक molecule H three P O four होता तो तीन हाइड्रोजन के एटम्स होते, ठीक है। तो मैम अगर एक मोल H three P O four होता तो मेरे पास तीन मोल हाइड्रोजन एटम्स होते, ये बात मानते हो? ये बात मानते हो? हाँ। और मुझसे मोल ही तो पूछा है, ठीक है, लेकिन मेरे पास एक मोल नहीं है, आठ मोल H three P O four है। तो यानी कि ma'am I have eight moles of H three P O four, तो मेरे पास eight into three moles of hydrogen atom हो जाएँगे, यानी कि I have twenty four moles of hydrogen atom, है ना? यस। तो यहाँ पे आपको इसका आंसर मिल गया twenty four moles of hydrogen atom. कोई दिक्कत? यहाँ तक आसान था, परफेक्ट। क्योंकि यहाँ पे नंबर नहीं पूछा था इसीलिए एवोगैड्रो नंबर नहीं आया, ठीक है। Let's talk about the number of oxygen atoms. ये वाला यहीं कर लेंगे, जैसे आपने ये नंबर पूछा था वैसे ही एवोगैड्रो नंबर के टर्म्स में आंसर आएगा। लेट्स सी, अगर मेरे पास एक molecule H three P O four होता है तो मेरे पास चार ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं, राइट। तो यानी कि मैम अगर आपके पास एक मोल ऑक्सीजन एटम, सॉरी एक मोल अगर आपके पास में H three P O four होता तो आपके पास में चार मोल ऑक्सीजन के एटम्स होते, है ना? हाँ, लेकिन आपके पास में कितने मोल्स हैं H three P O four के? आठ, राइट। तो मैम आपके पास है आठ मोल H three P O four, तो यानी कि I will have eight into four moles of oxygen atom. Eight four कितना होता है? Thirty two moles of oxygen atom. लेकिन क्या मुझसे मोल्स पूछे हैं? नहीं, आपसे मोल्स नहीं पूछे हैं, आपसे नंबर पूछा है, तो मोल को एवोगैड्रो में कन्वर्ट कर दो, तो ये हो जाएगा thirty two Avogadro number of oxygen atoms, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा आपका thirty two Avogadro number of oxygen atom, ठीक है। अब लास्ट पार्ट रह गया which is your total number of electron. मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, बस करना कैसे है उसको ध्यान से सोच लो। पॉज करके ना पहले तो खुद ट्राई करना, ठीक है। तुम्हें पता है कि तुम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, बट फिर भी ठीक है, पहले खुद ट्राई करना, फिर मेरा मेरा सॉल्यूशन देखना। ओके, तो बेटा आपसे ना टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछे हैं, तो पहले आपको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा कि एक molecule of H three P O four में कितने ऑक्सीजन एटम्स होते हैं। हाँ, तो one molecule of H3PO4 has how many electrons? एक हाइड्रोजन एटम में एक इलेक्ट्रॉन होता है और कितने हाइड्रोजन एटम्स हैं? तीन। तो यानी कि ma'am three into one plus phosphorus. बेटा एक फॉस्फोरस में 15 होता है एटॉमिक नंबर, तो एक फॉस्फोरस में 15 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, और एक ही फॉस्फोरस है तो मैम 15 इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है। लेट्स टॉक, हाँ लेट्स टॉक अबाउट ऑक्सीजन, ठीक है। हाँ, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 8। यस मैम, तो एक ऑक्सीजन एटम में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक ऑक्सीजन एटम में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो यानी कि मैम 4 है तो 8 इंटू फोर, ठीक है, सॉल्व करो, this will be three, this will be three plus fifteen plus thirty two, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका thirty five plus fifteen which is equal to fifty. Yes, तो यानी कि एक मॉलिक्यूल में आपके 50 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अगर बेटा एक मॉलिक्यूल में 50 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो मैम एक मोल H three P O four में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? एक मॉलिक्यूल में 50 है तो एक मोल में कितने हो जाएंगे? 50 मोल, है ना? यस, तो मैम 50 मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मानते हो? यस। आपके पास है कितने moles H three P O four के? 8। तो यानी कि मैम अगर आपके पास में 8 मोल H three P O four है तो 8 इंटू फिफ्टी मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ठीक है। यस, और हमें पूछा है total number of electrons, moles नहीं पूछा, नंबर पूछा है, तो मोल को कन्वर्ट कर दो एवोगैड्रो नंबर में, तो एट फाइव ज़ार फोर्टी यानी कि 400 हो गया ये। यस, मोल को एवोगैड्रो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा 400 एवोगैड्रो नंबर ऑफ। इस तरीके से आप मोल्स को कैलकुलेट करते हैं। इस क्वेश्चन ने आपके हर एक तरह के क्वेश्चन, मतलब जितने भी टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, सब कवर कर दिए, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपसे पहली बार में ये क्वेश्चन नहीं हुआ तो आपको खुद से ये पूरा क्वेश्चन ट्राई करना है, इट इज मस्ट, ठीक है। मैं साइड हो जाती हूँ, आप इस क्वेश्चन को टाइप कर लो, आई मीन लिख लो, फिर आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। ओके, अब आपके सामने कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आएंगे और आप देखोगे कि बहुत ही आसान क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। लेट्स सी।
तो क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है that you have to tell which one of the following has the maximum number of atoms. किसके मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स है? तो नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट करने के लिए हमें मोल्स कैलकुलेट करने पड़ते हैं। अगर हमें मोल्स कैलकुलेट करने आते हैं तो बस उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करके हम अगर एटम है तो एटम्स निकाल लेंगे, नहीं तो मॉलिक्यूल्स निकाल लेंगे, एंड इवेंचुअली हमें सारी चीजें आती हैं। तो लेट्स ट्राई, ठीक है। तो पहला है बेटा आपके पास में वन ग्राम ऑफ सिल्वर, ठीक है। हाँ, तो ये मैम वन ग्राम क्या है, गिवन मास है, ठीक है। और ये बेटा आपको molar mass दिया हुआ है, तो क्या आप इसके नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं सिल्वर के? गिवन मास है वन डिवाइडेड बाय molar mass कितना है वन जीरो एट, ठीक है, कोई इशू नहीं है। यस, आपसे पूछा which of the following has the maximum number of atoms, आपको ना नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं। ये आपके आए हैं मोल्स, कितने मोल्स आए हैं एजी के, वन अपॉन वन हंड्रेड एट। तो बेटा नंबर ऑफ एटम्स कितने हो जाएंगे, जो भी मैम नंबर ऑफ मोल्स आए हैं उसको आप एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, इतना ही तो होता है, है ना। यहाँ पे मोल लिख दो तो आपको समझ आ जाएगा। एक तो ना किसी को कोई डाउट ना रहे इसलिए लाइन भी लगानी पड़ेगी, ठीक है। Yes, next next let's talk about the other part. ये कहता है वन ग्राम मैग्नीशियम है और आपको इसका molar mass, एटॉमिक मास दिया है तो आपको पता है कि molar mass भी ट्वेंटी फोर ग्राम्स ही होगा, ठीक है। तो मैम यहाँ पे अगर हम मोल्स ऑफ मैग्नीशियम की बात करें तो वो कितने आ रहे हैं, वन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो मैम नंबर ऑफ एटम्स कितने आ जाएंगे, जो भी मोल्स आए हैं उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिंपल, ठीक है। बाकियों में भी ऐसे ही करना है, ठीक है। अब बेटा आपके पास में वन ग्राम ऑफ ओ टू है, अब आपके पास में एटम नहीं है, आपके पास में क्या है, मॉलिक्यूल है। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा स्टेप लगेगा, मोल्स ऑफ ओ टू कितने आए बेटा, one upon one upon thirty two. एक ऑक्सीजन का मास सिक्सटीन होता है और आपके पास मॉलिक्यूल है ओ टू, तो टू इंटू सिक्सटीन थर्टी टू, तो यानी कि वन अपॉन थर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। मोल्स आ गए। अब आप यहां से सबसे पहले निकालोगे नंबर ऑफ ओ टू मॉलिक्यूल। सबसे पहले बेटा मॉलिक्यूल आएंगे कितने, one upon thirty two into Avogadro number. आपको पता है कि आपको number of atoms find out करने हैं। एक मॉलिक्यूल में बेटा दो एटम्स होते हैं, एक मॉलिक्यूल में दो एटम्स होते हैं। तो मैम one upon thirty two into N A में कितने एटम्स होंगे, टू से मल्टीप्लाई कर दो। तो ma'am number of oxygen atoms कितने हो जाएंगे, One upon thirty two N A, इसको हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये कट हुआ तो ये आ जाएगा one upon sixteen into N A. ये है आपके ऑक्सीजन के एटम्स। आप पता है क्या करोगे, आप यहीं पे आंसर छोड़ दोगे। ये तो मॉलिक्यूल्स आए हैं, आपको एटम्स फाइंड आउट करने हैं तो ऐसे फाइंड आउट, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है बेटा वन ग्राम ऑफ लिथियम। बेटा ये लिथियम ही है, I don't know ये ऑक्साइड लिखा है वहां पे या नहीं लिखा, क्योंकि सिर्फ लिथियम का मास दिया है तो I am hoping कि ये एक लिथियम ही है सिर्फ। तो let's solve the question taking it as lithium. तो वन ग्राम लिथियम है तो मोल्स ऑफ लिथियम कितने हो जाएंगे, वन अपॉन molar mass है सेवन, ठीक है, यस। तो मैम नंबर ऑफ एटम्स कितने हो जाएंगे, जो भी मोल्स हैं एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, तो one upon seven into Avogadro number, ठीक है। अब आपको पता है क्या, पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ ये वाला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट देखो और ये वाला पार्ट देखो, हर किसी में एवोगैड्रो नंबर तो सेम ही है, सिर्फ आपको क्या देखना है, डिनोमिनेटर, ठीक है। आपसे पूछा है मैक्सिमम नंबर, जितना जितना ज्यादा आपका डिनोमिनेटर होगा उतना छोटा नंबर होगा, ये बात तो मानते हो, फ्रैक्शन तो सबको आता है। आपको सिर्फ ये देखना है कि डिनोमिनेटर में सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, वही मैक्सिमम वैल्यू आएगी ओवरऑल फ्रैक्शन की, ठीक है। One zero eight, one upon twenty four, one upon sixteen, one upon seven. तो ये जो वन अपॉन सेवन होगा इस केस में मैक्सिमम वैल्यू आएगी, यस, तो भाई आंसर आ गया, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। कैलकुलेशन ही नहीं करनी थी, जहां पे फंसोगे, जो गलती करोगे वो यही वाली थी, वो मैंने आपको बता दी। मॉलिक्यूल दिया है, एटम ढूंढना है, ठीक है, परफेक्ट। I hope clear हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो you have to try this question. Try the question, क्या कहता है, one mole of carbon atom weighs twelve grams, ठीक है, एक मोल कार्बन का मास ट्वेल्व ग्राम्स है, the number of atoms in it is equal to. कितना आसान क्वेश्चन पूछा है, कुछ भी नहीं था। कहता एक मोल कार्बन का मास ना ट्वेल्व ग्राम्स है, आप बता दो कि कितने कार्बन के एटम्स हैं, आप बता दो कि कितने कार्बन के एटम्स हैं, ठीक है। क्या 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 आपको कोई भी दिमाग लगाना था? नहीं, फिर से पढ़ लो। One mole of carbon atom weighs twelve grams, the number of atoms in it is equal to. पता है ये जो सारी चीजें दी ना उन सबका रोल ही नहीं था, कोई काम नहीं था। क्यों नहीं था मैम? हमें पता है अगर एक मोल ऑफ कार्बन है इसका मतलब है कि one Avogadro number of carbon के मेरे पास एटम्स हैं, यानी कि मैम मेरे पास six point zero two two into ten raise to the power twenty three carbon के एटम्स हैं।
सिंपल सिंपल बेटा, सिंपल, एकदम सिंपल है ना। यस, तो आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 6.022 into ten raise to the power 23। तो ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, क्लियर है, परफेक्ट है, चलो अमेजिंग, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the number of water molecules is maximum in. आपको बताना है कि कौन से केस में वाटर के मॉलिक्यूल्स मैक्सिमम होंगे। अब तो आसान हो गया होगा, अब तो इजी लग रहा होगा। वाटर मैथ मतलब कि एच टू ओ, ठीक है। तो क्या आप एच टू ओ का molar mass कैलकुलेट कर सकते हो? बिल्कुल ma'am, molar mass of H two O क्या हो जाएगा, 1 into two plus sixteen which is equal to eighteen grams per mole. तो ये बेटा आपका molar mass है किसका, वाटर का, ठीक है। तो हर केस में पहले हमें मोल्स निकालने हैं, मॉलिक्यूल्स निकालने के लिए बस एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो मैम अगर हम यहाँ पे मोल्स कैलकुलेट करें तो ये कितने आ जाएंगे, गिवन मास है 1.8, molar mass है 18, ठीक है। तो मैम यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे मैं दूसरे पेन से लिख देती हूँ, ब्लू से लिख देती हूँ मॉलिक्यूल्स। तो अगर आपको मॉलिक्यूल्स फाइंड आउट करने हैं तो बस कुछ नहीं करना, इसी 1.8 अपॉन 18 को एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। ये आपके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ गए। अब अगला देखो 18 ग्राम, तो मोल्स आ जाएंगे 18 अपॉन 18, ठीक है। तो ये आ जाएगा, ये आ गया आपका 1, तो this will be equal to Avogadro number, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे है 18 मोल्स ऑफ वाटर, आपको डायरेक्टली मोल्स बता दिए कि मोल्स कितने हैं, 18 हैं, ठीक है। तो मॉलिक्यूल्स कितने होंगे, 18 को एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। नेक्स्ट बोला है 18 मॉलिक्यूल्स हैं वाटर के। अब बेटा आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स की टर्म्स में मोल्स निकालना पड़ेगा। तो ma'am given number of particles कितने दिए हुए हैं, सिर्फ 18 नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं। तो 18 को डिवाइड करना पड़ेगा 6.022 into ten raise to the power 23 से, और मॉलिक्यूल्स कितने आएंगे, इसको मल्टीप्लाई कर दो एवोगैड्रो नंबर से। तो 18 upon 6.022 into ten raise to the power 23 into Avogadro number. आपसे पूछा है which of the number of water molecules maximum. Calculation करनी नहीं है, मैं बता रही हूँ तुम्हें क्यों, क्योंकि तुम्हें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इनमें से कहाँ दिख रहे हैं, कहाँ दिख रहे हैं मुझे बताओ। यहाँ पे 18 जो है, यहाँ पे 18 जो है, अ, एक second, you have 18 molecules of water, so number of molecules को जब आप एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करोगे तो ठीक है, तो ये और ये कैंसिल हो गया, सो यू हैव 18, ठीक है।
यहाँ पे आपके 18 मॉलिक्यूल्स हैं, वैसे तो डायरेक्टली 18 मॉलिक्यूल्स दिए थे, कैलकुलेशन करनी नहीं थी, बट फिर भी ठीक है, मैंने तुम्हें दिखा दिया 18 आ गए, ठीक है। तो ये 18 आ गए, ये 18 एन ए है, ये आपका एन ए है और ये 1.8 अपॉन 18 एन ए। सबसे ज्यादा मैक्सिमम वैल्यू 18 एन ए दिखाई दे रही है, यस मैम, तो बस यही आपका करेक्ट आंसर है, option C is your correct answer, ठीक है बेटा। इसमें मोल्स कैलकुलेट ही नहीं करने थे, ठीक है, यस, वो होता है ना ज्यादा सॉल्व करने की मन तो ऐसा हो जाता है, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। So you have to do this question, try this question. क्या कहता है, A mixture of gases contain H2 and O2 gases in the ratio of 1 ratio 4 mass by mass. What is the molar ratio of the two gases in the mixture? What a good question. Pause the video, try the question yourself. ठीक है, Okay. A mixture of gases contain H2 and O2 in the ratio of 1 ratio 4 mass by mass. ठीक है, अगर आपको मास बाय मास रेशियो दिया हुआ है, इसका मतलब ये है कि mass of H2 divided by mass of O2 जो है इसका रेशियो वन अपॉन फोर आपको गिवन है, ठीक है। What is the molar ratio of the two gases in the mixture? आपको इनके मोलर रेशियो बताने हैं, यानी कि आपको ये बताना है कि moles of H2 upon moles of O2 किसके बराबर होगा। आपको पता है दैट मोल्स कैलकुलेट करने के लिए हमें गिवन मास दिया होता है, क्या होता है भाई, गिवन मास दिया होता है, उसको हमें molar mass से डिवाइड करना होता है। तो बेटा अगर आप इसको ध्यान से देखो तो अगर मैं इसको ये वाली पूरी ऊपर ऊपर बेटा मैं मास ऑफ H2 को क्या कर दूं, molar mass of H2 से डिवाइड कर दूं, तो यहाँ पे भी करना पड़ेगा, तो यहाँ भी करना पड़ेगा। सिमिलरली यहाँ पे मास ऑफ O2 को डिवाइड कर दूं किससे, molar mass of O2 से, तो यहाँ भी सेम चीज करनी पड़ेगी। तो this will be W of H2 upon कितना हो जाएगा, 2। तो बेटा यहाँ पे भी वन अपॉन टू होगा, डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा आपका mass of O2 upon 32। क्यों 32? क्योंकि एक ऑक्सीजन 16 ग्राम्स पर मोल होता है, तो दो ऑक्सीजन का मास 32 ग्राम्स पर मोल हो जाएगा, ठीक है। And this will be equal to divided by 4 upon thirty, ठीक है। तो अब आप इसको लिख सकते हो moles of H2 upon moles of O2, this is equal to one upon two into thirty two upon four, ठीक है। ये 1, ये 8, ये 4, तो 4 रेशियो 1 जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो option D will be your correct answer. Easy, yes, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। आई होप आपको ये समझ आया।
Let's move forward to the next question. Next question कहता है which has the maximum molecules. तो आपको बताना है कि मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स कौन से केस में प्रेजेंट है, ठीक है। यस, अब तो बहुत आसान लगने लग गया होगा तुम्हें। तुम्हें मासेस दिए हुए हैं, तुम्हें मोल्स निकालने हैं और मॉलिक्यूल्स निकालने के लिए एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो चलो मैम अगर हम यहाँ पे देखें तो मैं ऐसे लिख देती हूँ, थोड़ा सा आसान हो जाएगा। लेट्स से यहाँ पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं मोल्स और यहाँ पे हम देख रहे हैं मॉलिक्यूल्स, ठीक है। बस ये देख लेना बेटा, मोल्स पूछता, मॉलिक्यूल्स पूछता है या एटम्स पूछता है, क्योंकि जब एटम्स पूछता है तो एक एक्स्ट्रा स्टेप आ जाता है, ठीक है। यस, चलो let's see, you have 7 grams of N2, 7 gram N2 है आपके पास में, यानी कि 7 अपॉन एक नाइट्रोजन होता है 14, तो molar mass हो जाएगा 28, ठीक है। तो ये हो जाएगा 7 upon twenty eight into Avogadro number. 2 grams divided by molar mass होता है 2, तो ये हो गया 1, तो ये हो गया एवोगैड्रो नंबर। यहाँ पे है 16 ग्राम्स ऑफ NO2, तो 16 को डिवाइड करना पड़ेगा। ऑक्सीजन इज 32 प्लस कितना हो गया, 32 प्लस 14, 4 5 6, और ये हो जाएगा 3 1 4, 46, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा 16 अपॉन 46 इंटू एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। नेक्स्ट है 16 ग्राम्स ऑफ O2, तो 16 अपॉन 32, तो ये हो जाएगा आपका 16 अपॉन 32 एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। पूछा गया था which has the maximum number of molecules. बेटा मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो मुझे सिर्फ और सिर्फ यही दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये भी 1 से कम होगा फ्रैक्शन है, ये भी 1 से कम होगा फ्रैक्शन है, और ये भी 1 से कम होगा फ्रैक्शन है। तो डायरेक्टली हमें दिखाई दे रहा है कि ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन करना इजी, बहुत आसान, ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। सेम इसी तरह से बेटा कभी एक वर्ड यूज किया जाता था ग्राम एटॉमिक मास, ठीक है। तो ग्राम एटॉमिक मास ऐसे कोई कंफ्यूजन वाली चीज है नहीं। ग्राम एटॉमिक मास का मतलब ये होता है एक मोल ऑफ एटम का मास, सिंपल, ठीक है। तो gram atomic mass is defined as the mass of 1 mole of atom. बस तुम्हें घ-, घुमाने के लिए, ऐसे कंफ्यूज करने के लिए ऐसा वर्ड यूज किया जाता था, ठीक है। सिमिलरली ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता था तो उसका मतलब होता था एक मॉलिक्यूल का, एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल का मास, ठीक है। अब ये क्वेश्चन से सब समझ आ जाएगा। What is the difference between 1 gram of oxygen atoms, ठीक है, and 1 gram atom of oxygen, ठीक है। अब देखना 1 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, यानी कि आपको यहाँ पे बेटा मास ऑफ ऑक्सीजन दिया हुआ है 1 ग्राम। क्या बोला है, 1 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन एटम्स। वहीं पे अगर बोल दे 1 ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन, तो इसका मतलब है 1 gram atom ऑफ ऑक्सीजन, तो ये बेटा आपका mass of 1 mole of oxygen हो जाता, ठीक है। तो आपको ये, ये लैंग्वेज का ध्यान रखना है, आपको कंफ्यूज करने के लिए ये लैंग्वेज ही दिखाएँगे, ठीक है। 1 gram of oxygen atom is, एक ऑक्सीजन एटम है और उसका मास आपको 1 ग्राम दिया हुआ है, लेकिन अगर 1 ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन लिख दिया तो इसका मतलब है कि वो आपको एक मोल ऑफ ऑक्सीजन के मास की बात कर रहा है, ठीक है। Yes, and this will be equal to thirty, sorry oxygen लिखा है 16 ग्राम्स पर मोल, ठीक है। क्लियर है? आई होप यहाँ तक कोई इशू नहीं है। परफेक्ट, अमेजिंग। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल का मास, ठीक है। अब अभी तक बेटा मैंने आपको जितने भी मोल्स कैलकुलेट करने सिखाए वो मैंने आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स की टर्म्स में सिखाए, और मैंने आपको कैसे सिखाया, नंबर ऑफ पार्टिकल्स की टर्म्स में था या मास की टर्म्स में था। अब बेटा हम वॉल्यूम की टर्म्स में भी मास कैलकुलेट करेंगे। एक, अब पता है क्या एसटीपी कंडीशंस होती हैं, एसटीपी कंडीशंस अभी आगे आ जाएँगी, वो मैं बता देती हूँ। अ, ये पहले ये वाला क्वेश्चन करते हैं, फिर एसटीपी कंडीशंस करेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस आ जाए तो आप कैसे कैलकुलेशंस करेंगे देख लीजिए। Calculate the number of electrons in 9 M L of water. अब आपको ना 9 एम एल पानी दिया है, लेकिन आपको तो मोल्स मास की टर्म्स में कैलकुलेट करने आते हैं, वॉल्यूम की टर्म में आते ही नहीं है। तो मैम सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं, हमें molar mass पता है वाटर का कितना होता है, 18 ग्राम्स पर मोल, ठीक है, 18 ग्राम्स पर मोल होता है, ये तो हमें पता है। ऑल्सो मैम आपने हमें डेंसिटी ऑफ वाटर दी हुआ, दिया हुआ है कितना, 1 ग्राम पर मिलीलीटर, ठीक है। हाँ, तो बेटा आपको अगर वॉल्यूम ऑफ वाटर दिया हुआ है वन नाइन एम एल, तो क्या आप density is equal to mass upon volume, एक तो बार बार इरेजर ना यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ रहा है, तो मास अपॉन वॉल्यूम से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ से बेटा आप मास कैसे कह सकते हो, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। डेंसिटी दी हुई है 1, वॉल्यूम दी हुई है आपको 9, तो यानी कि मास आ गया 9 ग्राम्स, ठीक है। तो मैम अब मास आ गया है वाटर का, तो मोल्स ऑफ वाटर कैलकुलेट करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। गिवन मास है 9 डिवाइडेड बाय molar mass है 18, तो 1/2 जो है वो हमारे मोल्स आ गए, ठीक है। आपसे पूछा है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं। बेटा मैंने आपको इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने सिखाए थे। एक मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ में दो प्लस आठ दैट इज दस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो आधे, तो एक मोल एच टू ओ में 10 मोल इलेक्ट्रॉन्स होंगे और हाफ मोल में कितने हो जाएँगे, डिवाइड बाय हाफ कर दो, मल्टीप्लाई बाय हाफ कर दो, राइट, यस। तो हाफ मोल of H two O में आपके पास 10 into one upon two which is equal to 5 moles of electron हो जाएंगे। और आपसे नंबर पूछा है तो मोल को एवोगैड्रो नंबर में कन्वर्ट कर दो, यानी कि 5 एवोगैड्रो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करनी, ठीक है। डिट्टो ऐसा ही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। So this is your homework question, you will try this question yourself. Okay, perfect. तो आपके सामने एक और क्वेश्चन आ गया है जो AIPMT 2010 में पूछा गया था। You have to calculate the number of atoms in 0.1 mole of a triatomic gas. तो बेटा ट्राई एटॉमिक गैस का मतलब होता है कोई ऐसी गैस जिसमें तीन एटम से एक मॉलिक्यूल बना हुआ है, ठीक है। तो आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं 0.1 मोल ऑफ ट्राई एटॉमिक गैस में। तो मुझे पता है कि एक मोल, पहले तो एक मॉलिक्यूल की बात कर लेते हैं। एक मॉलिक्यूल ऑफ एक्स थ्री में मेरे पास तीन एक्स के एटम्स होंगे, ट्राई एटॉमिक से हमें ये पता चल गया। तो एक मोल एक्स थ्री में हमारे पास थ्री मोल एटम्स हो जाएंगे। आपके पास एटम्स सॉरी मोल्स दिए कितने हुए हैं, 0.1, बहुत ईजी हो गया। 0.1 मोल एक्स थ्री में 0.1 into three which is equal to 0.3 mole atoms हो जाएंगे, हाँ कि नहीं? यस मैम। क्या आपसे मोल्स पूछे हैं? नहीं, नंबर पूछा है तो मल्टीप्लाई कर दो किससे, 6.023 लिखा है तो उससे मल्टीप्लाई कर दो। This will be 0.3 Avogadro number which is 0.3 into 6.023 into 10 raised to the power 23, ठीक है। इतने एटम्स आपके पास होंगे। परफेक्ट है, यस। तो अब अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, this will be equal to 3 into 6.023 into 10 raised to the power 22, 6 3 18, तो 18 बेटा अप्रॉक्सीमेटली 18 होगा, और ये मतलब अप्रॉक्सीमेटली 18 इंटू समथिंग होगा, 10 raised to the power 22 होगा। तो ओके, अब जब हम ये पॉइंट इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा 1.8 into 10 raised to the power 23 फिर से, यस। तो 1.8 into 10 raised to the power 23 यानी कि ऑप्शन बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, परफेक्ट। तो इसी तरीके से आपको कैलकुलेशंस करनी है, कोई इशू नहीं है, हो जाएगा, परफेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन, क्या अब आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं? आपको दिया हुआ है कि 3.011 into ten raise to the power 23 atoms of helium and इतने atoms of neon present in a container, calculate the total number of moles of atoms. ठीक है, मैं आपको हिंट्स देती हूँ, आप ये क्वेश्चंस खुद करोगे, ये आपके होमवर्क क्वेश्चंस होंगे, आंसर्स आपको मिल जाएंगे। बेटा आपको मोल्स ऑफ हीलियम कैलकुलेट करने हैं, Given particles upon Avogadro number से। मोल्स ऑफ नियॉन कैलकुलेट करने हैं given particles upon Avogadro number से, ठीक है। और टोटल मोल्स निकालने के लिए आपको क्या करना है, moles of helium plus moles of neon करना है, सिंपल, ठीक है। यस, बहुत ही इजी क्वेश्चंस आते थे और अभी भी ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, हो जाएगा, परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं क्योंकि बहुत सारी चीजें करनी है तो कुछ होमवर्क क्वेश्चंस भी होंगे। 0.1 mole of CO2 gas present in a container if, अब आपके पास में मोल्स ऑफ गैस जो कंटेनर में CO2 में प्रेजेंट है वो कितने हैं, 0.1 मोल, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यस, नेक्स्ट कहता है अगर 6.022 into ten raised by 21 molecules of CO2 are removed, तो कितने मॉलिक्यूल्स रिमूव हो गए हैं, तो moles of CO2 removed लिख देते हैं, वो कितने रिमूव हो गए हैं। गिवन पार्टिकल्स हैं 6.022 into ten raise to the power 21 divided by 6.022 into ten raise to the power 23, तो ये कैंसिल हुआ, ये कैंसिल हुआ, 1 अपॉन हंड्रेड विच इज 0.01, इतने मोल्स रिमूव हो गए हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा है calculate the remaining moles of CO2 gas in the container, फिर तो हो गया, इजी है। Moles of CO2 left will be moles of CO2 initially minus moles of CO2 removed, कर लोगे? Yes, so this will be 0.1 minus 0.01। I hope आप ये सॉल्व कर लेंगे। यस, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। मैं हिंट दे देती हूँ, सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, इसलिए हम बिल्कुल डिटेल कैलकुलेशंस नहीं कर पाएंगे, ठीक है। Next is calculate the total number of atoms contained by 0.01 moles of O3 gas. आसान है अब तो, ये तो डिट्टो वही जो आपका ट्राइएटॉमिक गैस वाला क्वेश्चन था ना, वैसा ही क्वेश्चन है। करोगे ये क्वेश्चन खुद से? चलो, this will be your homework, try to do this question. Ditto वही ट्राइएटॉमिक गैस वाला क्वेश्चन है क्योंकि O3 एक ट्राइएटॉमिक गैस, ठीक है। अब बेटा standard temperature and pressure conditions बताई हैं, तो standard temperature and pressure conditions का मतलब होता है कि आप टेम्परेचर ले लो 273 केल्विन और आप प्रेशर ले लो 1 एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो बेटा जब आप टेम्परेचर और प्रेशर फिक्स कर देते हो और ये वाला टेम्परेचर और प्रेशर लेते हो तो गैस की जो वॉल्यूम होती है, volume of gas, 1 mole of gas, कोई भी 1 मोल ऑफ गैस की वॉल्यूम ना 22.4 लीटर्स आती है। इसका मतलब है कि 273 केल्विन टेम्परेचर और 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर के ऊपर आप कोई भी गैस ले लो, चाहे आप NO2 ले लो, चाहे आप CO2 ले लो, चाहे आप, अ, O3 गैस ले लो, कोई भी गैस ले लो, हर गैस का एक मोल की वॉल्यूम 22.4 लीटर्स आएगी, ठीक है। गैस आपकी कोई भी हो सकती है, NO2, O2, CO2, SO2, कोई भी गैस हो, सभी गैसेस की एक मोल गैस की वॉल्यूम 22.4 लीटर्स आती है।
क्यों आती है वो स्टेट्स ऑफ मैटर में पढ़ेंगे। अभी हमें ये समझ आ गया कि एक mole of gas STP conditions पे 22.4 लीटर्स होती है। अगर आपसे कोई वॉल्यूम देके, गैस की वॉल्यूम देके मोल्स पूछेगा तो आप मोल्स कैसे कैलकुलेट करोगे? अब आपके लिए आसान है, रेफरेंस वैल्यू आपकी एक मोल गैस की वॉल्यूम हो जाएगी। तो your moles will be given volume divided by reference value which is 22.4 litres. तो ये बेटा आप मोल्स कैलकुलेट करते हो इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, लेकिन इसके लिए आपके पास एक कंडीशन होती है जो हमेशा अप्लाई होती है, इट इज ओनली एप्लीकेबल, यानी कि गैसेस की टर्म्स में आप सिर्फ और सिर्फ मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं, वॉल्यूम की टर्म में आप मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ गैसेस के, ठीक है। So it is only applicable to gas, ना तो लिक्विड और ना ही सॉलिड, ना ही मास, ना तो आप वॉल्यूम, मतलब जो आपके सॉलिड वाली जो चीजें होती है और जो लिक्विड होते हैं आप उनकी वॉल्यूम को यूज करके मोल्स नहीं कैलकुलेट कर सकते। वॉल्यूम की टर्म्स में मोल्स हम सिर्फ और सिर्फ गैसेस के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं। एंड ये पहली कंडीशन। दूसरी, ये सिर्फ पॉसिबल होता है at STP conditions, that is your 273 kelvin temperature and 1 atmosphere pressure. Volume की टर्म्स में हम मोल्स सिर्फ गैसेस के कैलकुलेट कर सकते हैं, लिक्विड और सॉलिड के नहीं कैलकुलेट कर सकते। ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। परफेक्ट, आई होप यहां तक क्लियर है। तो अभी तक क्योंकि हम बहुत सारा पढ़ चुके हैं तो तुम्हारा हाल ऐसा हो गया होगा, ठीक है, यस। लेकिन जैसे ही ये आया, मीम आया होगा, तुम लोग एकदम जाग गए होगे। I know, मैं तुम सबको जानती हूँ, राइट, यस। तो आई होप अब तुम थोड़ा सा जाग गए हो क्योंकि अब हमें बहुत सारी पढ़ाई करनी है, ठीक है। So buckle up my dear students, perfect, let's start. तो मोलर वॉल्यूम क्या होती है? एक मोल ऑफ गैस की वॉल्यूम जो 22.4 लीटर्स होती है। It is the volume of one mole of the gas at STP conditions, it is 22.4 litres, ठीक है। क्वेश्चन है calculate the mass of CO2 and number of oxygen atoms in 67.2 litres of CO2 at STP। अब तुम हर तरह के क्वेश्चंस कर सकते हो। कैसे? मैम मुझे ना गैस दिया है, एसटीपी कंडीशन दी है, यानी कि मुझे एक चीज पता है कि मोल्स ऑफ CO2 जो हैं वो आ जाएंगे गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4 लीटर। गिवन वॉल्यूम है मैम 67.2 अपॉन 22.4, ठीक है। तो ये हो जाएगा 1 और ये अप्रोक्सीमेटली 3 के आसपास ही होगा आई गेस। तो 3 मोल्स आपके पास CO2 के हैं। आपसे पूछा है that you have to calculate the mass of CO2। अगर बेटा आपके पास में मोल्स ऑफ CO2 3 है, ठीक है, आपको पता है मास की टर्म्स में मोल्स जो होता है वो होता है given mass upon molar mass.
और मैम CO2 का मोलर, अब मोल्स हमें पता है थ्री, गिवन मास हमें कैलकुलेट करना है और मैम हमें पता है कि CO2 का molar mass जो होता है वो कितना होता है, 44 ग्राम्स पर मोल, 12 कार्बन का, ऑक्सीजन 16 इंटू टू, तो ये होता है बेटा 44, ठीक है। तो मास ऑफ CO2 आपके पास आ जाएगा 44 इंटू थ्री ग्राम्स, ठीक है। तो पहला पार्ट हो गया calculate the mass of CO2। हाँ, क्या आप दूसरा पार्ट कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते। नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, ठीक है, ये फर्स्ट पार्ट था। सेकेंड पार्ट, हमें पता है एक मॉलिक्यूल ऑफ CO2 में दो ऑक्सीजन एटम्स होते, तो मैम अगर एक मोल CO2 होगा तो दो मोल ऑक्सीजन एटम्स होंगे, है ना। और हमारे पास कितने मोल्स हैं? थ्री मोल्स हैं, देख रहे हैं हमने सॉल्व किया था, यस। तो मैम अगर थ्री मोल CO2 है तो three into two which is equal to six mole oxygen atom होगा। तो सिक्स मोल है तो six into Avogadro number of oxygen atoms होंगे। आपसे नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स ही पूछा था। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर है, कोई इशू नहीं है, परफेक्ट है, बहुत बढ़िया। लिख लो इसको, फिर आगे बढ़ेंगे बेटा। Next question, find the volume of CO2 at STP conditions. अब आपको CO2 की वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है STP कंडीशंस पे, इफ इट वेज 88 ग्राम्स। बहुत आसान है मैम। अब हमें ना मोल्स कैलकुलेट करने हैं CO2 के इन टर्म्स ऑफ मास, क्योंकि हमें गिवन क्या है, मास है। तो यहाँ आ जाएगा given mass upon molar mass which is 44 grams per mole. Mass बेटा आपको याद होने चाहिए, उसके बिना नहीं हो पाएगा। गिवन मास कितना है, 88 divided by 44 which is equal to 2। तो दो मोल आपके पास CO2 है। STP कंडीशंस पे, एट STP हमें पता है that one mole of any gas, तो वन मोल ऑफ CO2 की वॉल्यूम जो होगी वो 22.4 लीटर्स होती है। तो दो मोल CO2 की वॉल्यूम कितनी हो जाएगी, 2 into twenty two point four which is equal to 44.8 litres. तो 44.8 लीटर्स ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो। Easy, right? Yes, perfect. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपके सामने है। अभी एनटीपी कंडीशंस आए, एसटीपी कंडीशंस आए, स्टेट्स ऑफ मैटर में मैं दोनों का डिफरेंस बताऊंगी। अभी दोनों के लिए ही आप 22.4 लीटर्स ऑफ वॉल्यूम अज्यूम करना, ठीक है। तो एनटीपी लिखा है तो भी आप इसको एसटीपी कंडीशंस पे ही ले लेना, ठीक है। So this is your homework question, आप कर लोगे। मास दिया हुआ है O2 का, तो पहले मोल्स कैलकुलेट करो मास की टर्म्स में और फिर मोल्स को 22.4 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। क्लियर है? Yes, perfect.
कर लेंगे, हिंट दे देती हूँ। Mass of O two given mass two upon thirty two, तो वॉल्यूम ऑफ O two कितना हो जाएगा, moles of O two into twenty two point four litres बच्चा, this will be two upon thirty two into twenty two point four. ठीक है, क्लियर कर लेंगे, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है, अमेजिंग। सॉल्व करना और आंसर निकालना। The volume occupied by 4.4 grams of CO2, बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन अभी किया है, so this will be your homework my dear students, perfect. Next है वेपर डेंसिटी। तो वेपर डेंसिटी बेसिकली होता क्या है बेटा, बहुत ही इजी है, आपको बस एक फॉर्मूला याद रखना है, बहुत डिटेल में जाना नहीं है। जब भी आपको वेपर डेंसिटी दी हो तो हमेशा याद रखना that vapour density into two जो होता है वो आपको molar mass देता है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं। वेपर डेंसिटी इंटू टू हमेशा molar mass के इक्वल होगा। ठीक है, इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। The vapour density of a gas A is four times that of B. ठीक है, तो बोला गया है कि वेपर डेंसिटी ए की फोर टाइम्स है वेपर डेंसिटी ऑफ बी के। If molecular mass of B is M, अगर बी का मॉलिक्यूलर मास एम है then the molecular mass of A is, ठीक है, हमें पता है दैट मॉलिक्यूलर मास जो होगा वो वेपर डेंसिटी इंटू टू के बराबर होता, ठीक है, तो यानी कि मैम यहां से वेपर डेंसिटी किसके बराबर आ जाएगी, मॉलिक्यूलर मास अपॉन टू के। ठीक है, क्लियर है। तो यानी कि ये हो जाएगा बेटा आपका molecular mass of A upon two is equal to four into molecular mass M दिया है बी का, तो, तो molecular mass of B upon two, two से टू जाएगा तो मॉलिक्यूलर मास ऑफ ए जो होगा वो आपका four times of mass molecular mass of B हो जाएगा। So your answer will be four M. ठीक है, yes, so option B is your correct answer. I hope आपको यहाँ तक क्लियर है, परफेक्ट है। इस तरह से सॉल्व करना है, इजी इजी चीज। Next is my dear students mass percentage. Mass percentage कैसे कैलकुलेट करते हैं? किसी भी एक पर्टिकुलर एलिमेंट का अगर आपको मास कैलकुलेट करना है तो mass percentage is actually the mass mass of element divided by total mass of the molecule. मतलब बहुत सिंपल सी चीज है ये, तो मैं अगर नहीं बताती तो मैं तो भी आती होती, ठीक है, क्वेश्चन के थ्रू समझो। कहता what is the mass percent of oxygen in H two S O four. So easy ma'am, अगर हमें मास परसेंटेज कैलकुलेट करना है इसका मतलब है mass of O two, sorry mass of oxygen, क्योंकि सिर्फ ऑक्सीजन पूछा है, तो ये हो जाएगा mass of oxygen upon total mass of, जो भी आपका टोटल मास होगा H two S O four का इंटू हंड्रेड।
तो अब देखो ऑक्सीजन कितने हैं, चार ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का मास होता है 16, तो यानी कि 16 into four divided by H two S O four का टोटल मास ना 98 ग्राम्स पर मोल होता है, जो मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, आप कैलकुलेट करना सीख जाओ तो ये 98 होगा इंटू 100। तो बस इसको सॉल्व करो और आपको मास परसेंटेज मिल जाएगी ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। ऐसे ही आपसे पूछा जा सकता था मास परसेंटेज कैलकुलेट कर दो सल्फर की, मास परसेंटेज कैलकुलेट कर दो हाइड्रोजन की, तो जो भी टोटल मास होता है वो अपॉन टोटल तो 98 ही आएगा इंटू 100, ठीक है, हो जाएगा, परफेक्ट। Let's move forward. अगला question, the mass percentage weight of zinc in the white vitriol, this is approximately equal to. तो बेटा क्या आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो? बिल्कुल मास परसेंटेज जो हमने पहला वाला क्वेश्चन किया एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है, यस। तो इसका आंसर आप खुद कैलकुलेट करेंगे, ये आपका होमवर्क है। अब मैं आपको कॉन्फिडेंस, मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप पीवाईक्यूज कर सकते हो खुद से और करेक्ट आंसर्स निकाल सकते हो, ठीक है, यस। तो क्या करना है, बस इसके अंदर आपको जिंक का मास लिखना है। जिंक सिर्फ एक बार आ रहा है तो मास परसेंटेज कैसे कैलकुलेट हो जाएगा, 65 है मास अपॉन टोटल मास, इस पूरे का, इस पूरे का मास कैलकुलेट करना है बेटा आपको, ठीक है, ठीक है। तो total mass of Z N S O four dot seven H two O into hundred. अब आपके मन में आए कि मैम इसका टोटल मास कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो कैसे हो जाएगा, जिंक फिर सल्फर का फिर चार ऑक्सीजन का प्लस सेवन इंटू एटीन होता है molar mass वाटर का, तो उस तरीके से, ठीक है। मैं फिर भी लिख देती हूँ बेटा, molar mass will be equal to, this will be equal to mass of zinc plus molar mass of sulphur plus four into molar mass of oxygen plus seven into eighteen. क्यों एटीन क्या होता है, molar mass of water. I hope आपको यहां तक क्लियर है, परफेक्ट, वेरी गुड बच्चे। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे बेटा एक नया topic which is your empirical formula, ठीक है। तो मैम ये एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या है और इससे रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, तो मैं एक बहुत सिंपल सी बात बताती हूँ बेटा। मान लो मैंने आपको एक फॉर्मूला दिया, let's talk about, let's say ma'am ने बात की C six H twelve O six की, ठीक है। तो हमें पता है कि ये ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, ठीक है। ये जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है बेटा, अगर मैं इसमें से, अगर मैं इसमें से जो कॉमन टर्म है वो बाहर ले लूं, ठीक है, let's say यहाँ पे जो कॉमन टर्म दिखाई दे रही है वो मुझे सिक्स है, ठीक है। तो अगर हम सिक्स बाहर ले लें तो this would be C H two O, yes. तो बेटा जो ये वाला पार्ट है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये वाला पार्ट जो है, यानी कि आपके जो भी मॉलिक्यूल है उसके सारे एटम्स का सिंपलेस्ट रेशियो जो होता है वो आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है, ठीक है।
अब मैम एम्पेरिकल फॉर्मूला और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में फिर रिलेशन क्या होता है? तो बेटा आपको एक चीज तो समझ आई रही है कि ये था मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, एक्चुअल में कितने नंबर ऑफ एटम्स इन्वॉल्व हैं वो आपको बताता है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, और उन्हीं एटम्स का सिंपलेस्ट रेशियो जो होता है वो आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है। तो रिलेशन क्या होगा? रिलेशन होगा दैट, इसको मैं ऐसे बोल सकती हूँ ना, दिस इज सिक्स, ब्लैक से लिखते हैं, दिस इज सिक्स यहाँ पे, ठीक है, सिक्स, एंड यहाँ पे आ जाएगा C H two O, right, yes. तो बेटा यहाँ से हम कह सकते हैं, हम फॉर्मूला फाइंड आउट कर सकते हैं as molecular formula, molecular formula is equal to, let's say यहाँ पे सिक्स वैल्यू है, अलग-अलग मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज में जो कॉमन टर्म आएगा वो अलग-अलग आएगा, तो लेट्स कॉल इट एन, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा एन, एंड फिर यहाँ पे आ जाएगा आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला, ठीक है। यानी कि जब आप एम्पेरिकल फॉर्मूला को, जब आप एम्पेरिकल फॉर्मूला को एन से मल्टीप्लाई कर दो, जहां पे एन वो है जो कॉमन टर्म है, उससे मल्टीप्लाई कर दो तो आपको एक मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मिल जाता है, ठीक है, यस। सेम इसी तरह से अब अगर आप मोलर मासेस की बात करोगे एम्पेरिकल फॉर्मूला और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला के, तो बेटा यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं इसका molar mass जो होता है वो 180 ग्राम्स पर मोल होता है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे एम्पेरिकल फॉर्मूला का मास कैलकुलेट करेंगे तो 12 प्लस 16, 12 प्लस 16 प्लस 2, यानी कि ये हो गया 0 और ये 30, राइट, यस। तो मैम यहाँ पे इसका molar mass आ गया 30, राइट, यस। तो 180 को अगर आप 6 से डिवाइड करते हो तो एक्चुअल में आपको 30 मिलता है, यस। यानी कि यहां से हमें एक और नई चीज पता चली, वो क्या है कि भाई अगर आपके पास में molar mass है किसका, मैं यहाँ पे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला को एम एफ लिख रही हूं, उसको बेटा अगर आप एन से डिवाइड कर देते हो, जो भी कॉमन टर्म थी उससे डिवाइड कर देते हो, तो आपको एम्पेरिकल मास मिल जाता है, एम्पेरिकल मास मिल जाता है, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पे अगर आप molar mass लिख रहे हो तो ये एम्पेरिकल मास का भी molar mass ही होना चाहिए, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो यहाँ से दो चीजें समझ आ गई कि एम्पेरिकल फॉर्मूला मॉलिक्यूलर फॉर्मूला से कैसे निकल सकता है और एन क्या है यहाँ पे, और अगर हमें मासेस दिए हुए हैं तो भी हम एन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपके लिए ये, ये जो दो फैक्टर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन फैक्टर्स को हम बार-बार यूज करेंगे जब हमारे से एम्पेरिकल फॉर्मूला के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब यार दिमाग में हमारे सिंपल सी चीज आनी चाहिए कि एम्पेरिकल फॉर्मूला कैसे डिराइव किया जाएगा, तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगी, एक क्वेश्चन के थ्रू समझाऊंगी, तो सारी चीजें बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगी।
सो टॉपिक में सबसे पहले एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या है? It provides the simplest whole number ratio of different atoms in a molecule. ठीक है, एक मॉलिक्यूल के अंदर डिफरेंट एटम्स का simplest whole number ratio empirical formula होता है। Different molecules can have same empirical formula. अब डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स का सेम एम्पेरिकल फॉर्मूला हो सकता है, ठीक है, यस, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। Now let's move forward, now let's talk about molecular formula. Molecular formula actual में कितने मॉलिक्यूल्स, कितने एटम्स इन्वॉल्व हैं वो आपको पूरा का पूरा नंबर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास डेफिनेशन आ चुकी है। It represents the actual number of atoms of different elements in a molecule, ठीक है। Different molecules can have same molecular form, uh, एक second, different molecules can have same molecular formula, different molecules cannot have same molecular formula, ठीक है। कोई भी दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स हैं तो उनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम नहीं हो सकता है। बट हाँ, ये मैं मानती हूँ कि जब आप उस, अ, जब आप उनकी आइसोमर्स की बात करते हैं तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो सकते हैं, ठीक है। आइसोमर्स के केस में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो सकते हैं, बट वो ऑर्गेनिक की बात है, so let's leave it there. Let's move forward. हमें तो न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करने हैं भाई, कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं हमें तो वो समझना है, ठीक है। मैं तुम्हें क्वेश्चन के थ्रू समझाऊँगी और फिर तुम इनको स्टेप्स बाय स्टेप लिख सकते हो। तो let's start with this question कि कैसे एम्पेरिकल फॉर्मूलाज के क्वेश्चंस को करना है। हमेशा इसी टाइप के क्वेश्चंस आएँगे, मैं तुम्हें दो तीन अभी एग्जांपल्स भी दूँगी तो तुम्हें क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन कहता है that you have a compound which contains 4.07% of hydrogen. तो जो जो चीजें लिखी है ना पहले तो वो लिख लेते हैं। तो मैम हमारे पास हाइड्रोजन है, ठीक है, उसके बाद में हमें बताया हुआ है कि कार्बन है, और कार्बन के बाद हमें बताया हुआ है कि क्लोरीन है, ठीक है। ये तीन एलिमेंट्स हैं, ये आपको बताया हुआ है। परसेंटेजेस बताए हुए हैं कि कंपाउंड कार्बन का 4.07% है, कार्बन आपका 24.27% है, और क्लोरीन जो है बेटा वो आपका 71.66% है। तो इस तरीके से आप सबसे पहले एलिमेंट्स को लिखो। क्वेश्चन के अंदर जैसे आपको मास परसेंट दिया है तो उनके मास परसेंट लिख लो, ठीक है। अब इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे टैकल करना है, हमेशा आपको मास परसेंटेज ही दिया होगा। जब मास परसेंटेज दिया होता है तो हम क्या करते हैं, let us suppose total mass is 100 grams, total mass of compound और मॉलिक्यूल लिख लो, एक ही बात है, इज 100 ग्राम्स। अब अगर कंपाउंड का मास 100 ग्राम्स है तो 4.07% ऑफ 100 ग्राम्स कितना होता है, मैं तुम्हें लिख के दिखा देती हूँ। 4.07 अपॉन 100 ऑफ 100 will be 4.07 ग्राम्स, ये बात मानते हो? हाँ, सेम इसी तरह से बाकी की परसेंटेजेस भी आ जाएंगी, है ना। तो हमने 100 ग्राम्स लिया ही इसलिए ताकि हमारी कैलकुलेशन आसान हो सके। ठीक है मैम, ये समझ आ गया कि तो फिर जो मास आ जाएगा हर एक एलिमेंट का, ये आ जाएगा 4.07 ग्राम्स, ये आ जाएगा 24.27 ग्राम्स और ये आ जाएगा 71.66 ग्राम्स। ठीक है, अगर आप कभी भी कोई भी मॉलिक्यूल को देखते हो, आपको उसके अंदर दिखता क्या है? मैम हमें एक सिंपल सी चीज पता चलती है कि एटम्स, मॉलिक्यूल्स में जो एटम्स होते हैं वो कितने कितने हैं, और जितने मॉलिक्यूल्स होते हैं अगर हमने उसी मॉलिक्यूल को एक मोल ले लिया तो वो उतने ही एटम्स हो जाएंगे। जैसे कि example, let us say I have NO2, NO2, अगर आपके पास में एक मोल NO2 है तो एक मोल NO2 के अंदर आपके पास नाइट्रोजन का एक मोल है और ऑक्सीजन के दो मोल हैं। मतलब कि ये जो मॉलिक्यूल के अंदर नंबर ऑफ एटम्स होते हैं वो एक्चुअली हमें मोल्स ऑफ ईच एटम बता रहे होते हैं। ये तो क्लियर हो रहा है? यस मैम। तो यानी कि बेटा ये जो आपको गिवन मास है आप इससे मोल्स कैलकुलेट कर सकते हो कि नहीं? यस। और ये हमेशा स्टेप फॉलो करना है। तो स्टेप वन आपका हमेशा यही होगा कि मास परसेंटेज लिख लो। स्टेप टू हमेशा यही होगा कि टोटल मास हंड्रेड कंसिडर करके हर एक का इंडिविजुअल मास निकाल लो। स्टेप थ्री हमेशा होगा कि आपको मोल्स कैलकुलेट करने हैं। ठीक है, तो चलो मोल्स कैलकुलेट करते हैं। और अभी तक तो हमें मोल्स कैलकुलेट करना अच्छे से आ गया है। जो भी गिवन मास है उसको molar mass से डिवाइड कर दो। हाइड्रोजन का molar mass होता है वन ग्राम पर मोल, ठीक है। सिमिलरली कार्बन का molar mass होता है ट्वेल्व ग्राम्स पर मोल, ठीक है। और बेटा आपका क्लोरीन का molar mass होता है थर्टी, क्लोरीन का molar mass मैंने यही लिख दिया, वाओ, ये होगा 71.66 डिवाइडेड बाय 35.5, ठीक है। यस, ये होता है क्लोरीन का molar mass. अब आपको मोल्स कैलकुलेट करने हैं, तो अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन करूं तो ये अप्रोक्सीमेटली फोर आ रहा है। इसको अगर मैं अप्रोक्सीमेट डिवाइड करूं तो ट्वेल्व, वन और टू ये अप्रोक्सीमेटली टू के आसपास आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं देखूं तो ये अप्रोक्सीमेटली टू के आसपास आ रहा है, हाँ यस। तो बेटा यहाँ पे आपके पास में ये रेशियो आ गया, लेकिन ये सिंपलेस्ट नहीं है। तो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो निकालने के लिए हम देख सकते हैं कि हम इसको इन सभी को टू से डिवाइड कर सकते हैं, तो ये two ratio one ratio one आ गया, ठीक है। यहां से, यहां से बच्चे आपको आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला मिल गया है, विच इज व्हाट, कार्बन एक है, क्लोरीन एक है और हाइड्रोजन दो है। तो ma'am H two carbon C L, ये है बेटा आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला। अगर क्वेश्चन आता सिर्फ एम्पेरिकल फॉर्मूला का तो बस इतना ही करना था, ठीक है।
लेकिन क्वेश्चन हमें इसके आगे थोड़ी सी और भी कोई बात पूछ रहा है। Find out the empirical formula and the molecular formula of the compound. अभी आपको कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी निकालना है, ठीक है। तो यहाँ तक तो समझ आया। स्टेप वन हमेशा मास परसेंटेज, टोटल मास हंड्रेड लो, फिर मास कैलकुलेट कर लो, मोल्स कैलकुलेट कर लो, सिंपलेस्ट रेशियो निकाल लो और वो आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। यस, अब यहाँ से इरेज करो इस पार्ट को। मैं ये क्वेश्चन इतना डिटेल में इसीलिए कर रही हूँ ताकि तुम्हें हर चीज समझ आ जाए, ठीक है। आगे के क्वेश्चंस हम फटाफट करेंगे। ओके, तो यहाँ तक तो मैम समझ आ गया। अगर आपको एम्पेरिकल फॉर्मूला पता है तो क्या आप एम्पेरिकल मास निकाल सकते हो? बिल्कुल मैम। एम्पेरिकल मास जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा? देखो thirty five point five plus twelve plus two, है ना। यस, तो thirty five point five plus twelve plus two, ये बात समझ आ रही है? यस, अब इनको ऐड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा आपके पास में five six seven eight nine, तो नाइन यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट फाइव और ये थ्री और वन फोर, तो forty nine point five grams जो है वो आपका एम्पेरिकल मास आ रहा है। अभी मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले अभी मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले एक रिलेशन बताया था कि n की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। अगर तुम्हें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला चाहिए तो तुम्हें एक बात तो समझ आ रही है ना मैम, मुझे पता है कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो होता है वो n इंटू एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है। अब मेरे पास एम्पेरिकल फॉर्मूला तो है, ठीक है, लेकिन मेरे पास ना n की वैल्यू नहीं है। तो n की वैल्यू निकालने के लिए मुझे एक और रिलेशन याद है, और वो रिलेशन क्या था कि जो मेरा molar mass है वो n इंटू एम्पेरिकल मास के बराबर होता है, ठीक है, एम्पेरिकल मास के बराबर होता है। ये सबको याद है? तो बेटा यहाँ पे आपके पास में दोनों चीजें हैं, आपके पास में molar mass है, क्वेश्चन में दिया हुआ है molar mass, molecular mass, और एम्पेरिकल मास आपने अभी कैलकुलेट किया, तो आप यहाँ से n की वैल्यू निकाल सकते हो और फिर उसमें पुट कर दो, इजी है ना। यस, तो मैम n की वैल्यू हो जाएगी molecular mass upon empirical mass. Molecular mass दिया हुआ है 99 divided by divided by empirical mass कितना है 49.5, तो यहाँ पे आ जाएगा 49.5 जो बेटा आपके 2 के बराबर होगा। तो मैम n की वैल्यू ना 2 आ गई। अगर n की वैल्यू 2 आ गई तो क्या अब आप मुझे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बता सकते हैं? यस, 2 इंटू एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या है, H two C C L, तो H two C C L which will be equal to H four C two C L two. तो ये आपका एक्चुअल मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। यस, तो हमेशा हमेशा आपको परसेंटेज दी होगी, परसेंटेज से पहले टोटल मास 100 कंसिडर करके मास निकालो, मास से मोल्स निकालो, सिंपलेस्ट रेशियो निकालो और आपके पास में आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला आ जाएगा।
अगर आपको molar mass दिया है तो आप molar mass को एम्पेरिकल मास से डिवाइड करके एन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी निकाल सकते हो, ठीक है। It was a very important question, बहुत डिटेल में बताया है। अब अगला क्वेश्चन आपका होमवर्क होगा, ठीक है। Let's move forward. सो ये मैंने स्टेप्स भी लिख दिए हैं, जस्ट इन केस आपको स्टेप्स मैम वाले तरीके से नहीं समझ आ रहे तो ये रहे यहाँ लिखे हुए हैं। You have to calculate the mass percentage, then mole percentage, then molar ratio निकाल लो, and then simplify to the nearest integer to get the empirical formula. Empirical formula से आप मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैलकुलेट कर सकते हैं। लिखना चाहते हैं लिख लो, वरना मैं आपको सब स्टेप्स बता चुकी हूँ, डोंट वरी, ठीक है। चलो, तो अब जब मैं एक क्वेश्चन करा चुकी हूँ और एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है तो मैम चाहेगी कि ये आप खुद करें, ठीक है। तो ये मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ। This is your homework question my dear students. Again मैंने आपको जैसे बताया, आई विल रिपीट अगेन, सारे के सारे होमवर्क क्वेश्चंस के आंसर्स इन्हीं नोट्स के अंदर आपको मिल जाएँगे। मैं इन्हीं क्वेश्चंस के आंसर्स नीचे लिख दूँगी। आप पीडब्ल्यू की ऐप पर जाकर नोट्स के सेक्शन में जाकर आप ये नोट्स ले सकते हैं और अपने आंसर्स चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about the one more question, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको कराती हूँ एंड uh, फिर इसके आगे अगर कोई क्वेश्चन होगा तो वो आप करेंगे, ठीक है। It is a good question, तो पॉज करो वीडियो को और खुद ट्राई करो इस क्वेश्चन को, ठीक है। क्या करना है, पॉज करना है वीडियो को और खुद ट्राई करना है पहले, फिर मैम का सोल्यूशन देखना है। अब मैं कर रही हूँ तो तुम देख लो। एक सेकेंड, अगर अगला पीवाईक्यू है तो वो मैं करा दूँगी। ऐसे करते हैं, ये आपको होमवर्क देते हैं, ठीक है, ये आपको होमवर्क देते हैं, और जो ये वाला क्वेश्चन है क्योंकि ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो ये मैं कराती हूँ, ठीक है। यस, चलो इस क्वेश्चन को देख लो, पर पहले तो खुद ही ट्राई कर लो, अब मैं कराती हूँ, ठीक है। चलो, तो क्वेश्चन क्या कहता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो भाई अच्छे से क्लियर होना चाहिए। So what the question is saying is, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो 78% बाय वेट कार्बन कंटेन करता है और आपके पास में रिमेनिंग जो है वो हाइड्रोजन है, यानी कि आपके पास यहाँ कार्बन होगा और यहाँ कहीं हाइड्रोजन होगा। यस, यहाँ पे मैम ये हमें 78% दिया हुआ है और ये हमें कितना दिया हुआ है हाइड्रोजन बाकी का, तो यानी कि 22%, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप क्या होता था मैम, हम टोटल मास को 100 ग्राम्स कंसिडर कर लेते थे, तो ये हो जाएगा total mass which is equal to 100 grams. अब बेटा अगर टोटल मास 100 ग्राम्स है, मास आ जाएगा, क्या बड़ी बात है, है ना। तो यहाँ पे आपका मास जो है वो आ जाएगा 78 ग्राम्स और ये आ जाएगा आपका 22 ग्राम्स। नेक्स्ट स्टेप क्या होता था, मोल्स कैलकुलेट। तो मैम यानी कि मोल्स निकालने के लिए 78 बाई 12 हो जाएगा और 22 बाई 1 हो जाएगा, ये अप्रोक्सीमेटली 6.5 आ जाएगा और ये 22 आ जाएगा, ठीक है। अब जब इस तरीके से आ जाता है तो अभी तक ना सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो नहीं आया है, तो जब सिंपलेस्ट नहीं आया है तो ऐसे केस में क्या करते हैं, बस क्या करो, जो छोटा नंबर है उससे डिवाइड कर दो, ठीक है।
दोनों को सेम जो छोटा नंबर होता है उससे डिवाइड कर दो। तो इसको भी 6.5 से करो और इसको भी 6.5 से करो, तो अगर देखोगे तो ये 1 आएगा और ये 3.3 के आसपास आएगा, ठीक है। यस, अब बेटा यहाँ पे आपको थोड़ा सा, क्योंकि अब सिचुएशन में हो और एकदम एग्जैक्ट आंसर्स आ नहीं रहे हैं, तो you have to use your brains and आपको ये सोचना है कि मैम एक कार्बन है और मैम हाइड्रोजन जो है वो 3.3 दिखा रहा है, तो बेटा राउंड ऑफ करना पड़ेगा, यहाँ पे अप्रोक्सीमेट आंसर निकालना पड़ेगा और 3.3 को अप्रोक्सीमेटली 3 लेना पड़ेगा। I can't do anything in this, ये चार ऑप्शन है, इन चार ऑप्शंस में से चूज करना ही है। तो मैम राउंड ऑफ करके 3 लेके सी एच थ्री जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, right. Yes, so option B जो है that will be your correct answer, ठीक है। यस, तो I hope मैंने आपको हर एक चीज समझा दिया। देखो हमने एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया और एकदम ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। Okay, so you have to do it very easily, बहुत आसानी से हो जाता है। परफेक्ट, यस, चलो लिख लो इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। Okay, and with this we have completed our कौन सा थर्ड टॉपिक, ठीक है। अब हम फोर्थ टॉपिक पे पहुंचेंगे, ठीक है। सो कंग्रेचुलेशंस, आपने तीन topics that is mole concept जो मेजर पार्ट था ना वो बड़े अच्छे से कर लिया, ठीक है। अब तो बाकी के तीन टॉपिक्स रह गए हैं, वो तो हम बहुत फटाफट कर लेंगे। ओके बच्चे, so now let's move to the main screen which is our all topics, ठीक है। यस, तो मैम mole concept डन है, तीन टॉपिक्स डन है। Let's go to the fourth topic. Fourth topic हमारा है stoichiometry, ठीक है। stoichiometry से रिलेटेड क्वेश्चंस है, चुटकी में हो जाएंगे, मैं बता रही हूँ। अब तो तुम्हें पूरा mole concept समझ आ गया है, तो कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बात रही नहीं, ठीक है। यस, सो बेटा now let's start our discussion. Okay, qualitative, जब आप क्वांटिटेटिव स्टडी करते हो बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शंस की तो उसे stoichiometry कहते हैं। ओके, यस, कोई दिक्कत नहीं है। stoichiometry में कुछ नहीं होता, उसके अंदर बेसिकली आपको क्या बताया जाता है वो मैं आपको समझा देती हूँ। मान लो आपके पास में two A plus B gives you C plus three D, इस तरीके से कोई रिएक्शन है। तो बेटा इस तरह की रिएक्शन को रीड कैसे करते हैं वो आपको पता होना चाहिए। अब आपको मोल्स कैलकुलेट करने आते हैं, चाहे नंबर ऑफ पार्टिकल्स की फॉर्म में हो, चाहे मास की फॉर्म में हो, चाहे वॉल्यूम ऑफ गैसेस की फॉर्म में हो, ठीक है, हम निकाल सकते हैं। तो आप बस इसको स्टडी करो। अब क्या होगा मैम, हम कह सकते हैं बेटा इस रिएक्शन को देख के कि दो मोल आपके पास ए के हैं, टू मोल्स ऑफ ए, ठीक है, रिएक्ट करता है with one mole of B, with one mole of B, ठीक है। और ये हमें देता क्या है, one mole of C, one mole of C and three moles of D, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये समझ आना चाहिए कि एक केमिकल रिएक्शन अगर आपको बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन दी है तो आप उसको रीड कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे दो मोल ए के जब एक मोल बी के साथ रिएक्ट करता है तो हमें एक मोल सी और तीन मोल डी मिलते हैं, ठीक है। यस, अगर आपको मोल्स पता है तो आप उसको मास में भी कन्वर्ट कर सकते हो, आप उसको वॉल्यूम में भी कन्वर्ट कर सकते हो, आप उसको नंबर ऑफ पार्टिकल्स में भी कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, बहुत बढ़िया। सिमिलरली, सिमिलरली मैम अब हमें ये चीज तो क्लियर हो चुकी है। अब बेटा आपके मन में एक सवाल आएगा, क्योंकि ये बार बार पूछा जाता है, जैसे यहाँ पे टू है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो हम उसको वन कंसिडर कर लेंगे, यहाँ भी कुछ नहीं है तो वन कंसिडर कर लेंगे, ये थ्री है। बेटा इनको कहा जाता है स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स। ये होते हैं स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स जो एक्चुअली आपको मोल्स की इंफॉर्मेशन देते हैं, राइट? यस, परफेक्ट। चलो अब हम इसको थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ेंगे और क्वेश्चंस के थ्रू समझेंगे। So here is something for you, here is something for you. Stoichiometry frustrating chemistry students since 1792। सोचो सिंस 1792, सर पकड़ के बैठ गए होगे तुम लोग। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी बहुत सर पकड़ने की लिए टॉपिक्स आने वाले हैं, ठीक है। यस, चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड। अगला टॉपिक, मतलब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे हम इस चीज को। तो क्वेश्चन कहता है that the stoichiometry of the reaction 2H2 gas plus O2 gives you 2H2O। Water जो है वो लीटर के अंदर है आपके पास में, लिक्विड स्टेट में है, शोज अस दैट, ठीक है। तो अब आपको इसको पढ़ के देखना है कि ये आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो बहुत आसान है, अब तो तुम चुटकी में कर लोगे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो पहले ये देख लेते हैं कि ऑप्शंस हमें क्या-क्या बता रहे हैं। ऑप्शंस कहते हैं that 2 grams of hydrogen H2 reacts with 1 gram of O2, ठीक है, मास की टर्म्स में है, वॉल्यूम की टर्म्स में है और मोल्स की टर्म्स में है, ठीक है। हमें जो सबसे पहले आता है हम वो वाली चीज लिख लेते हैं, ठीक है। मैम इस रिएक्शन से देख के मैं ये बोल सकती हूँ कि मेरे पास 2 मोल H2 है, ठीक है, और मेरे पास 1 मोल ऑक्सीजन है। क्या है बेटा, 1 मोल O2 है, ठीक है, और आपके पास में यहाँ पे 2 मोल वाटर है, ठीक है, 2 मोल H2O है। ये तो बात समझ आ रही है, ये हमने मोल्स की टर्म में लिख लिया जो हमें समझ आ रहा था। अब बेटा अगर आप इसी को मास की टर्म्स में लिखो तो आप क्या कह सकते हो, आप कह सकते हो मैम 2 मोल्स ऑफ H2, एक मोल ऑफ H2 का मास कितना होगा बेटा, 2 ग्राम्स, है ना, क्योंकि मॉलिक्यूल है तो एक मोल H2 का मास होता है 2 ग्राम्स, तो 2 मोल H2 का कितना मास होगा, 4 ग्राम्स। आई होप समझ आ रहा है। तो मैम 4 ग्राम्स H2 रिएक्ट करती है एक मोल ऑफ O2 के साथ। एक मोल ऑफ O2 का मास कितना होगा, molar mass कितना हो जाएगा, 16 प्लस 16 दैट इज 32 ग्राम्स। तो मैम 32 ग्राम्स ऑफ O2 के साथ रिएक्ट करती है और कितने ग्राम्स आपको वाटर मिलते हैं, 2 मोल्स। एक मोल ऑफ वाटर का मास होता है 18 ग्राम्स, तो 2 मोल्स का हो जाएगा 18 into 2 which is 36 grams of water, ठीक है।
समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? तो ये आ गया बेटा मास की टर्म्स में, ठीक है। अब मैं आपको एक और यहाँ पे चीज बता सकती हूँ, क्योंकि ये और ये गैस है, ठीक है, और अगर हम एसटीपी कंडीशंस अज्यूम कर लें कि भैया एसटीपी कंडीशंस हैं, तो बेटा एसटीपी कंडीशंस पे हम ये भी कह सकते थे कि two into twenty two point four litres, क्योंकि एक मोल ऑफ गैस जो होती है वो कोई भी गैस हो चाहे उसकी वॉल्यूम 22.4 लीटर्स होती है, तो हम वो बोल सकते थे अगर एसटीपी कंडीशंस दिया होता तो, लेकिन एसटीपी कंडीशंस नहीं दिया तो वील लीव इट, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन हमने अभी तक निकाली है। अब हम पढ़ते हैं ऑप्शंस। पहला कहता 2 ग्राम H2 के 1 ग्राम ऑक्सीजन के साथ। अब देखो अगर 4 ग्राम H2 32 ग्राम O2 के साथ रिएक्ट कर रही है तो बेटा मुझे एक बात बताओ, 2 ग्राम H2 कितनी ग्राम O2 के साथ रिएक्ट करेगी? इसको भी 2 से डिवाइड कर दो, 16 ग्राम O2 के साथ रिएक्ट करेगी और आपको 18 ग्राम वाटर देगी। इस तरीके से आपको यूनिटरी मेथड यूज करना आना चाहिए, ठीक है। तो 2 ग्राम 1 ग्राम ऑक्सीजन के साथ नहीं, 16 ग्राम ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करती है, यानी कि ये गलत है, ठीक है। Let's talk about the other option. 2 litre H2 reacts with 1 litre O2 to make 2 litre water. अब वॉल्यूम की टर्म्स में बात की गई है, ठीक है। अब वॉल्यूम की टर्म्स में अगर बात की गई है तो हमेशा याद रखना कि आप वॉल्यूम सिर्फ गैसेस की ही कंसिडर कर सकते हैं। अब एसटीपी कंडीशंस नहीं दी हैं तो हम सीधे मोल्स को देख के कह सकते हैं, हम सीधे मोल्स को देख के कह सकते हैं बेटा, या फिर आप ऐसे करो, मैं यहाँ, यहाँ पे हमारे पास जगह थी तो मैं इसी पॉइंट पे आपको समझाती हूँ। मान लो अगर आपके पास में टू ए गैस होता और वन बी गैस होता जो आपको थ्री सी गैस दे रहा होता, तो बेटा हम यहाँ पे क्या कह सकते थे, यूनिटरी जो हमने अभी तक पढ़ी है उस हिसाब से ये पूरी reaction at same temperature and pressure पे हो रही होगी। कोई भी रिएक्शन एक पर्टिकुलर कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे होती है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा आप इसकी stoichiometry को देख के ये भी कह सकते हैं कि 2 litre A gas 1 litre B gas के साथ रिएक्ट करके 3 लीटर सी गैस देती है, ठीक है। अगर आपको constant STP constant temperature and pressure की जगह पे ऐसे बोल दिया जाए कि एसटीपी कंडीशंस है जो मैंने आपको बताया था, तो आप ऐसे भी कह सकते थे कि two into twenty two point four litre A gas मुझे 22.4 लीटर बी गैस देती है और 3 into twenty two point four litre सी गैस यहाँ पे ये आपस में रिएक्ट करके मुझे देती है, ठीक है, यस। तो मतलब कि जब गैसेस की बात आती है तो गैसेस के टाइम पे हम ये जो स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स होते हैं, ये जो आपके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स होते हैं, आप इनको वॉल्यूम की तरह भी यूज कर सकते हो, लेकिन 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 only for gases, only for gases. I hope आपको समझ आ रहा है। यहां से आपका एवोगैड्रो लॉ जो हमने पढ़ा था ना, वो जस्टिफाई हो रहा है, क्योंकि बेटा आपको पता है जितने मोल्स ऑफ गैस होते हैं, जो आपके गैसेस का रेशियो होगा वही आपके गैसेस के वॉल्यूम का रेशियो होगा, क्योंकि एसटीपी कंडीशंस पे या सेम टेम्परेचर और प्रेशर कंडीशन पे इक्वल मोल्स ऑफ गैसेस जो होती हैं वो इक्वल वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है, ठीक है। तो आप इसको इस तरीके से भी स्टडी कर सकते हो। अगर हम इसी को इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अप्लाई करें, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अप्लाई करें तो हमें पता है कि मैम H2 gas है और O2 gas है, ठीक है। तो बिल्कुल हम इनके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट के हिसाब से कह सकते हैं कि 2 litre H2 gas reacts with 1 litre O2 gas. लेकिन बच्चे जो कैच यहाँ पे है वो ये है कि यहाँ पे ये वाटर जो है वो गैस में नहीं है, वाटर आपका लिक्विड स्टेट में है, और क्योंकि वो लिक्विड स्टेट में है तो यहाँ पे हम ये नहीं कह सकते कि ये 2 लीटर वाटर दिखता है। अगर यहाँ पे गैस होता तो हम वो कह सकते थे। यानी कि जो थर्ड सेकंड स्टेटमेंट है इसमें ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो सही है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि वाटर आपका लिक्विड स्टेट में है, गैसियस स्टेट में नहीं है, ठीक है, यस। तो इसीलिए आपका ऑप्शन बी भी गलत हो गया। Let's talk about the C option. 2 moles of H2 reacts with 1 mole of O2 to make 2 moles of water. 2 mole H2 1 mole O2 के साथ रिएक्ट करके 2 मोल वाटर देते हैं और वो बिल्कुल सही है, ठीक है। सो यस, ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। I hope आपको यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई हैं। यस, परफेक्ट। I think अगर हमें जगह मिलती है तो I just show you something else as well, just a second, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया है, ये मैंने आपको बता दिया है, ये क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा लिया है। अब यहाँ पे बेटा, अब यहाँ पे बेटा मैं आपको जो एवोगैड्रो लॉ वाली बात थी वो बताना चाहूंगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती कोई भी कंफ्यूज्ड हो। अब मेरी बात सुनना, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर आपके पास में 2 मोल ए के हैं, 1 मोल बी का है, ये भी गैस है बेटा और ये भी गैस है, और ये आपको 3 सी गैस दे रहा है, तो ये पूरी रिएक्शन जब कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे होती है, जब कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे होती है तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि मैम ये मान लो आपके पास में आ गया है टू मोल्स, ये आ जाएगा वन मोल और ये आ जाएगा थ्री मोल्स, ठीक है। यस मैम, यहाँ तक तो किसी को कोई डाउट नहीं है। अब ध्यान से सुनो, अगर ये दो मोल है, ये एक मोल है और ये तीन मोल है, तो क्या आप मेरे को ये बता सकते हो कि कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर की जगह पे अगर ये एसटीपी कंडीशंस होती तो मैम हम ये कह सकते थे ना कि एक मोल ऑफ कोई भी गैस अगर 22.4 लीटर्स ऑफ वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है तो इसकी वॉल्यूम 2 इंटू 22.4 लीटर्स होगी, इसकी 22.4 लीटर्स होगी और इसकी 3 इंटू 22.4 लीटर्स वॉल्यूम होगी। हाँ यस, तो यहाँ पे अगर बेटा आप ये कैंसिल कर दो तो जो रेशियो आ रहा है वो two ratio one ratio three आ रहा है। यस, जो आपके मोल्स का रेशियो है टू रेशियो वन रेशियो थ्री, वही आपके वॉल्यूम का भी रेशियो आ रहा है, वॉल्यूम रेशियो, ठीक है, और ये आपका मोल रेशियो था। तो यानी कि बेटा जब आपका गैसेस सेम टेम्परेचर और सेम प्रेशर पे होती हैं तो जो उनका मोलर रेशियो होता है वही उनका वॉल्यूम का भी रेशियो होता है, जो उनका मोलर रेशियो होता है वही उनका वॉल्यूम का भी रेशियो होता है, ठीक है। यस, तो अगर आपको मोल्स पता है तो आपको वॉल्यूम भी पता है उनकी। ओके यस, चलो आई होप अब क्लियर हो गया होगा। नाउ जब आपको बेटा when information of only one reactant is given, उसकी भी बात करेंगे धीरे धीरे। तो अब आपके सामने इस तरीके से क्वेश्चंस आएँगे, कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है मैम आपको करा रही हैं बहुत अच्छे से। अब आप कॉन्सेप्ट समझ चुके हो तो आप खुद से फटाफट इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। लेट्स ट्राई द क्वेश्चन. कहता है that you have two sodium plus half O two, ठीक है, गैस जो आपको देती है N A two O solid. सबसे पहले हमेशा रिएक्शन के अंदर देखना बैलेंस्ड है या नहीं, ठीक है। क्या ये बैलेंस्ड है? दो सोडियम, दो सोडियम, एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन, बिल्कुल बैलेंस्ड है। अब इंफॉर्मेशन क्या दी है, calculate the volume of O two required. आपको O2 की वॉल्यूम बतानी है, ठीक है, एट एसटीपी कंडीशंस। तो एसटीपी कंडीशंस दी हैं, बढ़िया। For the oxidation of 23 grams of sodium to Na2O, यानी कि बेटा इनिशियली आपके पास ये जो है ये 23 ग्राम्स है और आपको ये बताना है कि 23 ग्राम्स के साथ कितनी वॉल्यूम आपके O2 की रिएक्ट की है। तो मुझे एक चीज तो stoichiometry से सिंपल साफ दिखाई दे रही है कि अगर मैं इधर लिखूं तो मैं कह सकती हूं कि दो मोल सोडियम जो है वो रिएक्ट करते हैं हाफ मोल O2 के साथ, ठीक है। यस, ये बात समझ आ रही है आपको? यस। तो क्या हम यहाँ से बेटा मोल्स ऑफ Na निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं मैम, मास दिया हुआ है, इसको molar mass से डिवाइड कर दो जो 23 ही होता है, तो मोल्स जो है वो सोडियम के आ गया 1। अब देखो, अगर दो mole sodium half mole O2 के साथ रिएक्ट करता है तो एक मोल सोडियम कितने मोल्स ऑफ O2 के साथ रिएक्ट करेगा? stoichiometry, अगर दो मोल इसके साथ रिएक्ट कर रहा है तो half one upon two upon two यानी कि one upon four moles of O two के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। यस, तो आपके पास में एक ही मोल है और ये one by four mole of O two के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। यानी कि मैम हमारे पास में मोल्स ऑफ O2 कितने आ गए? One by four. आपको बताना है कि एसटीपी कंडीशंस पे वॉल्यूम कितनी है। अब O2 gas है, O2 के मोल्स हैं आपके पास, अगर मोल्स हैं तो क्या वॉल्यूम निकाल सकते हैं? बिल्कुल मैम, नंबर ऑफ मोल्स को 22.4 लीटर से मल्टीप्लाई कर दो। यस, तो वॉल्यूम ऑफ O2 किसके बराबर आ जाएगा? Moles of O2 into 22.4 which is equal to one by four into 22.4 litres, ठीक है। तो इस तरीके से आप वॉल्यूम निकाल सकते हैं। एक तरीका तो ये है, एक तरीका तो ये है। दिस इज केस वन, अगर आप ऐसे सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है। लेट मी टेल यू एक और तरीका सेम क्वेश्चन को सॉल्व करने का, सेम क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और तरीका होता है। आपको क्या करना होता है, आप हमेशा ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो। अगर आपको केस वन मत लिखो, इसको मेथड वन लिख लो, ठीक है, इसको लिख लो मेथड वन। जो आपको आसान लगे आप वो वाला तरीका यूज कर लेना। सेकंड मेथड जो होता है वो यहाँ पे लिख रही हूं मैं, मेथड टू। अब मेथड टू में क्या करना है, जो आपके जिन दो को आपको रिलेट करना होता है, जैसे मुझे इसे और इसे रिलेट करना है, इन्हीं का सवाल है, तो मैं क्या कहूंगी, मोल्स ऑफ सोडियम अपॉन उसकी stoichiometric coefficient two, this will be equal to moles of O two upon जो इसका स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वन अपॉन टू। यहां से आपको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिल जाएगा मोल्स ऑफ सोडियम इज, ये वन अपॉन टू ऊपर चला जाएगा तो four moles of O two, ठीक है। अब आपको moles of O two calculate करने हैं, तो मोल्स ऑफ O टू आ जाएंगे one upon four into moles of N A which is equal to one upon four into sodium के मोल्स कितने आए हैं वन, तो one which is equal to one by four. और फिर यहाँ से आप वॉल्यूम ऑफ O टू निकाल सकते हो as one upon four into twenty two point four litres, और इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको जो मेथड आसान लगता है, वन अच्छा लगता है तो वन से करो, टू अच्छा लगता है तो टू से करो। सेकेंड मेथड में हमेशा याद रखना, कि moles upon stoichiometric coefficient, moles upon stoichiometric coefficient, हमेशा ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। एक क्वेश्चन और मैं कराऊँगी और अगला क्वेश्चन आपका होमवर्क होगा, हो जाएगा। चलो नोट डाउन कर लो, then we'll move forward. I hope लिख लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है that consider the following reaction and आपको यहाँ पे रिएक्शन दी हुई है और क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो सबसे पहले हम रिएक्शन लिखते हैं। We have, we have 3 Mg solid plus N2 gas, जो मुझे दे रहा है Mg3N2 solid, ठीक है, ये क्लियर है आपको? यस, परफेक्ट। आपको दिया हुआ है कि अगर आपके पास में 11.2 लीटर्स ऑफ N2 gas है, तो यानी कि आपको N2 gas की वॉल्यूम दी है 11.2 लीटर्स और बेटा STP conditions दी हैं तो बढ़िया है, ठीक है। हम्म। Completely consumed at STP, calculate the mass of Mg3N2। आपको इसका मास कैलकुलेट करना है। तो इस बार, इस बार हमें इसको और इसको रिलेट करना है, हमें इसको और इसको रिलेट करना है। तो मैं मेथड 2 से सॉल्व करवा रही हूँ, आप मेथड 1 से भी ट्राई कर लेना, ठीक है। मैम यहाँ पे अगर हमें इसे और इसे रिलेट करना है तो हम कहेंगे moles of N2 upon stoichiometric coefficient is 1, यही है। हम्म। Moles will be equal to moles of Mg3N2 upon stoichiometric coefficient which is again 1, ठीक है, यस। तो अब मोल्स ऑफ N2 आपको कैलकुलेट करने पड़ेंगे। तो मोल्स ऑफ N2 कैसे आते हैं? गिवन, अ, मैम वॉल्यूम दी हुई है गैस की, तो गिवन वॉल्यूम कितनी है 11.2, रेफरेंस वॉल्यूम कितनी होगी, एक मोल ऑफ गैस की वॉल्यूम 22.4, तो 11.2 अपॉन 22.4 which is equal to 1/2। तो मोल्स ऑफ N2 आ गए 1/2। तो moles of Mg3N2 किसके बराबर हो गए बेटा, 1/2 के। आपको पूछा क्या है, you have to tell the mass of Mg3N2। अगर आपके पास में Mg3N2 के मोल्स हैं तो मास कैसे निकलेगा, उसको molar mass से मल्टीप्लाई करके, ये तो हम पूरे mole concept में करके आए हैं, यस मैम। तो mass of Mg3N2 will be equal to moles of Mg3N2 into molar mass of Mg3N2, ठीक है। तो ये है 1/2 और बेटा molar mass हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। चलो कैलकुलेट करते हैं। Molar mass of Mg3N2 will be equal to 24 into 3 plus 14 into 2, which is 4 3 12, 3 2 6, 72 plus 28, तो 8 9 10, 7 8 9 10, 100 ग्राम्स आपका molar mass आ रहा है, ठीक है। तो ये आ जाएगा into 100 which is equal to 50 grams. तो क्या कुछ मुश्किल था?
बहुत ही आसान था, बस आपको मोल्स रिलेट करने आने चाहिए, बाकी तो वही mole concept यूज हो रहा है जो हम पढ़ के आए हैं, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बहुत बढ़िया, अमेजिंग बच्चे। यहां तक अगर आपको क्लियर हो चुका है तो ये सवाल जो होगा वो आपका होमवर्क होगा। तो ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना पड़ेगा, मेथड वन से करना है, मेथड टू से करना है, it is all your choice, ठीक है, परफेक्ट। चलो लिख लेना इस क्वेश्चन को, ट्राई कर लेना। अब हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते हैं ताकि हमारे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग हो। तो क्वेश्चन कहता है the number of moles of hydrogen molecules required to produce 20 moles of ammonia through Haber process is. तो बेटा आपको हेबर प्रोसेस यानी कि आपको रिएक्शंस आनी चाहिए, बस इस सवाल के लिए मैं आपको बता रही हूँ, बट ये रिएक्शन याद कर लेना, बार बार यूज होती है। N2 plus H2 gives you NH3। अभी ये बैलेंस्ड नहीं है तो इसको बैलेंस भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टू, तो यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो अब आपकी रिएक्शन बैलेंस हो गई है। मैं देख के बता सकती हूँ कि एक मोल N2 तीन मोल H2 के साथ रिएक्ट करके मुझे दो मोल NH3 देता है, ठीक है। कहता the number of moles of hydrogen molecules required to produce 20 moles of ammonia. तो आपको ना यहाँ पे अमोनिया के मोल्स दिए हुए हैं 20, ये आपको क्वेश्चन में दिए हुए हैं, ठीक है। आपको हाइड्रोजन के मोल्स बताने हैं। इसका मतलब है मैम कि हमें इसको और इसको रिलेट करना है, तो वही वाला मेथड टू यूज करते हैं। Moles of H2 upon stoichiometric coefficient 3 is equal to moles of ammonia NH3 upon stoichiometric coefficient 2, ठीक है। तो यानी कि ma'am moles of H2 upon 3 is equal to NH3 के मोल्स कितने दिए हुए हैं 20, तो यहाँ आ जाएगा 20 अपॉन 2, तो ये हो जाएगा 10, तो मोल्स ऑफ H2 हो जाएगा 10 into three which is equal to 30, right? Yes, तो कौन सा करेक्ट आंसर हो गया? ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो गया। देख रहे हो 2019 का क्वेश्चन है, कितना आसान क्वेश्चन पूछा है। ऐसे ही आते हैं यार, बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं, बस तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए और करिए। Volume of CO2 obtained by the complete decomposition of 9.85 grams of BaCO3, ठीक है, यस, ओके। तो अब इसके लिए, अब इसके लिए आपको, आपको क्या देखना पड़ेगा, यू हैव, आपके पास में सबसे पहले तो आपको ना यहाँ पे रिएक्शन लिखनी आनी चाहिए, ठीक है। तो बेटा BaCO3 को जब आप हीट करते हो तो आपको BaO plus CO2 gas मिलता है, ठीक है। अभी मतलब आई थिंक ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, इस क्वेश्चन के अंदर आपको उन्हें बेरियम का molar mass देना चाहिए था, क्योंकि बेरियम का molar mass जरूरी नहीं है कि आपको याद हो। तो let me just check the पूरा molar mass मैं कैलकुलेट करके बता देती हूँ, बहुत टाइम लगेगा नहीं तो, and then we'll solve this question.
198 के अप्रोक्सीमेटली होता है, राइट? यस। तो इसको यहाँ पे हम ऐसे लिख लेते हैं, अ, 9.85 आपको मास दिया हुआ है, डिवाइड कर देंगे हम इसको 198 से, ठीक है। 198 अप्रोक्सीमेट आंसर होता है, तो मैंने ये यहाँ पे लिख दिया। And then you have what, आपको वॉल्यूम ऑफ CO2 बताना है, आपको ये और ये रिलेट करना है। क्या कोई बड़ी बात है? नहीं मैम, हमें पता है। पहले 9.85 को डिवाइड कर लो, पहले 9.85 को डिवाइड कर लेते हैं। 0.05 के अप्रोक्सीमेट आंसर आ रहा है, 0.05 के आसपास आंसर आ रहा है। तो हम बोल सकते हैं that moles of BaCO3 upon, upon stoichiometric coefficient 1 is equal to moles of CO2 upon 1, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यस, तो मैम जो मोल्स ऑफ CO2 होंगे वो किसके बराबर हो जाएँगे, 0.05 के बराबर हो जाएँगे। और मैम अगर हमें वॉल्यूम ऑफ CO2 calculate करना है तो हमें 0.05 को 22.4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो करो इसको मल्टीप्लाई, करो इसको मल्टीप्लाई, क्या आंसर आ रहा है देखते हैं। लेट्स सी, 0.05 को अगर आप 22.4 से मल्टीप्लाई करोगे तो 1.12 लीटर्स जो है वो आपका करेक्ट आंसर आ रहा है। तो 1.12 लीटर्स ऑप्शन बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन के अंदर आपको चाहे कार्बन और ऑक्सीजन का मास ना देते, लेकिन बेरियम का मास आपको देना, मतलब एग्जामिनर आपको जरूर देगा, क्योंकि ये फर्स्ट 20 एलिमेंट्स में नहीं आता और आपको सिर्फ फर्स्ट 20 एलिमेंट्स के ही मासेस पता होने चाहिए, ठीक है। चलो कोई बात नहीं। सो 1.12 litre is your correct answer. Let's move forward to the next question. Okay, तो क्वेश्चन खत्म हो गया है। अब हम पढ़ेंगे कंबशन ऑफ हाइड्रोकार्बन। तो अब क्या होता है ना बेटा कि हाइड्रोकार्बन्स की कंबशन के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं, तो अब हम उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि कैसे कंबशन रिएक्शंस को बैलेंस करना होता है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है उनको बैलेंस करना, ठीक है। तो चलो बैलेंस करते हैं। मान लो, मान लो तुम्हारे पास में, अ, पहले तो मैं तुम्हें सिंपली बैलेंस करना सिखाऊँगी, फिर एक जनरल फॉर्मूला भी बताऊँगी, बट I don't want कि मैं बच्चा पार्टी किसी भी तरह से उस फॉर्मूला को रटे, ठीक है। इसलिए पहले मैं तुम्हें सिंपल उसको क्या कहते हैं, सिंपल हाइड्रोकार्बन को बैलेंस करना सिखाऊँगी विदाउट फॉर्मूला, ठीक है। हम्म, तो कोई भी हाइड्रोकार्बन ले लो, सबसे सिंपल लेते हैं सी एच फोर। अब बेटा कंबशन का मतलब होता है कि O2 की प्रेजेंस में उसको आप हीट करते हो और आपको वो हाइड्रोकार्बन CO2 देता है और वाटर देता है। मतलब कि कंबशन रिएक्शंस हमेशा ऐसे ही होती हैं। आपके पास एक हाइड्रोकार्बन होगा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में वो हमेशा CO2 और वाटर ही देगा, हमेशा, ठीक है।
अब बैलेंस कैसे करना है? सबसे पहले आप कार्बन के एटम्स को बैलेंस करोगे। अगर यहाँ पे एक कार्बन है, यहाँ पे एक कार्बन है, चलो बढ़िया, कार्बन बैलेंस्ड है। सेकंड नंबर पे आप हाइड्रोजन को बैलेंस करते हो, तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन है लेकिन वहां पे दो ही दिख रहे हैं, तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास में चार हाइड्रोजन हो गए। पहले कार्बन को बैलेंस करना है, फिर हाइड्रोजन को बैलेंस करना है और थर्ड स्टेप पे आपको ऑक्सीजन बैलेंस करने हैं। यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, यहाँ पे भी two into one two, total four oxygen हो गए। इधर दो हैं तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दो, बैलेंस हो गई। कितना आसान था, है ना? तो क्या इसके लिए कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत है? नहीं, नहीं रटना, ठीक है। अगर तुम्हें ये समझ आया तो चलो C two H C N H two C two H ten का बैलेंस करो, ठीक है। ये आपका कंबशन है जो आपको again C O two plus water ही देगा, ठीक है। अब इसको बैलेंस करने की कोशिश करो, जैसे मैंने बताया बिल्कुल उसी तरह से। हम्म करते हैं। देखो इधर दो कार्बन है, इधर एक है, तो सबसे पहले तो कार्बन बैलेंस होगा, तो यहाँ पे दो आएगा, कार्बन हो गया बैलेंस। अब हाइड्रोजन बैलेंस करेंगे, यहाँ पे दस है, वहां पे दो ही है, तो किससे मल्टीप्लाई करूं? फाइव से। चलो फाइव से कर देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है, यस। अब देखो तो मैम आपने कार्बन भी कर दिया, हाइड्रोजन भी कर दिया, बचा क्या? ऑक्सीजन। तो यहाँ पे बेटा two into two four hydro oxygen है और यहाँ पे फाइव है, तो five plus four total nine आपके पास में क्या हो गए? ऑक्सीजन हो गए। लेकिन यहाँ पे तो आपके पास में नाइन कैसे बनाओगे O2 को? जब आपके पास में इस तरीके से कुछ नंबर आ जाए तो आप ऐसे कर दिया करो नाइन बाई टू। अब मल्टीप्लाई करो nine by two into two, nine आ गया, बस तो बैलेंस हो गया, सिंपल। फिर तुम्हें सिंप्लीफाई करना है, पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो। देखा, बहुत आसान है बैलेंस करना, फॉर्मूला नहीं रटना है, ठीक है। बस इसी तरह से मैं तुम्हें और फर्दर कंबशन रिएक्शंस बैलेंस कराती रहूंगी। तुम अपनी मर्जी से हाइड्रोकार्बन लिखो और उसको बैलेंस करते रहो, तुम हर एक को बैलेंस कर सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा जनरल फॉर्मूला भी बता देती हूँ, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिनको ना फॉर्मूला चाहिए होता है हर चीज का, ठीक है। तो लेट्स से जनरल हाइड्रोकार्बन का combustion formula, you have C X H Y plus O two, जो आपको दे देगा C O two plus H two O, ठीक है। तो मैम सबसे पहले कार्बन को बैलेंस करना है, यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे भी एक्स आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैम वाई है तो वहां पे वाई, वहां पे क्या हो जाएगा बेटा, एक्स सी एक्स है, यहाँ पे वाई है तो मैम यहाँ पे हमारे पास वाई बाई टू हो जाएगा। अब मैम आपने वाई बाई टू क्यों किया? क्योंकि बेटा यहाँ वाई था, वहां पे आपको इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन वाई के इक्वल रखना है, तो y by two into two कितना हो जाएगा, वाई हो जाएगा, इसलिए मैंने वाई बाई टू से कर दिया मल्टीप्लाई।
अब ऑक्सीजन बैलेंस करना है। अगर आप इधर देखो तो आपके पास में टू एक्स ऑक्सीजन यहाँ पे है और बेटा वाई बाई टू ऑक्सीजन वहां पे है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे जो टोटल वैल्यू आनी चाहिए वो two x plus Y by two आनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, two x plus Y by two और मैम अपॉन में टू तो करना ही पड़ेगा। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे, ठीक है, इस फ्रैक्शन को जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास में फॉर्मूला आ जाएगा C X H Y plus X plus Y by four O two, ठीक है, will give you X C O two plus Y by two H two O. तो ये आपका जनरल फॉर्मूला हो जाएगा बेटा बैलेंस करने का। वैसे तो आपको ये फॉर्मूला बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने तुम्हें सिंपली बैलेंस करना सिखा दिया है, बट फिर भी अगर किसी को फॉर्मूला पसंद है तो this formula is for you, ठीक है। चलो कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। कंबशन ऑफ हाइड्रोकार्बन्स हो गया तो मैम अब एक सवाल करा दीजिए ताकि सारी कहानी हमें समझ आ जाए। तो चलो अब सवाल करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कहता है that find the volume of O two gas. आपको O2 gas की वॉल्यूम बतानी है, ठीक है, required for the complete combustion of 5 litres of butene under the same conditions of temperature and pressure. तो ब्यूटीन है, उसकी कंबशन रिएक्शन लिखनी है। सबसे पहले तो बेटा ये कर लो, C four H eight plus O two जो आपको दे देगा C O two plus H two O, ठीक है। तो मैम सबसे पहले तो हमें इसे बैलेंस करना है, बैलेंस करेंगे। 4 कार्बन है तो यहाँ पे 4 से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे 8 हाइड्रोजन है तो यहाँ पे 4 से मल्टीप्लाई कर दो, फोर टू जार एट हो गया, ठीक है। ऑक्सीजन देख लो, four into two eight plus four twelve, तो यानी कि आपको इसको 6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। अब ये रिएक्शन बैलेंस्ड है, कंबशन रिएक्शन हमने बैलेंस कर ली। हमें बताया गया है that find the volume of O two अगर आपके पास में 5 लीटर्स ऑफ ब्यूटीन है, आपको ब्यूटीन की वॉल्यूम जो है वो 5 लीटर्स दी हुई है। अब मेरी बात सुनो, अब ध्यान से सुनना। मैंने आपको ये बताया था, मैंने आपको ये बताया था बेटा कि जो मोलर रेशियो होता है गैसेस का, ये सारी गैसेस हैं, ये भी गैस है, ये भी गैस है, ये भी गैस है और ये भी गैस ही है, ठीक है। कंबशन में हम सबको गैस ही कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो भाई सब जब गैसेस होती हैं तो जो मोलर रेशियो होता है वही तो उनके वॉल्यूम का रेशियो होता है, ये बात तो हम अभी पढ़ के आए थे। तो अगर एक मोल सी फोर एच एट छह मोल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है तो एक litre C four H eight छह लीटर ओ टू के साथ रिएक्ट करेगी। ये बात हम सबको समझ आ रही है। जो वॉल्यूम मोल्स का रेशियो होता है गैसेस के लिए वही वॉल्यूम का रेशियो होता है गैसेस के लिए। तो मैम मेरे को एक चीज पता है कि 1 litre of C four H eight reacts with six litres of O two, ठीक है। हाँ, और आपके पास कितने लीटर हैं सी फोर एच एट के? पांच, ठीक है। तो अगर ये five litres of C four H eight है तो ma'am six into five which is equal to thirty litre of O two जो है वो रिएक्ट करेगी, ठीक है। तो आंसर तो आ गया, थर्टी आंसर आ गया, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। लेकिन अगर आपको ऐसे नहीं करना, ये वाला मेथड अच्छा नहीं लगता, तो बेटा वो वाला मेथड भी यूज कर सकते हो जहां पे आप मोल्स का रेशियो लेते थे ना, जहां पे आप कहते थे moles of C four H eight upon stoichiometric coefficient. अब गैसेस के लिए तो जो मोल्स का रेशियो होता है वो वॉल्यूम होती है, मोल्स की जगह पे वॉल्यूम लिख सकते हो। तो इस केस में आप कह सकते हो volume of C four H eight gas upon stoichiometric coefficient 1 is equal to volume of O2 gas upon stoichiometric coefficient which is 6, ठीक है। अब अगर ये वन लीटर है, वन, अ, कितना फाइव लीटर्स दिया हुआ है, तो ये फाइव लीटर्स है अगर, तो upon one will be equal to volume of O two upon six, तो वॉल्यूम ऑफ ओ टू यहां से आ जाएगा आपका थर्टी लीटर्स। तो ये बात हमेशा याद रखना, सिर्फ और सिर्फ गैसेस की टर्म्स में आप वॉल्यूम को मोल रेशियो के हिसाब से ले सकते हो। बार बार स्ट्रेस कर रही हूं, ओनली फॉर गैसेस, ठीक है। तो आप ऐसे इस क्वेश्चन को कर सकते थे। क्लियर? लिख लो इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। लिख लिया? नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। 200 ml of hydrocarbon on complete combustion gives 800 ml of CO2 and 600 ml of water. The formula of the hydrocarbon is. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम करेंगे एंड then अगला क्वेश्चन मैं तुम्हें होमवर्क दे दूंगी, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन को करते हैं। तो अब आपको बेटा नहीं पता कि हाइड्रोकार्बन कौन सा है, तो इस टाइम पे हमें क्या चाहिए, हमें वो जनरल फॉर्मूला वाली रिएक्शन लिखनी पड़ेगी, ठीक है। उसको भी रटने की जरूरत नहीं थी, एज I said कि आप बिना रटे भी उसको लिख सकते हो। C X H Y plus O two will give you C O two plus H two O, ठीक है। अगर यहाँ x है तो यहाँ x होगा, अगर यहाँ y है तो यहाँ y by two होगा, और ये आपका x plus y by four हो जाएगा, ठीक है। ये आपने बैलेंस कर लिया। अब कहता कि 200 ml हाइड्रोकार्बन है, यानी कि आपको हाइड्रोकार्बन की वॉल्यूम 200 ml दी हुई है, कंप्लीट कंबशन कर रहा है 800 ml ऑफ CO2 के साथ, तो यानी कि आपके पास CO2 की वॉल्यूम 800 ml गिवन है and you have 600 ml of water. मैंने आपको बताया यहाँ पे सारे के सारे बेटा गैसेस कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है, ओके। अब आपको ना मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताना है। अब वो कैसे बताएंगे, आपको पता है कि जो गैसेस के टर्म्स में वॉल्यूम का रेशियो होता है वही मोल्स का रेशियो होता है, है ना। हाँ, तो इनडायरेक्टली हम ऐसे कह सकते हैं कि हम इससे वॉल्यूम निकाल सकते हैं। क्या करो, इस पूरी इक्वेशन को 200 से डिवाइड कर दो। मैम आपने 200 से क्यों डिवाइड किया? क्योंकि बेटा 200 सबसे छोटा नंबर था जो इन सबसे डिवाइड हो रहा था, जो इन सबसे डिवाइड हो रहा था और यहाँ पे वन ला रहा था, क्योंकि हमें इस वॉल्यूम के रेशियो को ऊपर वाले मोलर रेशियो से कंपेयर करना है, ठीक है। यस, तो ये हो जाएगा बेटा वन, ये हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा थ्री, है ना। हाँ, अब देखो मैंने आपको बताया जो वॉल्यूम का रेशियो होता है वही आपका मोल्स का रेशियो होता है, और जो इनके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स होते हैं वो एक्चुअल में आपको मोल्स ही तो बता रहे होते हैं। आप कहते हो ना एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट कर रहा है इतने मोल्स के साथ, तो जो स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स है वो एक्चुअली मोल्स ही हैं। तो यानी कि मैं यहां से कह सकती हूं कि इसका स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट वन है, ये भी वन है, ठीक है। इसका स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट एक्स है और यहाँ पे फोर वैल्यू आ रही है, यानी कि मैम एक्स की वैल्यू फोर है। इसका stoichiometric coefficient y by two है और मैम y by two की वैल्यू थ्री आ रही है, यानी कि y की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। तो यहां से हमें आराम से पता चल गया कि हाइड्रोकार्बन क्या है, सी फोर एच सिक्स। तो सी फोर एच सिक्स यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। तो हाइड्रोकार्बन्स में कंबशंस में आप इस तरीके से क्वेश्चंस को कर सकते हो। अगर आपको वॉल्यूम्स दी हैं तो आप वॉल्यूम्स को सिंपलेस्ट रेशियो में निकाल लो, ठीक है, और उसके बाद में स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स को कंपेयर करके एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट कर लो। देखा कितना आसान था? अरे बहुत आसान है, तुम्हें बस एक एक बार इन क्वेश्चंस को देखना है कि कैसे हो रहे हैं सॉल्व, फिर कभी गलती नहीं होगी। लिख लो फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। Find the volume of air required for complete combustion of 8 liters of C five H ten, ठीक है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपके पास में क्या है, सी फाइव एच टेन है। पहले खुद ट्राई करना, फिर पॉज करके खुद मैम का आंसर देखना कि मैंने कैसे सॉल्व किया, ठीक है। इसमें भी एक छोटा सा कैच है, वो जो कैच क्या है वो मैं तुम्हें बता दूंगी। तो यहाँ पे बेटा पांच, यहाँ पे है अगेन पांच, उसके बाद में ये हो गया five to ten plus five, तो यहाँ आ जाएगा फिफ्टीन बाय टू, ठीक है, यस। अब क्या बोल रहा है, कहता है कि आपके पास में एट लीटर्स है सी फाइव एच टेन के, ठीक है, तो ये आपको आठ लीटर दिए हुए हैं, ठीक है। अभी तो मुझे बहुत अच्छे से पता है कि volume of C five H ten upon stoichiometric coefficient which is one will be equal to volume of O two upon fifteen by two. अब तुम्हारे मन में क्वेश्चन आएगा कि आपने O2 की वॉल्यूम क्यों ली, तो यहाँ पे ना आपको एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए थी जो आपकी जनरल नॉलेज है, क्योंकि आपसे यहाँ पे ना एयर पूछी है, और बेटा एयर जो होती है वो ये पूरी एयर जो हमारे अराउंड है वो है, और इस एयर का 20% जो है वो ऑक्सीजन है। तो अगर आपको ऑक्सीजन की वॉल्यूम पता चल जाए तो आप फिर एयर की वॉल्यूम निकाल सकते हो, ठीक है। ये छोटा सा कैच था, इसीलिए ये मैंने क्वेश्चन तुम्हें यहाँ पे करवाया है, ठीक है। देखो तो मैम वॉल्यूम कितनी दी हुई है, 8, ठीक है। तो आठ upon one is equal to volume of O two upon fifteen by two. तो वॉल्यूम ऑफ ओ टू जो है वो कितना आ गया, eight into fifteen by two. तो ये यहाँ पे 4 आ गया, तो फोर फाइव ट्वेंटी का जीरो और two, four one four five six, sixty litres जो है वो आपकी ओ टू की वॉल्यूम आ रही है, ठीक है। लेकिन आपसे ओ टू की वॉल्यूम नहीं पूछा, तो ये वाला आंसर टिक मत कर देना, आपसे एयर की वॉल्यूम पूछी है। आपको पता है क्या, 20% of air, volume of air, 20% of volume of air is O2। ये हमें जनरली पता है, हमें पता है ये बात, है ना, यस। तो इसी को यूज करना था। अगर टोटल वॉल्यूम का 20% वॉल्यूम जो है वो O2 है, तो क्या मैं ये कह सकती हूं that 20 upon 100 of volume of air is actually equal to volume of O2? और ये वॉल्यूम ऑफ O2 आपने अभी कैलकुलेट की है जो है 60। यस, तो यानी कि मैम 20 upon 100 of volume of air is equal to 60, ठीक है। तो यहां से ये कैंसिल होगा बेटा, ये 1 ये 5 हो जाएगा और वॉल्यूम ऑफ एयर जो है वो आ जाएगी आपकी 300 लीटर्स। कितनी आ गई है, 300 लीटर्स। और इसीलिए ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। आप में से बहुत से बच्चे ए ऑप्शन टिक करके आएंगे क्योंकि वो पूरा क्वेश्चन ही नहीं पढ़ेंगे। एग्जामिनर कुछ ना कुछ कैच जरूर रखता है पेपर में, तो यहाँ पे वो कैच था। तो ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए थी, ठीक है। I hope आपको अब क्लियर हो गया और अब गलती नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, लिख लो इसको। एंड विद दिस हमने हमारा स्टोइशियोमेट्रिक टॉपिक खत्म कर लिया है, राइट? यस, कितना आसान था। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। चलिए देखते हैं कि कौन सा है हमारा next topic. So now my dear students, we will be studying limiting reagent. और सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, बहुत मजा आएगा आपको इसको समझने में। And I am telling you, यहां से बहुत से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये गलती हम नहीं करेंगे कि इसको मिस कर दें। So let's start our fifth topic which is limiting reagent, ठीक है। तो बेटा लिमिटिंग रिएजेंट है क्या, इसको कैसे पढ़ना है, इसके लिए आपको मैम कुछ शो करती हैं। ये तब होता है बेटा stoichiometry के अंदर। अभी तक हम जब भी क्वेश्चंस कर रहे थे तो stoichiometry में आपको किसी एक रिएक्टेंट की या फिर प्रोडक्ट की किसी एक की इंफॉर्मेशन दी होती थी और दूसरे की पूछी जाती थी, ठीक है। लेकिन क्या हो अगर दोनों रिएक्टेंट्स की इंफॉर्मेशन आपको दे दें, तो फिर आपको लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करने की जरूरत पड़ती है। अब ये लिमिटिंग रिएजेंट है क्या, वो मैम आपको समझाएंगी। इसके लिए हम आ जाएंगे एक ब्यूटीफुल सी कार मैन्युफैक्चरिंग, अ, क्या कहते हैं उसको, कंपनी में, ठीक है। यस, तो मैं तुम लोगों को एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में ले गई। अब मैं तुमसे एक सिंपल सी बात पूछती हूँ, ठीक है, और इसका जवाब मुझे पता है तुम सब दे पाओगे। जस्ट टेल मी एक सिंपल सी बात बेटा, तुम्हें ना ऐसी ब्यूटीफुल सी कार बनानी है। अब उसके लिए हमारे पास में मैं तुम्हें दे देती हूँ, let's say you have hundred bodies, 500 bodies हैं आपके पास, ठीक है। हाँ मैम ओके, मतलब कार की बॉडीज हैं, ठीक है। और हम ये कंसिडर करते हैं कि 4 टायर्स की रिक्वायरमेंट होती है एक कार को बनाने के लिए। तो let's say 100 आपको मैंने दे दिए टायर्स, ठीक है, हम्म। और हमें कितनी 2 सीट्स, इसमें 2 सीट्स ही हैं, हाँ, तो 2 सीट्स की रिक्वायरमेंट होती है इस गाड़ी को बनाने के लिए, तो मैंने आपको 100 सीट्स दे दिए, ठीक है। हम्म। अब मैंने आपसे पूछा, अब मैंने आपसे पूछा कि क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इन तीनों में से, ये तीन अगर मैंने आपको सामान दिए हैं तो आप टोटल गाड़ियां कितनी बना सकते हैं जो एकदम परफेक्ट होंगी, जिनमें सब कुछ होगा। तो बताओ इससे आप कितनी गाड़ियां बना सकते हैं? क्या आप कहेंगे कि मैम हम 100 गाड़ियां बना सकते हैं? अगर आप ऐसा बोलेंगे तो मैं जरा आपको बता दूं आप बिल्कुल गलत हैं, ठीक है। यस, क्यों ऐसा होगा अभी तक तो रीजन समझ आ ही गया होगा। मैम हमें पता है कि 100 बॉडीज है हमारे पास और एक गाड़ी को बनाने के लिए एक ही बॉडी चाहिए होती है, तो मैम इसके हिसाब से तो 100 कार्स बन सकती हैं, ठीक है मैम, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैम हम यहाँ पे 100 टायर्स की बात करते हैं तो एक गाड़ी को बनाने के लिए 4 टायर्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो यानी कि मैम टोटल यहाँ पे 100 by 4 which is equal to 25 cars बन सकती हैं, ठीक है। ये जो 100 टायर्स हैं इनसे हम 25 कार्स ही बना सकते हैं। अगर मैम हम सीट्स की बात करें तो आपने हमें बताया कि इस एक गाड़ी में 2 सीट्स की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और मैम आपने हमें 100 सीट्स दी हैं, यानी कि इसके हिसाब से हम 100 upon two which is equal to 50 cars बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब हमारे पास में टोटल इतना, इतनी ये चीजें हैं, तो इसको देख के मैम मैं ये बता सकता हूं कि टोटल जो कार्स बनेंगी, टोटल जो कार्स बनेंगी वो मैम 25 कार्स ही होंगी, यानी कि इस सामान से हम 25 कार्स ही बना सकते हैं। एक सेकेंड रुक जाओ, प्रेजेंटर गिर गया, ठीक है। तो मैम इससे हम 25 कार्स ही बना सकते हैं। अब अगर 25 कार्स बन जाएंगी तो यानी कि बेटा यहाँ पे 75, 75 बॉडीज जो हैं वो आपकी एक्स्ट्रा रह जाएंगी, मानते हो? यस। और यहाँ पे बेटा आपकी, अ, 25, अ, क्या है ये सीट्स, आप 50 कार्स बना सकते हो। तो अगर आप इसमें से, अ, 25 कार्स के लिए हमें 50 सीट्स चाहिए होंगी, तो मैम 50 सीट्स जो हैं वो हमारी बस ऐसे ही फ्री रह जाएँगी, ठीक है, उनका कोई काम नहीं होगा। तो अब यहाँ से बेटा मैं आपको समझाना ये चाहती थी कि यहाँ पे आप कितनी भी बॉडियाँ ले आओ, आप कितनी भी सीट्स ले आओ, एज लॉन्ग एज आपके टायर्स जो हैं वो 100 हैं, आप 25 से ज्यादा कार्स बना ही नहीं सकते। इसका मतलब ये होता है कि जो चीज सबसे कम होती है वही डिसाइड करती है कि एक्चुअल में जो प्रोडक्ट बनेगा वो कितना बनेगा, और वो जो सबसे कम चीज होती है उसे बोला जाता है लिमिटिंग रिएजेंट। तो यहाँ पे बेटा ये जो आपके टायर्स हैं वो है आपका लिमिटिंग रिएजेंट, ठीक है। और ये जो बाकी के दोनों हैं जो एक्सेस में रह गए, जो एक्स्ट्रा रह गए, इनको कहा जाता है my dear students क्या, एक्सेस, एक्सेसिव रिएजेंट, ठीक है। तो ये जो रिएजेंट होते हैं वो एक्सेस में पड़े रहते हैं और लिमिटिंग रिएजेंट आपका ये होता है। और एक्चुअल में जो लिमिटिंग रिएजेंट होता है वही डिसाइड करता है कि प्रोडक्ट कितना बनेगा। सेम इसी तरह से जब आपके पास में रिएक्टेंट्स आते हैं तो आप उन रिएक्टेंट्स के मोल्स निकाल के ये देखते हो कि कौन सा सबसे कम अमाउंट में है और वही डिसाइड करेगा कि कितना प्रोडक्ट बनेगा। बाकी के जो रिएक्टेंट्स होंगे वो एक्सेस में ऐसे ही पड़े रहेंगे, ओके। तो इसीलिए जब आपके पास सारे रिएक्टेंट्स की इंफॉर्मेशन होती है तो हमें लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। और लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करने का एक बहुत ही अमेजिंग सा तरीका है, बस एक ट्रिक है जो मैं आपको बता दूँगी और आप कोई लिमिटिंग रिएजेंट का क्वेश्चन गलत नहीं करोगे। फिर चलो बढ़ते हैं बेटा क्वेश्चंस की तरफ और फिर समझते हैं। तो हमारे पास में क्वेश्चन आ गया है। अच्छा ठीक है, पहले ना मैं तुम्हें क्वेश्चन से पहले मैं तुम्हें समझा देती हूँ कि लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करते कैसे हैं, ठीक है। So let's assume a chemical reaction. Let us say आपके पास में two A plus B plus three C will give you four D, ठीक है, ये आपके पास में रिएक्शन है। और बेटा यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इनके मोल्स जो हैं वो आपके पास कितने कितने हैं। Let's say आपके पास में इसके मोल्स हैं टेन, इसके मोल्स हैं टेन और इसके भी मोल्स हैं टेन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट। अब, अब आपको ये जानना है कि भाई जो हमारा प्रोडक्ट है, जो हमारा प्रोडक्ट है वो कितना बनेगा, यानी कि डी कितना बनेगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो अब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे उस चीज को ध्यान से देखना, ठीक है। अब मैम हमेशा बेटा लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करने के लिए आपको एक ट्रिक अपनानी है, और वो ट्रिक क्या है, आप रेशियो फाइंड आउट करोगे, नंबर ऑफ मोल्स जो गिवन है that divided by the stoichiometric coefficient.
और जिसका ये रेशियो सबसे कम आता है वो आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है। इस बात को गांठ बांध लो कि कैसे फाइंड आउट करना है। यहाँ पे लिख लो रेशियो फाइंड आउट करना है। किसका रेशियो फाइंड आउट करना है? जो नंबर ऑफ मोल्स हैं, जैसे यहाँ पे 10 है, इसको डिवाइड कर दो इसके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट 2 से। यहाँ पे जो नंबर ऑफ मोल्स हैं 10, इसको डिवाइड कर दो इसके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट 1 से। यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स 10 है, इसको डिवाइड कर दो इसके स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट 3 से। ठीक है, यस। तो मैम ये वैल्यू आ गई 5, ये वैल्यू आ गई 1, और ये रेशियो अगर हम देखें तो ये आ जाएगा हमारा 3.33 समथिंग। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखूं तो सबसे कम रेशियो जो है वो सी का आ रहा है। तो बेटा यहाँ पे आपका सी जो है वो लिमिटिंग रिएजेंट है, और जो लिमिटिंग रिएजेंट होता है वो एक्चुअली रिएक्शन के अंदर कंप्लीटली कंज्यूम होता है, क्योंकि जो सबसे कम होता है वो तो पूरा खत्म हो जाएगा। अब अगर तुम टायर्स वाले केस में भी देखोगे तो टायर्स तो सारे खत्म हो जाएंगे, पर बाकी के दोनों एक्स्ट्रा रह जाएंगे। तो कंप्लीटली कंज्यूम आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है। तो C is the limiting reagent, it will be consumed completely, it will be consumed completely. ठीक है, ये आपका कंप्लीटली कंज्यूम होगा और it will decide how much product will be formed. कितना प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो ये डिसाइड करेगा। ठीक है, क्लियर? यस, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये तीन पॉइंट्स आपको लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में पता होने चाहिए। वो लिमिटिंग रिएजेंट होता है, लिमिटिंग रिएजेंट कंप्लीटली कंज्यूम होता है और वही डिसाइड करता है कि कितना प्रोडक्ट बनेगा। ठीक है, चलो तो मैम अब हम यहाँ से क्या कह सकते हैं? अब बेटा आपको पता चल गया कि अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो इससे और इससे रिलेट करके आपको आंसर निकालना है। तो आप सिंपल वही वाला जो हम यूज करते थे formula, moles of C upon stoichiometric coefficient which is 3 will be equal to moles of D upon stoichiometric coefficient which is 4. C के मोल्स कितने दिए हुए हैं 10, तो 10 upon 3 will be equal so equal to moles of D upon 4. तो यहां से मोल्स ऑफ D आ जाएंगे आपके 10 upon 3 into 4. Simple, बस ऐसे सॉल्व कर लो। तो लिमिटिंग रिएजेंट जब आपको सारे रिएक्टेंट्स की इंफॉर्मेशन दी हो तो आपके पास बस एक एक्स्ट्रा स्टेप एड ऑन हो जाता है जिसके अंदर आपको ये रेशियो निकालना होता है। बाकी तो सारी वही है जो हम stoichiometry वाली रिएक्शंस कर रहे थे, लेकिन बस एक रेशियो निकाल के लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करना एक एक्स्ट्रा स्टेप होता है। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर है। क्वेश्चंस के थ्रू हम सारी चीजें और अंडरस्टैंड कर लेंगे। इसको लिख लो फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलो अब आपके सामने क्वेश्चन है, ट्राई करो इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहता है when 22.4 liters of H2 is mixed with 11.2 liters of Cl2 each at STP, the moles of HCl is formed. तो इसके लिए सबसे पहले बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन चाहिए। ये बेटा एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, हम बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने वाले हैं, मैं बता रही थी आपको। तो मैम हमें पता है कि H2 plus Cl2 जो है वो हमें HCl देता है, ठीक है। तो ये रिएक्शन आपको पता होनी चाहिए। अब वो कहता है कि आपके पास में वॉल्यूम कितनी दी हुई है H2 की 22.4 लीटर्स, ठीक है, और Cl2 की वॉल्यूम दी है 11.2 लीटर्स, STP conditions दी हैं, तो आप इनके मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। इसको 22.4 से डिवाइड कर लो, इसको भी 22.4 से डिवाइड कर लो, ये 1 आ जाएगा, ये 0.5 आ जाएगा। अब आपके पास में दोनों रिएक्टेंट्स की इंफॉर्मेशन है और आपसे पूछा है कि कितना HCl form होगा। अब HCl कितना फॉर्म होगा वो जानने के लिए हमें ये तो पता होना चाहिए कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा है, है ना। तो चलिए देखते हैं। मैम आपने हमें बताया था कैसे निकालना होता है, इसके लिए हमें बस एक एक्स्ट्रा स्टेप करना होता है जिसमें हमें रेशियो फाइंड आउट करना है। साफ दिखाई दे रहा है? नहीं, ये क्लियर नहीं है, तो दूसरा पेन यूज करेंगे बेटा हम। Let's use blue pen. तो यहाँ पे हम पहले रेशियो फाइंड आउट कर लेते हैं। रेशियो क्या होगा? Number of moles divided by stoichiometric coefficient, यानी कि one upon one. Number of moles zero point five upon stoichiometric coefficient which is again one, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा 0.5। तो मुझे पता चल गया कि Cl2 जो है वो मेरा क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट है। वो रिएक्शन में पूरा कंज्यूम होगा और वही डिसाइड करेगा कि HCl कितना फॉर्म होगा। तो आपको जो मेथड टू अप्लाई करना है वो इसके और इसके बीच में करना है, ठीक है। तो यानी कि ma'am moles of Cl2 upon stoichiometric coefficient 1 is equal to moles of HCl upon stoichiometric coefficient which is 2, ठीक है। Cl2 के मोल्स कितने हैं, 0.5, तो 0.5 upon 1 will be equal to moles of HCl upon 2। तो मोल्स ऑफ HCl जो है वो कितने आ गए, 1, 2 इंटू 0.5 1 के इक्वल होता है। तो 1 मोल ऑफ HCl gas, तो यानी कि ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इजी, यस। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, next question, next question try करो बेटा। अब आपको ना सारी चीजें समझ आ गई हैं, तो अब आप इन क्वेश्चंस को फटाफट खुद से कर सकते हो। तो ट्राई करो क्वेश्चन को। कहता है इन द रिएक्शन, आपको एक बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन दी हुई है, when 1 mole of ammonia and 1 mole of O2 are made to react to completion, तो क्या होता है, ठीक है। तो भाई इस रिएक्शन के अंदर मुझे ये समझ आ गया कि मेरे पास 4NH3 है और 5 O2 है, जो मुझे 4NO दे रहे हैं और 6H2O दे रहे हैं। तो सबसे पहले मुझे पता है कि इसका भी एक मोल है और इसका भी एक मोल है, तो मुझे क्या करना है, रेशियो फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो रेशियो फाइंड आउट कर लेते हैं, one upon four, one upon five, ठीक है। तो रेशियो आ गया one upon four, one upon five. कौन सा रेशियो कम है मैम? वन अपॉन फोर से वन अपॉन फाइव कम होता है, यस, जितना ज्यादा डिनोमिनेटर उतनी कम फ्रैक्शन। तो मैम मुझे समझ आ गया कि ये मेरा लिमिटिंग रिएजेंट है।
अगर O2 limiting reagent है तो O2 completely consume होगा रिएक्शन के अंदर और वही डिसाइड करेगा कि कितना प्रोडक्ट फॉर्म होगा, ठीक है। और मुझे ये पता है कि NH3 कुछ एक्सेस में रह जाएगा। Let's read the options. All the oxygen will be consumed, yes, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन लिमिटिंग रिएजेंट है और इसीलिए वो पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। यस, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। बाकी की भी पढ़ लेते हैं। One mole of NO will be produced. चलो अब देखते हैं कि NO के कितने मोल्स प्रोड्यूस होंगे। अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो इसको और इसको रिलेट करना पड़ेगा, तो यानी कि moles of O2 upon five will be equal to moles of NO upon four, है ना। मोल्स ऑफ NO2 कितने हैं? वन, वन है, तो ma'am one upon five is equal to moles of NO upon four. तो बेटा मोल्स ऑफ NO कितने आ गए आपके? फोर अपॉन फाइव आ गए, वन नहीं है, फोर अपॉन फाइव है, यानी कि ये स्टेटमेंट गलत है। Let's talk about the other. One mole of H two O is produced. क्या एक mole of H two O produce होगा? रिलेशन देख लो। अब आप इसको और इसको रिलेट कर लो, तो moles of O two upon five is equal to moles of water upon six, यही है, है ना। तो अगर मोल्स ऑफ O2 one है तो one upon five into six जो होगा वो आपके मोल्स ऑफ वाटर हो जाएंगे, यानी कि वाटर के मोल्स सिक्स अपॉन फाइव होंगे, वन तो नहीं होगा, राइट। यानी कि मैम ये भी गलत है। नेक्स्ट है all the ammonia will be consumed. क्या पूरा अमोनिया कंज्यूम होगा? नहीं, अमोनिया तो थोड़ा सा रह जाएगा क्योंकि वो एक्सेस में है, लिमिटिंग तो ऑक्सीजन है तो वो कंज्यूम होगा। तो ऑप्शन ए ही आपका करेक्ट आंसर है। देखा कितना अच्छा क्वेश्चन था। अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया हुआ है तो चुटकी में क्वेश्चन होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। <laughs> ओके, तो ये आपके लिए थोड़ा सा, ठीक है, how you feel when you get the limiting reactant right, है ना। जब तुम्हें एकदम सही लिमिटिंग रिएक्टेंट मिल जाता है तो ऐसे खुश हो जाते हो। अब तो क्वेश्चन हो जाएगा चुटकी में, राइट? यस, चलो ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बेटा होमवर्क दे दूं, कर लोगे ये question? 1 gram of magnesium is burned with 0.56 grams of O2 in a closed vessel. Which reactant is left in excess and how much? यहाँ पे आपसे लिमिटिंग नहीं पूछा, बस एक्सेस पूछा है, ठीक है। तो क्या आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं? ठीक है, चलो लेट्स सी, एक बार आगे देख लेते हैं और कौन सा क्वेश्चन है, फिर देखते हैं। एक क्वेश्चन आपको होमवर्क देंगे, ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दूंगी, ये कंपैरेटिवली इजी है, वो वाला क्वेश्चन हम कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है। तो कहता है मैग्नीशियम जो है वो आपने O2 के साथ बर्न किया तो आपको मैग्नीशियम ऑक्साइड मिल गया, ठीक है। तो यानी कि मैम ये हाफ हो जाएगा, ये आपकी रिएक्शन जो है वो बैलेंस हो गई है, ठीक है, यस। अब बोलता है दैट आपके पास में एक ग्राम मैग्नीशियम था जिसको आपने 0.56 ग्राम्स ऑफ O2 के साथ बर्न किया। आपको बताना है which of the reactant is left in excess and how much, कौन सा एक्सेस में था और कितना एक्सेस में था, ठीक है। कैसे करना है अब ध्यान से सुन लो। सबसे पहले मैम हम लिमिटिंग रिएजेंट निकालेंगे, यानी कि हमें रेशियो निकालना है, यानी कि वन अपॉन ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा जीरो। अच्छा पहले बेटा मोल्स निकालने पड़ेंगे, अभी तो हमने मोल्स ही नहीं निकाले हैं, ठीक है। पहले मोल्स निकालेंगे फिर रेशियो निकालते हैं। तो मैम मोल्स निकालते हैं वन अपॉन ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा zero point five six upon thirty two, ठीक है। ये मोल्स आ गए, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करें कि रहने दें? ओके कर लेते हैं, फटाफट कैलकुलेट भी कर लेते हैं, हमारे को बहुत सारी चीजें करनी है कैलकुलेट, तो जल्दी जल्दी कर लेते हैं। This will be one divided by twenty four, तो ये आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट जीरो फोर, तो ये जीरो पॉइंट जीरो फोर आ गया, ठीक है। तो जीरो पॉइंट फाइव सिक्स को जब आप डिवाइड करोगे थर्टी टू से, तो ये आ गया आपका zero point zero one seven five, तो ये आ गए आपके मोल्स। जब आपके मोल्स कैलकुलेट हो गए हैं तो अब आप रेशियो निकालोगे। तो जब आप रेशियो देखोगे तो moles zero point zero four divided by stoichiometric coefficient one, और ये हो जाएगा zero point zero one seven five divide by stoichiometric coefficient half, यानी कि वन, ये टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसको अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव। तो ये है बेटा जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव और ये है जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो कौन सी वैल्यू कम है मैम? ये वाली वैल्यू कम है, तो यानी कि बेटा आपका लिमिटिंग रिएजेंट जो है वो ऑक्सीजन है। लिमिटिंग रिएजेंट अगर ऑक्सीजन है तो एक्सेस में रहने वाला कौन सा रिएक्टेंट है मैम? Mg है, क्योंकि ऑक्सीजन तो कंप्लीटली कंज्यूम हो जाएगा। एक्सेस में कौन सा रहेगा? मैग्नीशियम रहेगा। तो मैम ये मुझे पता चल गया, मुझसे पूछा था which is left in excess, तो magnesium is left in excess, ठीक है। तो ये O2 वाले दोनों ऑप्शंस तो वैसे ही गलत हो गए। Now let's talk about magnesium. अब हम मैग्नीशियम की बात करते हैं। अब हमें ये जानना है कि कितना मैग्नीशियम रह गया, ठीक है। तो भाई अब तुम्हें इसको और इसको रिलेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इनको रिलेट करते हैं। यहाँ पे हम बोलेंगे moles of magnesium upon stoichiometric coefficient one is equal to moles of O2 upon stoichiometric coefficient is half, ठीक है। तो मैग्नीशियम के मोल्स हैं zero point zero four upon one is equal to moles of, अच्छा आपको ये अब क्या करना है, ये बात ध्यान रखना कि हमें ये देखना है कि मैग्नीशियम कितना यूज हुआ है, ठीक है। तो हम ये 0.04 नहीं यूज करेंगे, हम ये देख रहे हैं कि कितना मैग्नीशियम यूज हुआ है, ठीक है। तो हम लिखेंगे, हम लिखेंगे moles of magnesium will be equal to O2 के मोल्स जो कंप्लीटली कंज्यूम होंगे, तो O2 के मोल्स आए थे 0.0175, तो 0.0175, ठीक है, हम्म, इंटू टू, यस, तो इंटू टू, इतने मोल्स आपके मैग्नीशियम के यूज होंगे, कितने? 0.035।
0.035 मोल्स ऑफ मैग्नीशियम आपका यूज होगा, ठीक है, यस। तो अगर इतना मोल्स यूज होगा तो कितना मास ऑफ मैग्नीशियम यूज होगा, तो mass of magnesium used will be, जो भी मोल्स आए हैं 0.035, इसको मल्टीप्लाई कर दो 24 से, जो इसका molar mass होता है, तो 0.035 into 24 will give me 0.84 grams. तो 0.84 ग्राम्स जो है बेटा वो आपका यूज हो जाएगा। और आपसे पूछा है दैट कितना, which reactant is left in excess and how much, और कितना एक्सेस में रहा है, यानी कि 0.84 ग्राम्स तो कंज्यूम हो गया, कितना रह गया, तो यहां लिख लो मास ऑफ मैग्नीशियम लेफ्ट, वो कितना रह गया होगा, इनिशियली 1 ग्राम था जिसमें से 0.84 यूज हो गया होगा, तो कितना रह गया होगा, बस 0.16 ग्राम्स। तो 0.16 ग्राम्स ऑफ मैग्नीशियम जो है वो रह गया होगा, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। I hope आपको समझ आया, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। इसमें आपने सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट किया। क्वेश्चन में पूछा था कि एक्सेस में कौन सा है, तो जो लिमिटिंग है वो तो कंप्लीटली कंज्यूम होगा, तो दूसरा वाला एक्सेस में होगा, तो आंसर मैग्नीशियम होगा। अब कितना मैग्नीशियम रह गया ये पूछा है, तो आप ये फाइंड आउट कर लो कि कितना मैग्नीशियम यूज हो गया, तो कितना यूज होगा वो हम इस रिलेशन से फाइंड आउट करेंगे। तो 0.84 ग्राम्स यूज होगा, तो 1 में से 0.84 ग्राम सब्ट्रैक्ट कर दो, तो कितना लेफ्ट, कितना रह गया, 0.16 ग्राम्स। I hope clear है। चलो इसको लिख लो फिर आगे बढ़ेंगे, लिख लो पॉज करके, ठीक है। So this is now your homework. अब मैंने तुम्हें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करा दिए हैं, तो I think आप ये वाला क्वेश्चन खुद से कर सकते हो। इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल पहले वाले क्वेश्चन के जैसा ही है, इनफैक्ट उससे इजी है, ठीक है। Okay, with this my dear students we have completed the topic, ठीक है। तो आप देख रहे हो लिमिटिंग रिएजेंट भी खत्म हो गया, बस अब एक ही टॉपिक रह गया है, which is your concentration terms. तो अब हम कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स स्टार्ट करने वाले हैं my dear students. Let's see the topics. अच्छा, तो यहाँ पे हमारे ऑल द टॉपिक्स आ गए हैं एंड हमने 5 कंप्लीट कर लिए हैं और सिर्फ एक ही रह गया है, which is your concentration terms. तो let's start with the new topic which is your concentration terms, ठीक है। कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स समझने के लिए हमें छोटी-छोटी चीजें अंडरस्टैंड करनी है। जस्ट अ सेकेंड, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Okay, so now let's study this. तो बेटा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में हम सबसे पहले पढ़ेंगे सोल्यूशन के बारे में, है ना। तो क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स जो होती है वो सोल्यूशन की होती है, तो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन सोल्यूशन के बारे में मैम से सुन लीजिए। सोल्यूशन क्या होता है? सोल्यूशन ना एक होमोजेनस मिक्सचर होता है। अब होमोजेनस मिक्सचर मैम ये ना चीजें समझ नहीं आ रही बेटा। मिक्सचर वो होता है जिसमें दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट्स हो, ठीक है।
अब वो दो या दो से ज्यादा कंपोनेंट्स की आप अमाउंट जो है वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप एक मिक्सचर को डिफाइन करोगे तो आप कहोगे कि एक मिक्सचर के कंपोनेंट्स की अमाउंट को हम चेंज कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता कि दो ग्राम चीनी ही डलेगी तो ही आप उसको मिक्सचर कह सकते हो, नहीं, दो ग्राम की जगह अगर तीन ग्राम चीनी भी डाल दोगे तो भी वो मिक्सचर ही होगा। जब तुम चाय बनाते हो तो चाय एक मिक्सचर ही होता है जिसके अंदर किसी को ज्यादा मीठा पसंद है तो वो ज्यादा मीठा डाल लेता है, किसी को कम मीठा पसंद है तो वो कम मीठा डाल लेता है। समझ रहे हो कि नहीं? यस। तो चाय is an example of mixture, ठीक है, जिसमें हम अपनी मर्जी से चाय पत्ती डालते हैं, अपनी मर्जी से पानी डालते हैं, और इसीलिए किसी के हाथ की चाय अच्छी होती है और किसी के हाथ की चाय अच्छी नहीं होती, ठीक है। यस, तो मिक्सचर तो मैम समझ आ गया। अब ये वाला शब्द समझा दो, होमोजेनस। होमोजेनस क्या होता है? तो बेटा होमोजेनस का मतलब होता है कि एक बार जब आपने मिक्सचर बना लिया उसके बाद में, अब मुझे एक बात बताओ, जब मान लो तुमने चाय बना ली, तुमने सब कुछ मीठा वगैरह सब डाल लिया, अब तुम्हारे पास में चाय की प्याली आ गई है, ये चाय की प्याली आपके सामने है, ठीक है, ये कप बना दिया मैंने, काफी बुरी ड्राइंग है मेरी बट ठीक है, ये आपकी चाय है, सही है, ठीक है। अब इस चाय बनने के बाद क्या आप यहां से अगर चम्मच से चाय निकालोगे तो इसका एक पर्टिकुलर टेस्ट होगा, ठीक है मैम। अगर आप यहां से चाय निकाल लो तो उसका भी टेस्ट सेम ही होगा, और अगर आप यहां से चाय निकाल लो तो उसका भी टेस्ट सेम ही होगा। इसका मतलब है कि मैम हम चाय कहीं से भी निकाल लें, एक बार जब मिक्सचर बन गया उसके बाद में वो पूरा का पूरा मिक्सचर जो है वो हर जगह पे सेम है, हर जगह पे उसकी कॉम्पोजिशन सेम है। ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ पे तो मीठी ज्यादा मीठी लग रही है, यहाँ पे कम मीठी लग रही है, नहीं, ऐसा नहीं होता है। आप बनाते हुए भले ही कम ज्यादा कितना भी कर लो, लेकिन एक बार बन जाता है उसके बाद में उसकी कॉम्पोजिशन जो होती है वो यूनिफॉर्म होती है, तो उसे कहते हैं होमोजेनस। तो हम जो सॉल्यूशंस की बात करेंगे बेटा वो होंगे homogeneous mixtures of two और मोर देन टू कंपोनेंट्स। हम मोस्ट ऑफ द केसेस में कोशिश करेंगे बाइनरी सोल्यूशन की ही बात करें, ठीक है। बाइनरी सोल्यूशन का मतलब होता है जब दो कंपोनेंट्स होते हैं। पहुंचेंगे वहां पे भी पहुंचेंगे, टेंशन मत लो। ये क्लियर हुआ इतना पॉइंट, चलो आगे बढ़ते हैं। Next my dear students, components. Components में मेजरली हम दो में डिवाइड करते हैं, सल्यूट या सॉल्वेंट। अब मान लो तुम नींबू पानी बना रहे थे, ठीक है, तो तुमने पानी लिया, तुमने उसमें चीनी भी डाली, तुमने उसमें नमक भी डाला और तुमने उसमें नींबू भी डाला, ठीक है। तो बेसिकली तुमने टोटल चार कंपोनेंट्स डाले। हाँ, अब एक सोल्यूशन बन गया। हाँ मैम बिल्कुल बन गया। अब बेटा उन चार कंपोनेंट्स को आप मेजरली दो में डिवाइड कर सकते हैं, मतलब दो नामों में डिवाइड कर सकते हैं, सल्यूट और सॉल्वेंट। अब इसमें से मैम सॉल्वेंट कौन सा होता है, सल्यूट कौन सा होता है, हमेशा याद रखना जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनकी आप अमाउंट को मेजर करोगे, और बेटा केमिस्ट्री में अमाउंट हमेशा मोल्स से मेजर होती है, ठीक है।
तो जिसके मोल्स सबसे ज्यादा, जिसके मोल्स सबसे ज्यादा वो हमेशा होगा सॉल्वेंट। आपके पास चार कंपोनेंट्स है, आपके पास पांच है, आपके पास दस कंपोनेंट्स हैं, जिस कंपोनेंट के मोल्स सबसे ज्यादा होंगे वो आपका सॉल्वेंट होगा, ठीक है। Yes, a solution has only one solvent. दूसरी जो बात इंपॉर्टेंट है वो ये है कि सॉल्वेंट हमेशा एक ही होता है, उसके अलावा जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं आप उन सभी को सल्यूट कहते हो। समझ आया? समझ आया? यस मैम। सॉल्वेंट एक होगा, ठीक है, बाकी के सारे सल्यूट होंगे, और जिसके मोल सबसे ज्यादा होंगे वो हमारा सॉल्वेंट होगा, ठीक है। यस, परफेक्ट। तो a solution has only one solvent but more one और मोर देन वन सल्यूट, लिख लेना साथ साथ। Now the component having the maximum number of moles is known as your solvent, कोई दिक्कत नहीं है। यस मैम। चलो अब बेटा इसके बाद में, इसके बाद में आपको बार-बार जब भी आप कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ोगे तो आपको एक्वस सॉल्यूशन वर्ड लिखा हुआ मिलेगा। तो ये एक्वस सॉल्यूशन का मतलब क्या है मैम? बेटा एक्वस सॉल्यूशन आपको डायरेक्टली इंफॉर्मेशन देता है कि जो भी आपका सॉल्यूशन है उसमें आपका सॉल्वेंट जो है वाटर है। एग्जाम्पल के तौर पर aqueous NaOH solution, aqueous H2SO4 solution, जब ऐसे लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब है कि सॉल्वेंट जो है वो हर केस में वाटर है, ठीक है। और सल्यूट फर्स्ट वाले केस में NaOH है और दूसरे वाले केस में H2SO4 है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट मतलब फाइंड आउट कर सकते हो सल्यूट और सॉल्वेंट, ठीक है, परफेक्ट, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सल्यूट क्या करता है, अब मुझे एक बात बताओ, आपने पानी लिया, पानी को हम सॉल्वेंट कहते हैं, ठीक है। अब उस पानी के अंदर अगर आप चीनी डाल दो तो आपका सोल्यूशन मीठा हो जाता है, है ना। हाँ, अगर आप उसी पानी के अंदर नमक डाल दो तो आपका सोल्यूशन नमकीन हो जाता है। हाँ, तो यानी कि क्या आप एक चीज देख रहे हो, सॉल्वेंट खुद से कुछ नहीं कर रहा, उसके अंदर किस तरह का सल्यूट आ रहा है वो डिसाइड कर रहा है कि आपका सोल्यूशन कैसा होगा, मीठा होगा, नमकीन होगा, एसिडिक होगा, बेसिक होगा, वो सब चीजें जो है वो सल्यूट डिसाइड करता है। सॉल्वेंट क्या करता है, वो बस चुपचाप एक मीडियम प्रोवाइड कर देता है, एक रास्ता दे देता है जिसके अंदर सल्यूट आके अपनी रिएक्शन करता है, ठीक है। तो सल्यूट एक्चुअली रिएक्टिव पार्ट होता है, तो इसीलिए यहां लिखा हुआ है that solute is the reactive part and solvent provides the medium for the reaction, ठीक है। The amount of solute in a solution is represented by the concentration of the solution. अब यहां से आती है सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसको समझने के लिए आपको हम कुछ दिखाना चाहेंगे, ठीक है। अच्छा इधर है, तो अगर आप यहाँ पे इन महाशय को देखेंगे तो बेटा इन महाशय की हाइट की बात कर लेते हैं, ठीक है, या फिर तुम अपनी हाइट की बात कर लो, तुम खुद सोचो कि तुम्हारी हाइट क्या है, ठीक है। मैं कैलकुलेशन आसान करने के लिए इनकी हाइट को मान लेती हूँ सिक्स फीट, ठीक है।
लेट्स से कि इन महाशय की हाइट सिक्स फीट है, ठीक है, ओके। अब अगर वो सिक्स फीट है तो वो अप्रोक्सीमेटली 180 सेंटीमीटर्स होगी, अप्रोक्सीमेटली 1.8 मीटर्स होगी, है ना। हाँ बेटा, ये तीनों ना इसी एक इंसान की हाइट है। हाँ मैम, लेकिन, लेकिन अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ छह आ रहा है, यहाँ पे 180 आ रहा है, यहाँ पे 1.8 आ रहा है। तो इसका मतलब है ये जब जब मैं हाइट इसकी मेजर कर रही हूँ अलग-अलग तरह से, तो ये लंबा और छोटा होता जा रहा है। नहीं, ऐसा थोड़ी होता है, हाइट तो हाइट ही रहती है ना, वो बदलती थोड़ी है मैम। आप भी कैसी बातें कर रहे हो, आप जब अलग यूनिट यूज करोगे तो सेम हाइट को आप अलग-अलग तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हो, बंदा थोड़ी चेंज हो जाएगा, उसकी हाइट तो सेम रहेगी ना, ऐसा थोड़ी है कि लंबा हो जाएगा और छोटा हो जाएगा, नहीं ना। तो बस इसी को समझना है, इसी को समझना है। जैसे बेटा आप एक हाइट को अलग-अलग यूनिट्स में मेजर कर सकते हो और वैल्यू जो होती है वो अलग-अलग आती है, सेम उसी तरह से बेटा जब आप एक सोल्यूशन को मेजर करते हो तो आप उसको अलग-अलग तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हो। कैसे? जैसे कि आप कह सकते हो कि moles of solute in moles of solvent, ठीक है। आप ऐसे कह सकते हो कि भाई कितने मोल्स ऑफ सल्यूट है कितने मोल्स ऑफ सॉल्वेंट में, ठीक है। या फिर आप बता सकते हो कि कितने ग्राम्स ऑफ सल्यूट है इन लीटर ऑफ सॉल्वेंट। यानी कि बेटा आप ना अलग-अलग तरह से एक ही सोल्यूशन को रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। और ये जो अलग-अलग तरह से रिप्रेजेंट करते हैं हम सोल्यूशन को, उन्हीं को कहा जाता है कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स। और इसीलिए ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आपस में एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट भी होती हैं। क्लियर? यस। चलो तो अब हम ये अलग-अलग कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को पढ़ना शुरू करेंगे। The concentration of the same solution can be represented by different units of concentration. हम बहुत सारी यूनिट्स पढ़ेंगे, हम कंसंट्रेशन टर्म पढ़ेंगे, मोलैरिटी हम पढ़ेंगे, molality, mole fraction, mass by mass percentage, mass by volume percentage, uh, volume by volume percentage, parts per million, parts per billion, तो बहुत सारे तरह के कंसंट्रेशन टर्म्स हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। यस, तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट है, जिससे सबसे ज्यादा सवाल आते हैं, that is your molarity. And बेटा इसको रिप्रेजेंट किया जाता है कैपिटल एम से, हमेशा मोलैरिटी को कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। मोलैरिटी होता क्या है? मोलैरिटी आपको ये इंफॉर्मेशन देता है कि कितने मोल्स ऑफ सल्यूट प्रेजेंट है आपके वन लीटर ऑफ सोल्यूशन में, ठीक है। तो it is the number of moles of solute present per litre of solution. एक लीटर ऑफ सोल्यूशन में कितने मोल्स ऑफ सल्यूट आपके प्रेजेंट है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे समझो, मान लो मैंने तुम्हें इस तरीके से एक कंटेनर दिया और यहाँ पे एक और कंटेनर दे दिया, ठीक है। यस, इसके अंदर मैंने डाले टू मोल्स, ठीक है, वन लीटर सोल्यूशन में। यहाँ था मेरे पास फोर लीटर सोल्यूशन और इसके अंदर मैंने डाले टू मोल्स, ठीक है। हाँ, तो अब आपको मेरे को दोनों केसेस में मोलैरिटी बतानी है, ठीक है। तो ये फोर लीटर सोल्यूशन है, ये भी फोर लीटर सोल्यूशन है और वो मेरे सोल्यूट के मोल्स हैं। तो आप कहोगे मैम यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूं तो एक लीटर सोल्यूशन में दो मोल्स डल रहे हैं, अगर एक लीटर सोल्यूशन में दो मोल्स हैं तो मोलैरिटी वही तो होता है कि वन लीटर में कितने मोल्स ऑफ सोल्यूट हैं। तो मैम यहाँ पे हम कहेंगे कि मोलैरिटी जो है वो टू मोलर है। क्यों? क्योंकि एक लीटर सोल्यूशन में दो मोल्स प्रेजेंट है। वहीं पे अगर तुम टू यहाँ पे देखोगे तो तुम कहोगे मैम फोर लीटर सॉल्यूशन में टू मोल्स हैं, तो वन लीटर सॉल्यूशन में two upon four which is equal to one upon two moles होंगे। तो मैम ये जो सोल्यूशन है उसकी मोलैरिटी जीरो पॉइंट फाइव मोलर है, ठीक है। यस, तो ये तरीका होता है मोलैरिटी फाइंड आउट करने का, ठीक है। अब बेटा इसका ना एक फॉर्मूला भी होता है, तो वो फॉर्मूला भी हमें पढ़ना पड़ेगा क्योंकि फॉर्मूलाज तो हमेशा ही हमें देखने ही हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन करेंगे, पहले आप, अ, यहाँ पे लिख लो। तो अब हम यहाँ पे फॉर्मूला लिखते हैं मोलैरिटी का। तो मोलैरिटी का फॉर्मूला होता है बेटा मोल्स ऑफ सोल्यूट। अब फ्यूचर में हम इसको एन से रिप्रेजेंट करेंगे तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है, divided by volume of solution in litres, ठीक है। ये है आपकी मोलैरिटी। अब इसको बेटा अभी हम ये पढ़ के आए हैं कि मोल्स ऑफ सोल्यूट मास की टर्म्स में है, कैसे लिख सकते हैं, तो इसको थोड़ा और ओपन करके भी लिखा जाता है। तो मोलैरिटी का एक और फॉर्मूला बनता है मोल्स, सॉरी यस, तो ये हो जाएगा given mass upon molar mass. Moles of solute है तो given mass upon molar mass upon, मान लो तुम्हारी सोल्यूशन की वॉल्यूम जो है वो तुम्हारे पास मिलीलीटर्स में है तो तुम्हें उसे थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। यस, तो यहां से बेटा मोलैरिटी का एक नया फॉर्मूला आता है, that is given mass upon molar mass into thousand upon volume of solution in millilitres, ठीक है। यस, तो ये कुछ फॉर्मूलाज हैं जो आपको यूज करने पड़ते हैं। So this is how you are going to solve the questions. मैं ये नहीं कह रही हूँ कि तुम ये वाला फॉर्मूला याद करो, अगर तुम्हें मोल्स निकालना आता है तो तुम्हें ये फॉर्मूला की क्या जरूरत है, है ना। यस, चलो इसके बाद में, इसके बाद में आपसे पूछा जाता है कि यूनिट बता दो, यूनिट ऑफ मोलैरिटी। तो बेटा हमें पता है कि it is moles per litre, यानी कि यूनिट हो जाएगी mole litre inverse, mole litre inverse, ठीक है। Yes, this is everything about molarity, this is everything about molarity, ठीक है। हम्म।
अगर ये आपको समझ आया है तो इसके बाद बेटा यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा, क्या ना थोड़ी सी जगह का क्रंच है तो यहीं पे लिख के मैं तुम्हें समझाती हूँ। अगर, अगर तुम्हें कभी ऐसा कुछ इन्फॉर्म कर दिया जाए, let's say you have 2 molar aqueous NaOH solution, तो आप इससे क्या-क्या चीजें स्टडी कर सकते हो, अब मैं आपको वो सिखा रही हूँ, ठीक है। मैम सबसे पहले तो मुझे समझ आ गया कि मेरा सॉल्वेंट जो है वो क्या है, दिखाई दे रहा है वाइट? नहीं, बिल्कुल नहीं दिख रहा है, तो हम ब्लू ले लेते हैं। तो यहाँ पे बेटा आपका जो सॉल्वेंट है वो क्या है, वाटर है। कैसे पता चला? एक्वस वर्ड देखते ही मुझे पता लग गया, ठीक है। उसके बाद में मैम अगर आप हमसे पूछोगे तो सल्यूट जो है वो मेरा NaOH है, ये भी मुझे दिखाई दे गया, ठीक है। इसके अलावा आप और क्या पढ़ सकते हो, जो ये 2 मोलर है ये आपको बता रहा है कि 2 मोल्स आपके सल्यूट के, सल्यूट क्या है, NaOH, दो, दो मोल्स NaOH जो है वो मेरे प्रेजेंट है 1 लीटर सोल्यूशन में। किसमें? 1 लीटर सोल्यूशन में। तो मैम हमने इतनी सी इंफॉर्मेशन से ये सब चीजें कैलकुलेट कर ली हैं कि सल्यूट क्या है, सॉल्वेंट क्या है, कितने मोल्स ऑफ सल्यूट प्रेजेंट है 1 लीटर सोल्यूशन में, ठीक है। NaOH का molar mass ना 40 ग्राम्स पर मोल होता है, ठीक है। तो अगर 2 मोल्स हैं तो आप ये भी कह सकते हो that 2 into forty which is equal to 80 grams of NaOH आपके प्रेजेंट है 1 लीटर सोल्यूशन में। तो इस तरीके से आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। I hope यहाँ तक क्लियर है। तो इसको लिख लो बेटा, फिर आगे बढ़ेंगे क्योंकि इसी को सॉल्व कर देखेंगे तो आगे के क्वेश्चंस सॉल्व हो पाएँगे। I hope लिख लिया होगा पॉज करके। अब आपको ये क्वेश्चन करना है, try to do the question, बहुत आसान क्वेश्चन है। You have 2 moles of HCl dissolved in water to make 4 litre aqueous solution. तो मैम हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि वॉल्यूम सोल्यूशन की लीटर्स में हमें दी हुई है 4 लीटर, और मैम हमारा सल्यूट जो है वो HCl है और उसके मोल्स हमें दिए हुए हैं 2, ठीक है। Yes, 4 litre aqueous solution, the molarity of the solution is. अरे बहुत आसान है, मोलारिटी क्या होता है? Moles of solute upon volume of solution in litres. 2 upon 4 which is equal to 1 upon 2 which is equal to 0.5 molar. तो 0.5 मोलर यानी कि ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। बढ़िया, बहुत आसान था। यस, तो ये लिखेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन बेटा, अगला क्वेश्चन अब मैम आपको होमवर्क देगी क्योंकि you have to solve the question, ठीक है। कहता है if a mixture of 46 grams of C two H five O H, molar mass आपको 46 दिया हुआ है, is dissolved in water to make 200 M L solution, the molarity of the solution is. चलो मैं ही करा देती हूँ, ठीक है।
तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये हमारा सॉल्यूट है, हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, और हमें सोल्यूशन की वॉल्यूम जो है वो 200 ml दी हुई है। तो मैम पहले तो मैं मोल्स ऑफ सोल्यूट निकाल लूं, C two H five O H, given mass है मेरे पास 46 और मैम molar mass भी मुझे दिया हुआ है 46, तो यानी कि नंबर ऑफ मोल्स आ गए 1। वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन अगर हम बात करें तो हमें ना 200 ml दिया हुआ है, लेकिन हमें कैसे चाहिए, ml नहीं चाहिए, लीटर्स चाहिए। तो यानी कि this will be 200 upon 1000 which is equal to 1 upon 5 litres. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको मोलैरिटी फाइंड आउट करनी है तो moles of solute upon volume of solution litres के अंदर, यानी कि 1 upon 1 upon 5 which is equal to 5 molar. तो 5 मोलर यानी कि ऑप्शन डी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इजी? यस। चलो आगे बढ़ते हैं। Okay, class goes well until molarity comes up, क्योंकि मोलैरिटी में बहुत सारी चीजें आएँगी। अभी तो मोलैरिटी शुरू हुआ है, ठीक है, ऐसी हालत हो गई होगी अब तक क्योंकि इतनी लंबी क्लास आपने ली है, बट कोई बात नहीं, पढ़ना है तो कुछ कुछ तो मेहनत करनी ही पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है। 1 litre solution of a solute X has molarity 3 molar, ठीक है। तो अब कहता है, इस क्वेश्चन को ट्राई करना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो कहता है कि आपके पास में सोल्यूशन की वॉल्यूम आपको दी हुई है 1 लीटर, ठीक है, हाँ। उसके बाद में ऑफ सॉल्यूट एक्स, आपको सॉल्यूट कोई एक्स दिया हुआ है और मोलैरिटी आपको दी है 3 मोलर, ठीक है। If the solution contains 180 grams of solute, यानी कि जो भी सॉल्यूट है उसका मास आपको 180 ग्राम्स दिया हुआ है, आपको बताना है कि सॉल्यूट क्या है। तो बेटा इसका मतलब है सॉल्यूट को आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, अगर आप सॉल्यूट का molar mass find out कर लो, है ना, यस। जो भी molar mass आएगा वो इन चारों में से जिसके molar mass से मैच कर गया वो आपका करेक्ट आंसर है। ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve O six, तो बेटा ये जो मास होगा वो 180 ग्राम्स होगा, है ना, यस। सिमिलरली आप बाकी सबके निकाल लो, मैं आपको फॉर्मूलाज बता देती हूँ। Ethanol is C two H five O H, हालाँकि आपको ये भी पता होना चाहिए। Urea is N H two C double bond O N H two, ठीक है, and you have sucrose C twelve H twenty two O eleven, ठीक है, क्लियर। चलो अब पहले इसको सॉल्व करते हैं, फिर इनके molar मासेस से मैच करेंगे। अगर आपको मोलैरिटी और वॉल्यूम दी है तो क्या आप मोल्स ऑफ सोल्यूट निकाल सकते हैं? मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम से आ जाएगा 3 इंटू वन, यानी कि 3 मोल्स जो हैं वो आपके मोल्स ऑफ एक्स आ गए, है ना। हाँ, आपको पता है दैट मोल्स ऑफ एक्स जो है वो given mass of X upon molar mass of X के बराबर होंगे। यस मैम, तो molar mass ऑफ एक्स किसके बराबर हो जाएगा? Given mass of X upon moles of X के। गिवन मास कितना है? 180, ठीक है, और मोल्स हमने अभी कैलकुलेट कितने, थ्री, तो ये आ गया आपका सिक्सटी ग्राम्स। तो यानी कि बेटा जो molar mass आ रहा है वो 60 ग्राम्स पर मोल आ रहा है। तो आपको फाइंड आउट करना है कि इनमें से 60 ग्राम्स पर मोल molar mass किसका है। 180 तो बिल्कुल नहीं है, अगर ये नहीं है तो ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे तो C six H twelve O six है जिसका 180 मास है, इसका तो इससे भी ज्यादा होगा। यानी कि मैम ये और ये तो बिल्कुल भी हमारे आंसर्स हो ही नहीं सकते। अब इनके मोलर मासेस कैलकुलेट कर लो, twelve twelve twenty four plus sixteen plus six, ठीक है, तो सिक्स सिक्स ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन सिक्स और वन और फोर्टी सिक्स आ रहा है इसका मास तो, ठीक है, सिक्सटी तो नहीं आ रहा। यहाँ पे अगर देखोगे तो twenty eight plus twelve plus sixteen plus four, तो टेन टेन ये जीरो टू, यस ये आ रहा है सिक्सटी, तो यानी कि ऑप्शन सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, यस। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं मोलैरिटी के अंदर। I hope आपको ये क्लियर है, परफेक्ट। तो इसे लिख लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ओके, तो बेटा अब आपके सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। ट्राई करो इस क्वेश्चन को खुद से करने का, अगर हो गया तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं तो मैं आपको करवाऊंगी। हम्म, let's try to do this question, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखें तो बोलता है calculate the molarity of 900 grams of pure water. अब अगर प्योर वाटर है तो उसकी मोलैरिटी कैसे निकालेंगे, उसमें सल्यूट क्या होगा, उसमें सॉल्वेंट क्या होगा। इस टाइप के क्वेश्चंस में बेटा हमेशा आपको सल्यूट भी प्योर बोला होता है ना तो वही सल्यूट होता है, वही सॉल्वेंट ले लो, ठीक है। तो यानी कि मैम प्योर वाटर में हमारा सल्यूट जो होगा वो भी वाटर होगा और सॉल्वेंट जो होगा वो भी वाटर ही होगा, ठीक है, यस परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको बोला हुआ है 900 ग्राम्स ऑफ वाटर, यानी कि सल्यूट 900 ग्राम्स हमें दिया ही हुआ है, तो हम मोल्स ऑफ वाटर निकाल सकते हैं। 900 को डिवाइड कर देंगे 18 से, ठीक है, 18 ग्राम्स पर मोल उसका molar mass होता है। यहां तक तो चीजें क्लियर है, लेकिन मैम मोलैरिटी निकालने के लिए हमें सोल्यूशन की वॉल्यूम चाहिए, हमारा सॉल्वेंट वाटर है। अब बेटा आपका सल्यूट ना, सल्यूट जो है वो भी सेम ही है, तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि जो भी आपके सॉल्वेंट की वॉल्यूम है वही बेटा आपके सोल्यूशन की भी वॉल्यूम होगी, ठीक है। लेकिन हमें अभी भी वॉल्यूम निकालनी है, हमें तो मास पता है, तो हम वॉल्यूम कैसे निकाल सकते हैं। गौर से देखो तो आपको वाटर की डेंसिटी पता होती है, है ना, और हमें पता है that density is equal to mass upon volume, तो वॉल्यूम हो जाएगा मास अपॉन डेंसिटी।
है ना। मास कितना है 900 और डेंसिटी कितनी है 1, तो यानी कि 900 ml जो है वो क्या आ गया, वॉल्यूम आ गई। और अगर ये वॉल्यूम वाटर की है तो यही वॉल्यूम सोल्यूशन की भी है। यस मैम, तो यहाँ से आप कह सकते हो दैट वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन जो है वो आ गया मेरे पास 900 ml। अब अगर मैं मोलैरिटी कैलकुलेट करूँ तो molarity is moles of solute, solute के मोल्स हैं ये रहे, अ, 900 upon 18 divided by volume of solution in litres. Solution की वॉल्यूम मिलीलीटर्स में 900 है तो 1000 से डिवाइड कर देते हैं, तो मैम 900 अपॉन 1000, राइट? यस, 900 से 900 गया, 1000 upon 18 which is equal to 55.5 molar जो है वो आपका फाइनल मोलैरिटी आ जाएगा, ठीक है। यस, तो यानी कि 55.5, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है नोट करने वाली बात वो ये है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। ईयर आई थिंक वो मेंशन करना भूल गए, but it is a previous year question. Water का कुछ भी अमाउंट ले लो, चाहे 900 ग्राम ले लो, चाहे 200 ग्राम ले लो, चाहे 1 ग्राम ले लो, चाहे 1000 ग्राम ले लो, चाहे 5000 ग्राम ले लो, प्योर वाटर की मोलैरिटी आपकी हमेशा 55.5 आएगी। कैलकुलेट करके देख लेना, ठीक है, कैलकुलेट करके देख लेना, कोई भी मास हो, क्योंकि वो मास तो कैंसिल ही हो जाता है ना, तो हमेशा मोलैरिटी प्योर वाटर की 55.5 ही आती है। ओके परफेक्ट, चलो लिख लिया, लिख लो और फिर आगे बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट जो टॉपिक आता है मोलैरिटी पे वो है कि टेम्परेचर पे मोलैरिटी, टेम्परेचर का मोलैरिटी पे क्या इफेक्ट पड़ता है। अब बेटा ध्यान से सुनना, मोलैरिटी जो होती है वो होती है moles of solute upon volume of solution in litres. जब भी आपके कोई भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म में वॉल्यूम का फैक्टर आता है तो आपको पता है कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो वॉल्यूम घटती है, यानी कि वॉल्यूम अगर चेंज होती है तो फिर मोलैरिटी भी चेंज होगी। तो कोई भी ऐसा कॉन्सेंट्रेशन टर्म जिसके अंदर वॉल्यूम का फैक्टर आएगा वो बेटा टेम्परेचर डिपेंडेंट होगा। मास पे कोई खास डिफरेंस पड़ता नहीं है, तो इसीलिए मोल्स जो है वो टेम्परेचर से अफेक्ट नहीं होते, पर वॉल्यूम टेम्परेचर से अफेक्ट होती है, ठीक है। तो ये आपकी एक ट्रिक है कि जितने भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हैं उनके अंदर जिसमें भी वॉल्यूम का फैक्टर आता है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट फैक्टर होता है, होता है, ठीक है, वो टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। तो क्योंकि यहाँ वॉल्यूम आ रहा है तो हम कह सकते हैं that molarity is temperature dependent. तो मोलैरिटी जो है वो आपकी टेम्परेचर डिपेंडेंट है। ओके, यस। आगे जब कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स और पढ़ेंगे तो मैं हर कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आप, आपसे पूछूँगी कि क्या वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है या नहीं, ठीक है। लिख लो इसको, आगे बढ़ेंगे फिर।
अब ये क्वेश्चन कर दो, which of the following statement is correct regarding molarity. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट मोलैरिटी के लिए करेक्ट है। ठीक है, वन बाय वन सारे पढ़ते हैं। फर्स्ट कहता है molarity shows number of moles of solute present in 1 litre of solution. Absolutely right, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। Next, molarity changes with temperature. बिल्कुल मोलैरिटी के अंदर वॉल्यूम का फैक्टर आता है तो वो बिल्कुल चेंज होगी टेम्परेचर के साथ। So yes, it is a temperature dependent factor. Molarity of pure water is 55.5 molar. Yes, आप कितने भी ग्राम्स ले लो वो हमेशा 55.5 मोलर रहेगी। तो अगर तीनों करेक्ट हैं तो all of them are correct, so option D will be your correct answer. I hope यहां तक सबको क्लियर है। Now, now my dear students, let's talk about mixing of solutions. अब मिक्सिंग ऑफ सॉल्यूशंस से मेरे कहने का क्या मतलब है, कंसिडर करो कि आपके पास में दो सॉल्यूशन है, एक ये रहा जिसकी मोलैरिटी M1 है, वॉल्यूम V1 है, ठीक है, और उसके फिर नंबर ऑफ मोल्स N1 होंगे, और ये वाले सोल्यूशन को एक और सोल्यूशन के साथ हमने मिक्स कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा मोलैरिटी है M2, वॉल्यूम है V2 और नंबर ऑफ मोल्स है लेट अस से N2। जब आप इन दोनों सॉल्यूशंस को मिक्स कर दोगे तो एक फाइनल सॉल्यूशन बनेगा और आपको मुझे इस फाइनल सॉल्यूशन की मोलैरिटी बतानी है। इस फाइनल सॉल्यूशन की मोलैरिटी क्या होगी, तो ये बात आपको बतानी है। अब आपके मन में, बहुत से स्टूडेंट्स के मन में ये आएगा कि मैम आप ऐसे करो M1 और M2 को ना डायरेक्टली ऐड कर दो, तो जो M मिक्सचर होगा वो क्या हो जाएगा, M1 प्लस M2। बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कभी पॉसिबल नहीं होता कि आप दो सॉल्यूशंस की मोलैरिटीज को डायरेक्टली ऐड कर दो, ठीक है। इसके पीछे रीजन होता है, बट ये आपको अभी जानने की जरूरत नहीं है, इस चैप्टर में इसका कोई लेना देना नहीं है, बट स्टिल मैं आपको इतना बता सकती हूँ कि आप मोलैरिटीज को डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। आप मोल्स ऑफ सॉल्यूट को ऐड कर सकते हो, आप वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशंस को ऐड कर सकते हो, लेकिन डायरेक्टली मोलैरिटीज ऐड नहीं होती है, ठीक है, ओके। तो मैम फिर हम क्या करेंगे, कुछ नहीं बेटा, अब एक बात सोचो, यहाँ पे जो मोल्स ऑफ सॉल्यूट हैं और यहाँ पे जो मोल्स ऑफ सॉल्यूट हैं वो दोनों यहाँ पे आ रहे हैं, तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं कि जो आपका एम मिक्सचर होगा वो आपका total moles upon total volume के इक्वल होगा। तो आपको बस ये कैलकुलेट करना है, ठीक है, यस। अब मेरी बात यहाँ से ध्यान से सुनो, अगर यहाँ इस मिक्सचर के मोल्स ऑफ सॉल्यूट की बात करें तो M one into V one के इक्वल होगा, मानते हो कि नहीं? यस मैम। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसके मोल्स जो होंगे वो M two into V two के इक्वल होंगे, यस मैम। अब ये दोनों मोल्स जो हैं वो इस सोल्यूशन के अंदर प्रेजेंट होंगे, तो टोटल मोल्स किसके बराबर हो जाएंगे, this will be equal to N one plus N two divided by total volume क्या होगी, इसकी वी वन वॉल्यूम है, इसकी वी टू वॉल्यूम है, तो ये दोनों मिक्स होके यहाँ पे चली जाएंगी, तो यानी कि ma'am V one plus V two, हाँ कि नहीं? यस, बस हो गया, फॉर्मूला आ गया। एम मिक्सचर जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, अब देखो एन वन की वैल्यू क्या दी हुई है, N one की वैल्यू क्या दी हुई है, ध्यान से देखो, एम वन वी वन, तो पुट कर दो M one V one plus M two V two divided by V one plus V two. ये फॉर्मूला आपको बहुत ही सारी जगहों पे लिखा हुआ मिल जाता है, है ना? यस, तो ये फॉर्मूला होता है मोलैरिटी फाइंड आउट करने का एक मिक्सचर की। बट मैं नहीं चाहती कि आप फॉर्मूला रटो, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूला रटते हैं तो फिर हर टाइप के क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं। You have to understand the concept कि जब भी हम किन्हीं सोल्यूशंस को मिक्स करते हैं तो उनके सल्यूट्स को हम, मोल्स ऑफ सल्यूट्स को हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, उनकी वॉल्यूम्स को हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बट डायरेक्टली मोलैरिटीज को हम ऐड नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगर फॉर्मूला पसंद है तो ये कर लो, वरना कॉन्सेप्ट समझ लो, फिर तुम्हारे क्वेश्चंस चुटकी में होने लगेंगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, इसको लिख लो। एक क्वेश्चन मैम करेगी और दूसरा क्वेश्चन आपको होमवर्क मिलेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कहता है that you have 0.1 molar 400 ml NaOH solution mixed with 800 ml for 0.4 molar NaOH solution, calculate the molarity of the resulting mixture, ठीक है। तो वही चीज है भाई, हमारे पास एक कंटेनर है जिसमें 0.1 मोलर सोल्यूशन है और 400 ml, अ, हमारे पास में सल्यूट, अ, सॉरी वॉल्यूम है। इधर अगर आप देखोगे तो 0.4 मोलर आपके पास सोल्यूशन है, 800 ml आपके पास में इसका मिक्सचर, अ, वॉल्यूम है और ये फाइनल मिक्सचर आपका बन रहा है। तो आपको सबसे पहले मोल्स ऑफ सल्यूट निकालने हैं। अब एक चीज बताऊं बेटा, मोल्स जब लीटर वॉल्यूम लीटर में होती है तो मोल्स कैलकुलेट होते हैं। अब कैलकुलेशन आसान इसलिए कर लेते हैं क्योंकि ज्यादातर वॉल्यूम आपको मिलीलीटर्स में मिलती है। तो अगर मिलीलीटर्स में वॉल्यूम मिलती है तो हम क्या कर सकते हैं, हम मिली मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। मतलब कि जब आप मोल्स कैलकुलेट करते हो ना वॉल्यूम को मिलीलीटर में लेके, तो उसको मिली मोल्स कह देते हैं, ठीक है। मैं दिखाऊंगी क्या कितना फायदा होता है उसका। तो वॉल्यूम को मिलीलीटर्स में लेके मैं अगर मोल्स कैलकुलेट कर रही हूँ तो उन्हें मिली मोल्स कहेंगे। तो 0.1 इंटू 400, तो कैलकुलेशन बड़ी आसान हो गई, 40 मिली मोल्स आ गए, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरे मिली मोल्स जो होंगे वो कितने हो जाएंगे, 0.4 into 800 which is equal to, uh, 32, तो 320, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? नहीं। तो ये आपके मिली मोल्स आ गए। तो अगर आप यहाँ पे फाइनल मोलैरिटी निकालोगे तो फाइनल मोलैरिटी में हम कहेंगे moles total upon volume total, ठीक है। तो टोटल मोल्स कितने हैं, ये और ये दोनों को ऐड कर दो, यानी कि मैम 40 प्लस 320, और ये क्या है बेटा आपके मिली मोल्स हैं। ये बात तो आपको समझ आ रही है, मिली मोल्स हैं, यस। डिवाइड कर दो टोटल वॉल्यूम से, इस बार वॉल्यूम को भी मिलीलीटर्स में ही ले लो, तो यानी कि 800 प्लस 400, यानी कि मैम 400 प्लस 800, ठीक है। ये भी क्या है, मिली लीटर्स है, है ना। हाँ, तो यहाँ पे ना इस मिली से ये मिली डायरेक्टली कैंसिल हो जाता है। देखा कैलकुलेशन कितनी आसान हो गई, यस। बस फिर यहाँ से सॉल्व कर लो, 360 अपॉन 12 हाँ ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है, ये कैंसिल हुआ, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टी सिक्स, थ्री आ गया और ये आ गया टेन, तो जीरो पॉइंट थ्री मोलर जो है वो आपका फाइनल मोलैरिटी आ गया सोल्यूशन का। तो मिली मोल्स का फायदा ये होता है कि जब आप मिक्स कर रहे होते हो तो फाइनल आप मिली से मिली कैंसिल कर देते हो, तो इसीलिए मिली मोल्स कैलकुलेट कर लिया करो और अपनी कैलकुलेशन कर लिया करो, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गया। हमने इसके मोल्स निकाले, इसके मोल्स निकाले, टोटल मोल्स ऐड कर दिए टोटल वॉल्यूम से, तो हमें मिक्सचर की मोलैरिटी मिल गई। आई होप आपको क्लियर है, लिख लो इसको। अगर आपको ये समझ आया तो this is your homework. Exactly same question है, बस जो न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं वो बदल गई हैं। So I hope you can do this question. So this will be your homework question. Okay, एक क्वेश्चन मैम कराएँगे, एक क्वेश्चन को तुम खुद ट्राई करोगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है that is your dilution of solution. अब समझते हैं कि ये डाइल्यूशन ऑफ सोल्यूशन क्या बला है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, अब खुद से सोचना एक नॉर्मल सी चीज है, पहले तो इसका डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। डाइल्यूशन ऑफ सोल्यूशन का मतलब होता है कि आप एक सोल्यूशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट ऐड कर रहे हो, ठीक है। एक सोल्यूशन के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट ऐड कर रहे हो तो उसको डाइल्यूशन कहते हैं। मतलब कि मोल्स ऑफ सॉल्यूट नहीं चेंज हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज हो रहा है, हमारा सॉल्वेंट, ठीक है, यस। तो फिर ऑब्वियसली जब आप वॉल्यूम को चेंज कर दोगे तो फाइनल मोलैरिटी बदल जाएगी, तो फिर नया सोल्यूशन बन जाता है जिसके अंदर सोल्यूट के मोल्स अभी भी सेम है, ठीक है। So dilution is the process of addition of solvent keeping the same amount of solute. In this process the concentration decreases. अब मैं तुम्हें ये चीज का एक बहुत ही एग्जाम्पल देती हूँ जिससे तुम्हें बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। अ, कभी मान लो, कभी मान लो तुम, अ, तुमने क्या किया, चाय बना रहे थे तुम, ठीक है, मतलब ये मेरी, दिस इज मेरी, मेरी रियल स्टोरी है, तो मैं तुम्हें ये बता सकती हूँ। जब मैं छोटी थी तो मेरे पापा ने मुझे बोला कि अ, चाय बना दो, ठीक है। मुझे चाय नहीं बनानी आती थी, उन्होंने मुझे बताया कि इतनी चीनी, इतनी च-, इतनी चीनी डाल दो, इतनी चाय पत्ती डाल दो, ऐसे ऐसे करके चाय बन जाएगी। मैंने कहा ठीक है, उन्होंने मुझे बताया, मैंने वो सब डाल दिया और वो चाय बनना स्टार्ट हो गई, ठीक है। फिर मेरे पापा कोई काम करने लग गए और मैं किचन में चाय का वेट कर रही थी। अब मैंने जो देखा था वो यही था कि जब चाय बनती है तो वो उबल के ऐसे बाहर आती है, बट क्योंकि मैं एक ही कप चाय बना रही थी तो वो उबल के ऊपर तक तो आई पर एकदम बाहर नहीं आई, ठीक है। तो मैं वेट करती रही कि वो चाय उबलेगी उबलेगी उबलेगी, ठीक है। चाय तो उबली नहीं, ठीक है, और वो सिर्फ इतनी सी चाय रह गई, सारा का सारा पानी जो था वो इवेपोरेट हो गया, ओके।
अब जब उस चाय को मैंने कप में डाला तो उस चाय का टेस्ट जो था वो बहुत ही मीठा था, ठीक है, क्योंकि बहुत ही कम सॉल्वेंट के अंदर बहुत ही ज्यादा शुगर थी, तो वो बहुत ही मीठी थी, ठीक है। तो फिर मुझे लगा कि अब ऐसी चाय थोड़ी पापा को दूँगी, तो मैंने क्या किया, मैंने उस चाय के अंदर उस मीठे को कम करने के लिए क्या किया, तुम लोग भी तो यही सोचोगे ना कि मैम और पानी डाल दिया और दूध डाल दिया, है ना, यानी कि हमने सॉल्वेंट और ऐड कर दिया ताकि हम उसको डाइल्यूट कर दें। तो जब आपका सल्यूट जो था शुगर, ठीक है, उसके अंदर अगर आपने और पानी डाल दिया, अगर पानी आपका सॉल्वेंट है मान लो, तो आपने पानी और डाल दिया, तो वो जो शुगर थी वो अब ज्यादा सॉल्वेंट के अंदर चली गई, तो मीठा थोड़ा कम हो गया, मानते हो कि नहीं? हाँ, यस मैम। तो फिर उसी को डाइल्यूशन कहते हैं, तुम्हें समझ आ गया होगा, यस, कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाती है, ये समझ आ जा-, आ गया होगा। अभी मेरी स्टोरी कंप्लीट कर लेते हैं। तो जब मैंने फिर से सब डाला और मैंने चाय बनाने की कोशिश करी, तो फिर भी वो चाय थ्री फोर्थ कप ही बनी और बहुत ही ज़्यादा ऐसे लाल लाल चाय होती है ना, वो वैसे हो गई। फिर मैंने सोचा, मेरे पापा बोल रहे थे कि चाय बन गई कि नहीं, क्या हो रहा है, तो मैंने सोचा कोई बात नहीं, अब मैं ले जाती हूँ। तो फिर मैं वो चाय जैसी भी बनी थी मैं अपने पापा के पास ले गई। तो जब मेरे पापा ने पहली सिप ली और फिर मेरे पापा ने बोला, बेटा घर में चीनी बची है कि खत्म हो गई, इतनी चीनी <laughs> डाल दी थी। So this was my first chai story. तो हाँ, ऐसे ही होता है, ठीक है। तो और इससे तुम I think dilution वाला कॉन्सेप्ट भी समझ गए होगे। So this is something that is dilution, ठीक है। तो चलो, in this process the concentration decreases. I hope you understand that कि डाइल्यूशन से कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होती है। और अब तुम कभी नहीं भूलोगे चाय वाली स्टोरी, ठीक है। चलो now let's try to solve the, अच्छा मैंने तुम्हें डाइल्यूशन का कॉन्सेप्ट नहीं बताया कि कैसे हम डाइल्यूशन के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अब कैसे सॉल्व करना है, इमेजिन करो कि तुम्हारे पास में एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर मोलैरिटी है M1, volume है V1, let us से सल्यूट के मोल्स है N1, ठीक है। N1 मतलब सल्यूट के मोल्स को N ले लो, क्यों N लेंगे अभी मैं बताती हूँ, ठीक है। अब तुमने क्या किया, इस सॉल्वेंट के अंदर, इस सोल्यूशन के अंदर तुमने सॉल्वेंट ऐड कर दिया, तुमने और सॉल्वेंट ऐड कर दिया, ठीक है। हाँ, तो एक नया सोल्यूशन बन गया। अब तुम्हें पता है कि अगर तुमने वॉल्यूम को चेंज कर दिया है तो मोलैरिटी तो चेंज हो गई होगी, यानी कि मैम अब कोई मोलैरिटी M2 हो गई होगी, मानते हो? हाँ। और मैम वॉल्यूम भी चेंज हो गई होगी क्योंकि सॉल्वेंट और ज्यादा ऐड किया है तो वॉल्यूम भी V2 हो गई होगी। लेकिन, लेकिन सल्यूट को तो कुछ हाथ नहीं लगाया, सल्यूट तो पहले जितना था उतना ही अब है, शुगर पहले जितनी थी उतनी ही अब है, मानते हो? यस मैम। तो यानी कि जो मोल्स ऑफ सल्यूट यहाँ पे हैं वही मोल्स ऑफ सल्यूट यहाँ पे होंगे, यस यस। तो मैम यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पे मोल्स ऑफ सल्यूट है M one into V one, let us say ये फर्स्ट इक्वेशन है। मैम यहाँ पे अगर मोल्स ऑफ सल्यूट देखें तो वो होंगे M two into V two, ये मैम हमारी सेकेंड इक्वेशन होगी। और मैम दोनों सॉल्यूशंस के अंदर सल्यूट के मोल्स तो चेंज हो ही नहीं रहे, इसका मतलब है कि वन जो है वो टू के बराबर है, है ना। इसका मतलब है ma'am M one V one is equal to M two V two and this is known as law of dilution. और ये क्या होता है बेटा? लॉ ऑफ डाइल्यूशन। तो ये आपको बहुत सारी जगहों पे लिखा हुआ मिल जाता है कि आप लॉ ऑफ डाइल्यूशन अप्लाई करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्या आपको ये बात समझ आई? आई होप आपको ये समझ आया। इसमें जो मोल्स ऑफ सल्यूट थे और जो फाइनल सोल्यूशन में मोल्स ऑफ सल्यूट थे सेम थे, तो दोनों को मैंने इक्वेट कर दिया और लॉ ऑफ डाइल्यूशन निकाल दिया। इजी? यस। चलो अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन करेंगे तो सारी चीजें और अच्छे से समझ आ जाएँगी। क्वेश्चन कहता है find the final molarity of 1 molar H two S O four solution which is directed to 4 times of its initial volume. वाह क्या सवाल है, वाह क्या सवाल है। ठीक है, ट्राई करो पहले इसको, फिर मेरा सोल्यूशन देखना। M1 हमें दिया हुआ है 1 मोलर, ठीक है, लेट अस से V1 वॉल्यूम जो है वो V है, ठीक है। अब कहता कि यहाँ पे आपको final molarity M2 find out करनी है। अब जो वॉल्यूम है वो क्या इंफॉर्मेशन दी है, कहता कि जो फाइनल वॉल्यूम है वो डायरेक्टेड है, यानी कि इनिशियल जो वॉल्यूम थी उसके 4 टाइम्स हो गई है, यानी कि फाइनल वॉल्यूम जो है वो 4V हो गई है। ये आपको क्वेश्चन को रीड करके समझ आना चाहिए था। अब लॉ ऑफ डाइल्यूशन हमें पता है, अगर तुम्हें लॉ ऑफ डाइल्यूशन नहीं पता, वो फॉर्मूला नहीं याद, तो डायरेक्टली कर सकते हो कि यहाँ पे मोल्स ऑफ सोल्यूट होंगे 1 इंटू वी, यहाँ पे मोल्स ऑफ सोल्यूट होंगे M two into four V, और क्योंकि दोनों सेम है, डाइल्यूशन से मोल्स ऑफ सोल्यूट पे फर्क नहीं पड़ा, तो ये 1 है और ये 2 है, तो ये दोनों इक्वेट कर दो, तो 1 V is equal to M two into four V, V से वी गया तो एम टू जो है वो वन अपॉन फोर आ गया, which is zero point two five molar. तो 0.25 मोलर यानी कि ऑप्शन डी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना आसान क्वेश्चन था, है ना? यस, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला, okay, this is again something for you और बहुत ही अमेजिंग है ये। Don't drink water while studying because chemistry says concentration decreases on adding water. ऐसा गलत है। दिस इज मतलब chemistry logically it's correct, but real life में भाई पानी वानी पी लेना, ठीक है, पानी पी लेना, उसका वो वाली कॉन्सेंट्रेशन नहीं है, ये, ये दूसरी वाली कॉन्सेंट्रेशन है, सोल्यूशन वाली है, ठीक है। यस, चलो आगे बढ़ते हैं। What volume of H2O should be added to 250 ml 2 molar NaOH solution so that the molarity is reduced to 0.5 molar? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन मैं कराती हूँ, आगे जो भी क्वेश्चन आएगा वो तुम्हारा होमवर्क होगा, ठीक है। लेट्स सी, अगर आप यहाँ पे M1 देखोगे तो आपके M1 की वैल्यू है 2 मोलर, ठीक है।
और अगर आप यहाँ पे वॉल्यूम देखोगे तो वो है आपकी 250 ml, ठीक है। अब बोलता कि ये जो सोल्यूशन था इसके अंदर आपने कुछ प्लस वी वॉल्यूम ऐड करी, तो जो आपका फाइनल सोल्यूशन बना उसकी मोलारिटी M2 जो है वो 0.5 मोलर है, ठीक है। और V2 जो होगी वो क्या हो जाएगी बेटा, जो इनिशियली 250 वॉल्यूम थी उसके अंदर कुछ और V ऐड कर दिया तो वो V2 के बराबर होगा, यानी कि मैम 250 प्लस V ml। मानते हो, मानते हो कि नहीं? यस। लॉ ऑफ डाइल्यूशन लगाना है, M1 V1 is equal to M2 V2 लगा लो, भले ही यहाँ के मोल्स और यहाँ के मोल्स निकाल के इक्वेट कर दो, एक ही बात है। तो यानी कि ma'am 2 into two fifty will be equal to 0.5 into two fifty plus V, ठीक है। यस, अब ये बेटा 1 होगा तो ये 4 हो जाएगा, ठीक है। तो ma'am 250 plus V is equal to 1000, तो जो V होगा वो कितना आ जाएगा, 750 ml। तो आपसे यही पूछा था कि कितना वॉल्यूम ऐड करना है, ये नहीं पूछा कि फाइनल सोल्यूशन की वॉल्यूम बता दो, नहीं। अगर फाइनल सोल्यूशन की वॉल्यूम पूछी होती तो वो 1000 मिलीलीटर्स होती, लेकिन उसने पूछा कितना वॉल्यूम ऐड किया, तो एक्स्ट्रा तो 785 किया था, तो आंसर 750 ml होगा, ठीक है। यस, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अब ये क्वेश्चन फिर मुझे आपको होमवर्क देना पड़ेगा, this will be your homework question. बस इसमें एक हिंट मैं जो आपको दे दूं, आप गलती ना कर दो। यहाँ पे लिखा है बेटा that find the volume of water which would be added to 250 ml of semi molar. क्या लिखा है बेटा, सेमी मोलर। सेमी मोलर का मतलब होता है 0.5 मोलर। ये ना कभी-कभी तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए ऐसी चीजें दे देते हैं, तो इस वर्ड का मतलब है 0.5 मोलर, हाफ मोलर। सेमी क्या होता है, सेमी सर्कल होता है ना, हाफ सर्कल। सेम उसी तरह से सेमी मोलर का मतलब होगा हाफ मोलारिटी। तो ये इस तरह के वर्ड्स आ जाए तो घबराने का नहीं है, ठीक है। कर लोगे ये क्वेश्चन, बहुत आसान है। अब तुम कहोगे मैम डेसीमोलर, तो जो मैंने तुम्हें याद है सेंटी डेसी वो सब करवाए थे इनिशियली, मैंने तुम्हें बताया था सारे के सारे पावर्स, नैनोमीटर, पिकोमीटर, उसी तरह से डेसीमोलर का मतलब होता है बेटा ten raise to the power minus one molar, ठीक है। अब मैंने तुम्हें हिंट दे दिया मेन मेन चीजों का, अब तुम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो अमेजिंग, आगे बढ़ते हैं। ये होमवर्क है तुम्हारा। नेक्स्ट जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन टर्म है बेटा वो है मोलैलिटी। एक छोटा सा अक्षर, मोलैरिटी और मोलैलिटी में डिफरेंस है एल का, है ना, एल और आर का, लेकिन इसने सारी कहानी बदल देनी है। अक्षर सिर्फ एक छोटा सा चेंज है लेकिन बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस है। सो मोलैलिटी को हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं।
So now let's talk about molality. Molality क्या होता है? अगर तुम्हें मोलैरिटी समझ आ गया है, मोलैरिटी समझ आ गया है, तो तुम्हें मोलैलिटी भी समझ आ जाएगा, ठीक है। तो मोलैलिटी क्या होता है बेटा कि कितने मोल्स ऑफ सल्यूट प्रेजेंट हैं इन वन केजी ऑफ सॉल्वेंट। तो इस बार बेटा एक केजी सॉल्वेंट में कितने मोल्स सल्यूट के प्रेजेंट है वो होता है मोलैलिटी, और उसको स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये मैम अगर समझ आया हमें तो मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? मोलैरिटी, मोलैलिटी का फॉर्मूला हो जाएगा moles of solute, moles of solute divided by mass of solvent, mass of solvent किसमें बेटा? केजी में, mass of solvent in KG. तो ये होगा आपका पहला मोलैलिटी का फॉर्मूला, ठीक है। इसी तरह से दूसरा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आप मोल्स ऑफ सल्यूट को given mass upon molar mass लिख दो। मास अगर आपको सॉल्वेंट का ग्राम्स में दिया हुआ हो तो हम कह सकते हैं that mass of solvent in grams, इसको आपको थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। आ, इसको तुम यहाँ पे ना molar mass से कंफ्यूज मत कर देना, इसलिए ऐसे करते हैं, इसको ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मोलैलिटी आ जाएगा mass of solute upon molar mass of solute into thousand upon mass of solvent, किसमें? ग्राम्स में। तो ये भी आपका एक मोलैलिटी का फॉर्मूला है, इसको भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज आती है वो आती है यूनिट। तो मोलैलिटी की यूनिट क्या होगी बेटा? मोल केजी इनवर्स, ठीक है, क्योंकि मोल्स अपॉन मास आपको दिया हुआ है, ठीक है। यहां तक कोई डाउट नहीं है। चलो अब मैम अगर हमें रीड करना होगा तो हम कैसे रीड करेंगे? बिल्कुल आइए, अगर आपको दिया हुआ है थ्री मोलल एक्वस NaOH solution, तो बेटा आप इसको कैसे रीड कर सकते हो? आपको पता है कि मैम सॉल्वेंट जो है वो क्या है? वाटर है, एक्वस लिखा है। सॉल्यूट जो है वो क्या है? NaOH है। तो इसका मतलब है मैम कि थ्री मोलल से वो हमें बताना चाहता है कि तीन मोल्स आपके सल्यूट के, तो थ्री मोल्स ऑफ सल्यूट, और सल्यूट यहाँ पे NaOH है, तो three moles of solute that is NaOH is present in, is present in वन केजी ऑफ सॉल्वेंट, और आपका सॉल्वेंट क्या है? वाटर है। तो इस बार यहाँ पे वन केजी ऑफ वाटर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे इतनी सारी इंफॉर्मेशन दे दी, अगर आप इसके मास को कन्वर्ट करोगे तो आप कहोगे three into forty grams NaOH हमारा प्रेजेंट है थाउजेंड ग्राम्स ऑफ वाटर में, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चंस को पढ़ सकते हैं, कैसे आप अपनी सारी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। यस, आई होप क्लियर है। तो इसको लिख लो बेटा, फिर आगे बढ़ेंगे। It is the number of moles of solute present per KG of solvent, ठीक है, क्लियर है। वहां पे मैंने आपको सारी चीजें बता दी, यहाँ पे डेफिनेशन आपको मिल गई। अब अनलाइक मोलैरिटी, मोलैलिटी जो होती है बेटा वो अब टेम्परेचर के ऊपर जो है वो इंडिपेंडेंट होती है, वो डिपेंड नहीं करती है, ठीक है। बस ये दो कंडीशंस अगर सेटिस्फाई होती हैं तो, और बोर्ड्स लेवल पे तो ये बिल्कुल सेटिस्फाई होती है, इनफैक्ट NEET लेवल पे भी ये आपकी बिल्कुल सेटिस्फाई होती है, ये कभी नहीं लिखा होता, ठीक है। तो मतलब हम हमेशा इस कंडीशन को हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन अगर कभी आप मतलब जेई के लिए होता है, जेई में अगर बहुत हाई लेवल क्वेश्चन बनना होता है तो फिर वो ऐसी कंडीशन दे देते हैं, ठीक है। लेकिन NEET लेवल के लिए और अगर आप बोर्ड के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो भी ये कंडीशन जो है वो आपकी हमेशा फुलफिल होगी, that is it will be always independent of temperature, ठीक है, क्योंकि उसमें सारे मास के टर्म्स आते हैं, वॉल्यूम का टर्म ही नहीं आता, तो मोलैरिटी वॉल्यूम पे डिपेंड, सॉरी टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती है, ठीक है, perfect. Let's solve a question and understand the topic. तो क्वेश्चन कहता है आठ ग्राम है NaOH जो एडेड है सौ ग्राम पानी में, तो कैलकुलेट कर दो मोलैलिटी, बहुत आसान है। हमें मोल्स ऑफ NaOH कैलकुलेट करने पड़ेंगे। गिवन मास है हमारे पास आठ और molar mass होता है फोर्टी ग्राम्स पर मोल, तो ये हो जाएगा one upon five. Molality calculate करने के लिए moles of solute upon mass of solvent. Solvent आपका वाटर है जिसका हंड्रेड ग्राम्स आपको दिया हुआ है, लेकिन आपको मास केजी में चाहिए होता है, तो हंड्रेड को हमें थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो one upon five, one upon ten which is equal to ten upon five which is equal to two molar. तो टू मोलर जो है वो आपकी मोलैलिटी आ जाएगी, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट। अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल फिर आपका होमवर्क होगा, ठीक है। अब बस इसमें डिफरेंस इतना है बेटा, आपको वॉल्यूम दी हुई है पर आपको डेंसिटी दी हुई है, तो आप उसको यूज करके मास निकाल सकते हो और मास निकालते ही आप आराम से मोलैलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। हिंट मैंने दे दिया, this will be your homework question, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं।
ओके, सो फाइनली थक गए होगे, मतलब टॉपिक खत्म नहीं हुआ है, डोंट वरी, थक गए होगे। तो forgot that spelling matters in all the things and read the question without thinking. बहुत ज्यादा जरूरी है, मोलारिटी पूछा है या मोलालिटी पूछा है, दोनों में देख लेना, वरना बहुत प्रॉब्लम होगी। Calculated molality instead of molarity, और फिर तुम रोते ही रह जाओगे, ठीक है। तो ध्यान रखना मोलारिटी पूछा है या मोलालिटी, अंडरलाइन कर लेना या अपने माइंड में समझ लेना कि क्या लिखा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Effect of temperature on molality हम डिस्कस कर चुके हैं कि टेम्परेचर के इंडिपेंडेंट होता है मोलालिटी, ठीक है। यस, ये डिस्कस हो चुका है। Next is your mole fraction, ठीक है। अब आप कहोगे मैम हमने ना क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत कम करी है। बेटा ऐसे ना डायरेक्ट क्वेश्चन आते नहीं है, मोलारिटी पे तो फिर आते हैं क्योंकि उसमें डाइल्यूशन और मिक्सिंग वगैरह होता है, लेकिन मोलालिटी के डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते। जब आप बाकी सारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ लोगे तो फिर उनका कन्वर्जन जो होता है वो पूछा जाता है। तो हम सारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ के फिर उनके क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो now we'll talk about mole fraction. Mole fraction क्या होता है? It is the fraction of fraction of total moles. इसका मतलब क्या है, मान लो तुम्हारे पास एक सोल्यूशन है, मान लो तुम्हारे पास एक सोल्यूशन है जिसमें let's say you have A plus B, आपके पास ना दो कंपोनेंट्स हैं, वैसे तो तीन चार पांच कितने भी कंपोनेंट्स हो सकते हैं, बट अभी हम दो कंपोनेंट्स लेते हैं। लेट्स से इसके दो मोल्स हैं और इसके भी दो मोल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। यस, दीज आर मोल्स। तो बेटा मोल फ्रैक्शन क्या होती है कि एक पर्टिकुलर कंपोनेंट के कितने मोल्स प्रेजेंट है इन दी टोटल मोल्स, ठीक है। तो मोल फ्रैक्शन बेसिकली आप हर एक कंपोनेंट के लिए कैलकुलेट करते हैं, जैसे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, हाँ मोल फ्रैक्शन का जो सिंबल होता है वो काय होता है, ठीक है। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए को आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, moles of A upon total moles, यानी कि moles of A upon moles of A plus moles of B, ठीक है। Similarly mole fraction of B जो होगा वो क्या हो जाएगा, moles of B upon moles total, which is moles of B upon moles of A plus moles of B. I hope यहां तक क्लियर है। अब जो सबसे ब्यूटीफुल बात है बेटा वो ये है वन और टू। एक तो भाई मोल फ्रैक्शन की कोई यूनिट नहीं होती है, क्यों? क्योंकि moles divided by moles unitless, तो यानी कि यूनिटलेस होता है आपका मोल फ्रैक्शन, ठीक है, यूनिटलेस क्वांटिटी होती है ये। दूसरी बात बेटा, जब जितने भी कंपोनेंट्स हैं, जैसे इसमें तो दो ही थे, अगर तीन होते तो तीन, तीनों कंपोनेंट, जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं सबकी मोल फ्रैक्शन का जो सम होता है वो हमेशा वन के बराबर होता है। अगर आप इनको ऐड करोगे तो आप देख सकते हो moles of A upon moles of A plus moles of B plus moles of B upon moles of A plus moles of B will be equal to moles of A plus moles of B upon moles of A plus moles of B and this will be equal to 1। और ये चाहे दो कंपोनेंट हो, चार हो, पांच हो, चाहे हजार कंपोनेंट्स हो, आप सभी कंपोनेंट्स की जब मोल फ्रैक्शन का सम करोगे तो हमेशा वो वन के इक्वल आएगा। तो ये दो चीजें आपको पता होनी चाहिए, फॉर्मूला पता होना चाहिए और उनका सम का मोल फ्रैक्शन का जो सम होता है वो हमेशा वन आता है, ये पता होना चाहिए। ऑल्सो यूनिटलेस क्वांटिटी होती है, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं, sum of mole fraction of all the components is always one, ठीक है, यस। अब हम क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन के थ्रू हम समझेंगे मोल फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं। Calculate the mole fraction of H two O in a mixture. आपको mole fraction of H two O calculate करना है, इसका मतलब है moles of H two O upon total moles find out करना है, ठीक है। In a mixture containing 0.4 grams of NaOH, दो ही कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। तो पहले हम मोल्स ऑफ NaOH कैलकुलेट कर लेते हैं, कितने होंगे। गिवन मास है आपके पास फोर, नहीं 0.4 डिवाइडेड बाय 40, molar mass होता है 40, ये आपको पता होना चाहिए। डेसिमल पॉइंट हटेगा तो एक जीरो लग जाएगा, तो वन अपॉन हंड्रेड जो है वो आपकी मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH आ गई, which is 0.01। Similarly moles of water आप फाइंड आउट कर लो कितना होगा, गिवन मास कितना दिया हुआ है 1.8 ग्राम्स, तो 1.8 डिवाइडेड बाय 18, डेसिमल पॉइंट हटाओगे जीरो लगेगा, तो 1 अपॉन टेन विच इज 0.1। तो ये आ गया आपके मोल्स ऑफ वाटर। आपको मोल फ्रैक्शन निकालनी है वाटर की, तो mole fraction of water will be equal to moles of water upon moles total moles, तो 0.01 विच इज 0.1 अपॉन 0.11, ठीक है। तो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट ये इंटू टेन अपॉन हंड्रेड निकाल कर ही लोगे इसको तो कैलकुलेट। हम्म, तो टेन अपॉन इलेवन जो है वो आपका क्या आ गया, मोल फ्रैक्शन वाटर की आ गई, ठीक है। अब आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ मान लो NaOH भी कैलकुलेट करना पड़ता तो वो फिर पूरा का पूरा फॉर्मूला अप्लाई करने की जरूरत नहीं थी, आप सीधा कह सकते थे कि मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH किसके बराबर हो जाएगा, one minus mole fraction of water, one minus mole fraction of water, यानी कि one minus ten upon eleven which is equal to one upon eleven, ठीक है, यस। तो इस तरीके से आप मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट कर सकते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो गया है। Perfect, let's move forward. तो अब ये क्वेश्चन आप करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन मैम ने आपको करवाया, now this will be your homework question, exactly same है। आपको मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करनी है NaCl की और आपको मासेस जो है वो गिवन है, ठीक है, कर लोगे, बहुत बढ़िया।
Now let's talk about the other concentration term which is your mass by volume percentage. ठीक है, तो मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज क्या बताती है? ये ये बताती है कि कितने ग्राम्स ऑफ सल्यूट जो है आपका 100 ग्राम्स ऑफ सोल्यूशन में प्रेजेंट है। It is the grams of solute present पर 100 बेटा मा, अच्छा मास बाय वॉल्यूम है, आई एम सॉरी मैं मास बाय मास समझ रही थी। अगर मास बाय वॉल्यूम होता है तो फिर वो होता है कि कितने ग्राम आपके सल्यूट प्रेजेंट है 100 एम एल ऑफ सोल्यूशन के अंदर। ठीक है, तो वही लिखा है कितने ग्राम सल्यूट प्रेजेंट है 100 एम एल ऑफ सोल्यूशन के अंदर। तो अगर हम मास बाय वॉल्यूम परसेंट का फॉर्मूला निकालेंगे तो वो हो जाएगा मास ऑफ सल्यूट किसमें होगा बेटा, ये ग्राम्स में, divided by volume of solution millilitres में इनटू 100। ठीक है, तो ये फॉर्मूला होता है मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज का। अब इसको रीड करना हमें आना चाहिए। तो मैम अगर हमें रीड करना है तो, तो मान लो बेटा आपको लिखा है 10% of mass by volume of aqueous NaOH solution, तो आप इसको कैसे रीड कर सकते हो अब वो देख लो। मैम अगर हमें ये लिखा है तो इसका मतलब है कि 10 ग्राम आपका सल्यूट दैट इज NaOH वो प्रेजेंट है बेटा किसमें, 100 ml ऑफ सॉल्यूशन में, किसमें, 100 ml ऑफ सॉल्यूशन में। ठीक है, यस, तो आप इसको इस तरीके से रीड कर सकते हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर है, इसको लिख लो फिर आगे बढ़ेंगे। Let's try to solve this question. कहता है 0.4 मोल्स NaOH के डिसॉल्व किए आपने 500 ml वाटर में, neglecting the volume change calculate the mass by volume percentage. बहुत आसान है, अगर आपका NaOH solute है तो मास ऑफ NaOH कितना हो जाएगा ma'am, moles into molar mass. Moles कितने दिए हैं 0.4, वॉल्यूम molar mass कितना होता है 40 ग्राम्स पर मोल। तो ये हो जाएगा बेटा 4 into four which is equal to 16 grams. ठीक है, तो आपके पास में आपके सल्यूट का मास आ गया ग्राम्स के अंदर। वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन आपको अभी तक फाइंड आउट करना था, आपको यहाँ पे सॉल्वेंट दिया हुआ है तो वही सॉल्वेंट की वॉल्यूम को आप सोल्यूशन की वॉल्यूम कंसिडर कर सकते हैं। तो मैम वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट जो होगा वही हमारा सोल्यूशन की वॉल्यूम के इक्वल हो जाएगा। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि मैम ऐसा क्यों, तो बेटा यहाँ पे ना लिखा हुआ है neglecting the volume change on mixing. अब क्या होता है, आपने पानी लिया मान लो 1 लीटर, अब उसमें अगर आपने चीनी मिक्स कर दी, चीनी सल्यूट है तो जब वो मिक्स हुई तो थोड़ा बहुत तो वॉल्यूम में चेंज आया होगा ना सोल्यूशन की, लेकिन वो बहुत ही कम चेंज होता है तो हम उसको निग्लेक्ट कर देते हैं। तो वही चीज आपको यहाँ बोली गई है कि आप उस चेंज को निग्लेक्ट कर दो, और जब ये लिखा होता है तो हम सॉल्वेंट की वॉल्यूम को ही सोल्यूशन की वॉल्यूम कंसिडर कर लेते हैं। ठीक है, तो यानी कि मैम हमारे पास दोनों चीजें हैं, तो मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज क्या हो जाएगा, mass of solute 16, volume of solution 500, और वो मिलीलीटर में ही चाहिए, इंटू 100।
यानी कि सिक्सटीन बाय फाइव परसेंट जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। इजी? यस। चलो अगर ये समझ आया तो अगला वाला पार्ट कर दो, मास बाय मास परसेंट कर दो, बहुत आसान है। मास बाय मास परसेंट से समझ आ रहा है कि कितना ग्राम सल्यूट प्रेजेंट है हंड्रेड ग्राम्स ऑफ सोल्यूशन में। बस इस पॉइंट पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है बेटा कि जो मास ऑफ सोल्यूशन होता है, जो आपका मास ऑफ सोल्यूशन होता है वो mass of solute plus mass of solvent के बराबर होता है। ये गलती मत करना कि सॉल्वेंट के मास को सोल्यूशन का मास ले लो, यहाँ पे हम मास के टर्म्स में ऐसा नहीं कर सकते। मास के टर्म्स में हमें दोनों के मासेस को ऐड करके ही सोल्यूशन का मास मिलता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम फॉर्मूला लिखेंगे तो हम मास बाय मास परसेंट का फॉर्मूला कह सकते हैं, मास ऑफ सोल्यूट ग्राम्स के अंदर divided by mass of solution फिर से ग्राम्स के अंदर मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, ठीक है। अब फिर से वही लेट्स ट्राई टू रीड। मान लो अगर तुम्हारे पास में ten percent mass by mass aqueous NaOH solution है तो इसका मतलब है कि आपके पास में दस ग्राम NaOH प्रेजेंट है, किसमें, हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन में, ठीक है। अब अगर हंड्रेड ग्राम मास सोल्यूशन का है बेटा तो हमें पता है that mass of solution is equal to mass of solute plus mass of solvent. तो मास ऑफ सॉल्वेंट जो आपका वाटर है यहाँ पे, कैसे पता चला, एक्वस वर्ड लिखा हुआ है, तो ये बेटा आपका mass of solution minus mass of solute के बराबर हो जाएगा, यानी कि हंड्रेड माइनस टेन यानी कि नाइन्टी ग्राम्स जो है वो यहाँ पे आपका मास होगा सॉल्वेंट का। तो मास बाय मास परसेंट में ये चीज का ध्यान रखना है कि मास हमें सोल्यूशन का दोनों सोल्यूट और सॉल्वेंट को ऐड करके ही मिलेगा, ठीक है, क्लियर। चलो अगर ये समझ आया तो ये हम next volume by volume percent को भी समझ लेते हैं। तो volume by volume percent simple सी बात कहता है कि कितने मिलीलीटर सोल्यूट के कितने मिलीलीटर सोल्यूशन में प्रेजेंट होंगे जब सारे के सारों की वॉल्यूम्स दी होती हैं। सिंपल है बेटा। तो अगर वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंट का फॉर्मूला निकालना पड़ा तो वॉल्यूम ऑफ सोल्यूट मिलीलीटर में divided by volume of solution millilitre में इंटू हंड्रेड। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि मैम क्या हम यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन जो है उसको इक्वल लेंगे volume of solute plus solvent के? तो बिल्कुल बेटा, जहां जहां पॉसिबल होगा वहां पे आप ये लोगे, बट जनरली ऐसा कोई कॉम्प्लिकेशन आता नहीं है, बट फिर भी मैंने लिख दिया, ठीक है। अगेन रीड करते हैं मैम, अगर टेन परसेंट एक्वस NaOH solution लिखा है तो इसका मतलब क्या होगा कि 10 ml आपका NaOH present है 100 ml आपके सोल्यूशन में। सिंपल, बस ऐसे आपको इसको रीड करना आना चाहिए, ठीक है। ये आपके कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हैं जिनको हम इंटर कन्वर्ट करके अब क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीखेंगे। चलो अब आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन आया है, ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है। चलो बेटा, अगर आपसे पूछा है मास परसेंट तो इसका मतलब होता है मास बाय मास परसेंट आपको बताना है, ठीक है। तो आपको सल्यूट का भी मास चाहिए, सोल्यूशन का भी मास चाहिए। अगर मैं यहाँ देखूं तो NaOH मेरा सल्यूट है, तो मास ऑफ सल्यूट तो मेरे पास है कितना, 40 ग्राम्स, ठीक है। दूसरा मेरे पास 100 ml ऑफ वाटर है और मुझे पता है कि वाटर मेरा सॉल्वेंट है और डेंसिटी मुझे दी हुई है, तो क्या मैं वाटर का मास निकाल सकती हूँ? बिल्कुल, डेंसिटी होती है मास बाय वॉल्यूम, तो मास हो जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, यानी कि 1 into hundred which is equal to hundred grams. तो बेटा आपके पास में मास ऑफ वाटर भी आ गया कितना, 100 ग्राम्स, ठीक है। यस, आपके पास सल्यूट का मास है, आपके पास में सॉल्वेंट का मास है, तो सोल्यूशन का मास कैसे आएगा? मैम मास ऑफ सोल्यूशन जो होगा ना वो mass of NaOH plus mass of water के इक्वल होगा, यानी कि 40 प्लस 100, तो बेटे आपके सोल्यूशन का मास ना 140 ग्राम्स होगा। गलती से इसको 100 ग्राम्स मत ले लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था, ठीक है। अब तो आसान है, अब तो आसान है। मास बाय मास परसेंट निकालने के लिए हमें मास ऑफ सल्यूट चाहिए, सल्यूट का मास है 40, मास ऑफ सोल्यूशन चाहिए जो है 140, तो 140 इंटू 100, ठीक है। तो ये गया तो आ गया आपका 400 अपॉन 14 परसेंट। तो ये होगा आपका मास बाय मास परसेंट। इसमें जो इंपॉर्टेंट स्टेप था वो ये था, क्योंकि ये आप मिस कर दोगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एक लास्ट कंसंट्रेशन टर्म जो है वो रह गया है, विच इज पीपीएम। पीपीएम का मतलब होता है बेटा पार्ट्स पर मिलियन। ऐसे ही एक और होता है पार्ट्स पर बिलियन, तो दो एक समझ लो, दूसरा अपने आप समझ आ जाएगा। इसका मतलब होता है कि कितने ग्राम सोल्यूट प्रेजेंट है आपके पर ten raise to the power six grams of solution में। तो अगर पीपीएम का फॉर्मूला बनेगा तो अब तो आप बहुत ही आसान से इसे निकाल सकते हो, बिल्कुल परसेंट वाले की तरह ही है। Mass of solute ग्राम्स के अंदर, मास ऑफ सॉल्यूशन ग्राम्स के अंदर, इस बार बस टेन की पावर सिक्स होगा, हंड्रेड नहीं होगा, ठीक है। अगर कभी लिखा हुआ है टेन पीपीएम तो इसका मतलब क्या होगा, दस ग्राम आपका सल्यूट प्रेजेंट है ten raise to the power six gram of solution में। फिनिश, इतना आसान है, इजी, यस। सेम इसी तरह से बेटा पीपीबी भी होता है, तो पीपीबी में ten raise to the power nine होता है, बहुत आसान है। तो मैम पीपीबी का फॉर्मूला हो जाएगा मास ऑफ सल्यूट ग्राम्स के अंदर, मास ऑफ सोल्यूशन ग्राम्स के अंदर इंटू टेन की पावर नाइन, ठीक है। तो मैम अगर मुझे कभी टेन पीपीबी लिखा हुआ तो, तो यानी कि दस ग्राम, एक सेकेंड वहां पे हमने क्या सही लिखा ना, हाँ, तो यहाँ लिखा होगा बेटा टेन ग्राम्स आपका सल्यूट प्रेजेंट है किसमें, टेन की पावर नाइन ग्राम आपके सोल्यूशन में। सिंपल, कोई बड़ी बात नहीं है, बस देख लो पीपीएम है या पीपीबी है, ठीक है, यस परफेक्ट। तो अब हम पढ़ेंगे जहां से सवाल आने की पॉसिबिलिटी रहती है, that is your conversion of concentration units. आपस में इनको कन्वर्ट करके जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं वो इंपॉर्टेंट है। हमने कॉन्सेंट्रेशन टर्म सारी पढ़ ली है। बहुत से बच्चों का क्वेश्चन होगा नॉर्मेलिटी, वो बेटा हम रिडॉक्स रिएक्शंस में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो let's talk about the first question. Question कहता है कैलकुलेट करो molality of ten percent mass by mass of NaOH solution. अभी मैंने तुम्हें जितनी चीजें सिखाई है उन सबको यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। चलो ट्राई करो। अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें बोला है ten percent mass by mass, ठीक है। तो पहले तो तुम्हें इसको रीड करना आना चाहिए। इसका मतलब है कि दस ग्राम, दस ग्राम बेटा सल्यूट क्या है आपका इस बार NaOH है, ये आपको दिख रहा है, ठीक है। तो मैम दस ग्राम NaOH जो है वो मेरा प्रेजेंट है किसमें, हंड्रेड ग्राम्स ऑफ सोल्यूशन में। मास बाय मास मेरे को पढ़ना आता है, उसको मैं ऐसे रीड कर सकती हूँ, ठीक है। हम्म। तो मैम मास ऑफ सल्यूट जो है वो कितना है, टेन ग्राम्स है, ठीक है, yes. Ma'am mass of solvent कितना होगा बेटा, इसमें ना इनको बताना चाहिए था कि आपका सॉल्वेंट एक्वस सोल्यूशन है और वाटर है, नहीं बताया कोई बात नहीं, बट आप ऐसा कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। बट अगर नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, लेट्स सी। तो mass of solvent, ma'am solvent का मास कैसे आता है, सोल्यूशन के मास में से सल्यूट के मास को सब्ट्रैक्ट कर दो, यानी कि mass of solution minus mass of solute, ठीक है, यानी कि hundred minus ten which is equal to ninety grams. ये क्या है बेटा, आपके सॉल्वेंट का मास है। आपके पास में सल्यूट का मास है तो क्या आप सल्यूट के मोल्स निकाल सकते हो, क्योंकि आपको मोलालिटी कैलकुलेट करने के लिए मोल्स चाहिए सल्यूट के और मास चाहिए सॉल्वेंट का किसमें, केजी में।
है ना। तो सॉल्वेंट का मास तो आ जाएगा केजी में, लेकिन सल्यूट के मोल्स चाहिए। तो मैम हमें पता है कि NaOH हमारा सल्यूट है और उसका मास 10 दिया हुआ है, molar mass 40 होता है, तो वन अपॉन फोर जो है वो उसके मोल्स है, ठीक है। तो यहाँ पे पुट कर दो one upon four upon ninety upon thousand, क्योंकि ग्राम्स में था तो केजी में कन्वर्ट करना था। This will be one upon four into thousand upon ninety, which is hundred upon nine into four molar, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ऐसे कर लो, चाहे इसको 25 हो जाएगा तो 25 अपॉन नाइन मोलर, ठीक है। तो ये आपके सोल्यूशन की फाइनल मोलालिटी आ जाएगी। तो इस तरीके से एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म से इंफॉर्मेशन निकाल के आप दूसरी कॉन्सेंट्रेशन टर्म कैलकुलेट कर सकते हैं। I hope आपको यहाँ तक क्लियर है सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं, चलो लिख लो इसको। Next, mass by volume percent of NaCl solution of density 1.4 grams per milliliter is 30%. Calculate the mass percent. अब इस क्वेश्चन को करने का हिंट देती हूँ क्योंकि कुछ क्वेश्चंस आपको भी करने पड़ेंगे। लेट्स सी, हमें ना मास बाय वॉल्यूम परसेंट दिया हुआ है ऑफ NaCl solution is 30%, ठीक है। यानी कि बेटा mass of solute upon volume of solution in millilitres ही होगा, ये ग्राम्स होगा, इनटू हंड्रेड, ये वैल्यू जो है आपको 30 दी हुई है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ से बेटा, यहाँ से आप क्या समझ सकते हो, अब ध्यान से देखना, अगर 30% मास बाय वॉल्यूम परसेंट है तो मैम 30 ग्राम सल्यूट क्या है हमारा यहाँ पे NaCl, तो 30 ग्राम NaCl जो है वो बेटा आपका 100 ml सोल्यूशन में प्रेजेंट होगा, मानते हो कि नहीं? यस। आपको मास परसेंट निकालना है, यानी कि आपको सल्यूट का भी मास चाहिए और आपको सोल्यूशन का भी मास चाहिए। सल्यूट का मास तो है लेकिन सोल्यूशन का मास नहीं है, वॉल्यूम है, लेकिन आपको डेंसिटी दी हुई है 1.4, तो आप मास ऑफ सोल्यूशन निकाल सकते हो। Density is mass upon volume, तो mass will be equal to density into volume. Density कितनी है 1.4, वॉल्यूम कितनी है 100, विच इज 140 ग्राम्स। ये आपका सोल्यूशन का मास आ गया। अब अगर आप mass by mass percent calculate करोगे तो mass of solute that is 30, mass of solution which is 140 into 100। लो मैंने सॉल्व ही कर दिया पूरा, तो 300 अपॉन 14% जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपको इस तरीके से बच्चे कैलकुलेशंस करनी आनी चाहिए, एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म को कैसे रीड कर सकते हो वो रीड करना आना चाहिए, तभी आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। यस, आई होप यहाँ तक क्लियर है। Perfect, let's move forward.
अगला है calculate the molality of one molar NaOH solution, density आपको दी हुई है 1.2 ग्राम पर मिलीलीटर, ठीक है। पॉज करना है वीडियो, खुद ट्राई करना है क्वेश्चन को, मैम कर रही हैं। अब मुझे मोलालिटी कैलकुलेट करनी है and I know that one molar NaOH solution मुझे दिया हुआ है, ठीक है, और सोल्यूशन की डेंसिटी भी मुझे दी हुई है। तो मैम वन मोलर से हम रीड कर सकते हैं कि एक मोल NaOH आपका प्रेजेंट है एक लीटर सोल्यूशन में, ठीक है। एक लीटर यानी कि हजार मिलीलीटर सोल्यूशन में। अगर बेटा आपको सोल्यूशन की डेंसिटी दी है तो क्या आप सोल्यूशन का मास निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। तो मैम मास ऑफ सोल्यूशन जो होगा वो हो जाएगा density into volume. Thousand volume है, डेंसिटी है 1.2, यानी कि 1200 ग्राम्स जो है वो मेरा सोल्यूशन है, ठीक है। ये NaOH आपका सोल्यूट है। अगर बेटा ये वन मोल है तो आप क्या कह सकते हो कि मास ऑफ सोल्यूट जो है वो आ जाएगा number of moles into molar mass, which is one into forty which is equal to forty grams. तो आपका 40 ग्राम्स सोल्यूट है और आपका 1200 ग्राम्स सोल्यूशन है, ठीक है। आपको कैलकुलेट क्या करना है? मोलालिटी। मोलालिटी होता है moles of solute upon mass of solvent KG के अंदर, ठीक है। तो मैम आपके पास सोल्यूशन का मास भी है, आपके पास सोल्यूट का मास भी है, तो क्या आप सोल्यूशन का, सॉल्वेंट का मास निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। तो मास ऑफ सॉल्वेंट जो होगा वो किसके बराबर आ जाएगा? Mass of solution minus mass of solute, जो आपका N A, NaCl है या NaOH है? NaOH है, ठीक है। तो 1200 माइनस 40, यही होगा, 1200 माइनस 40। कोई दिक्कत यहां तक नहीं? यस, चलो। तो अब अगर यहां तक मैं आपको हिंट दूं तो क्या आप इसे सॉल्व कर सकते हो? ठीक है, तो लेट्स सी दिस. ये आ गया आपके पास में सॉल्वेंट का मास, ठीक है। हम्म। अब मैम मोल्स ऑफ सॉल्यूट तो पता ही है हमें, वन मोल ही है, तो मोलालिटी कैलकुलेट करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। One upon mass of solvent which is one one six zero, लेकिन ये क्या है बेटा, ग्राम्स में है, तो आपको इसको केजी में कन्वर्ट करना है, थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो ये यहाँ थाउजेंड आ जाएगा, तो hundred upon one one six molal जो है वो आपकी फाइनल मोलालिटी हो जाएगी। तो अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको पता है इसका एक फॉर्मूला भी होता है, मैंने कभी फॉर्मूला नहीं याद किया क्योंकि आप फिजिक्स मैथ्स इतने फॉर्मूलाज होंगे कि आप पेपर तक सारे भूल जाओगे।
तो कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से कर सकते हैं। पहले मोलैलिटी, मोलैरिटी को ओपन करके लिख लो, देख लो कि मोलैलिटी के लिए क्या-क्या चीजें चाहिए। मोल्स ऑफ सोल्यूट तो थे लेकिन सॉल्वेंट का मास नहीं था, सोल्यूशन की वॉल्यूम थी, डेंसिटी दी हुई थी तो सोल्यूशन का मास निकाल लिया, सोल्यूशन के मास से सोल्यूट का मास सब्ट्रैक्ट करके सॉल्वेंट का मास निकाल लिया और फिर उसको वहाँ पुट किया और मोलैलिटी कैलकुलेट कर ली। इजी, यस, परफेक्ट। चलो यहाँ तक क्लियर, तो आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन बेटा, अगला क्वेश्चन है calculate the mole fraction of NaOH in 40% aqueous, uh, solution. Aqueous बोला है तो आपको पता चल जाना चाहिए कि आपका सॉल्वेंट जो है वो क्या है, वाटर है, ठीक है। अब बेटा मैं आपको यहाँ पे हिंट दूँगी, पूरा सॉल्व नहीं करूँगी क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा। अगर आपको 40% मास बाय मास बोला है तो आप ये बोल सकते हो ना कि 40 ग्राम आपका सल्यूट, सल्यूट है NaOH, तो आपका 40 ग्राम NaOH सल्यूट जो है वो 100 ग्राम सोल्यूशन में प्रेजेंट है। यहाँ से आप solution, solvent that is your water, उसका मास निकाल लो, 100 में से सल्यूट दैट इज 40 सब्ट्रैक्ट कर दो तो 60 ग्राम्स आपका सल्यूट सॉल्वेंट का मास आ जाएगा। अब आपके पास में NaOH का भी मास है, आपके पास में वाटर का भी मास है, तो आप मोल्स ऑफ NaOH निकाल सकते हो 40 upon 40 which is equal to 1, moles of water निकाल सकते हो 60 अपॉन 18, ठीक है, यस। फिर तो मोल फ्रैक्शन निकालनी है NaOH की, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH कैसे आएगा, moles of NaOH upon total moles, इन दोनों को ऐड कर देना, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। आई होप यहाँ तक किसी को कोई इशू नहीं है, परफेक्ट। चलो आज आगे बढ़ते हैं बेटा। Next question, calculate the molality of an aqueous solution. Calculate the molality of an aqueous solution in which the mole fraction of solute is 0.25. ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लोगे तो तुम हमेशा ये सही कर पाओगे। ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, ईयर नहीं लिखा है लेकिन it is a previous year question and it is very very important question. तो गौर से देखो कि मैम कैसे इसको सॉल्व कर रही है। बेटा आपको बोला कैलकुलेट करनी है मोलालिटी, ठीक है, और आपको मोल फ्रैक्शन दिया हुआ है सल्यूट का, दो ही कंपोनेंट्स हैं। अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट जो है वो 0.25 है तो क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट जो होगा वो 1 minus mole fraction of solute के बराबर होगा, है ना? यस, तो मैम ये किसके बराबर हो जाएगा, 1 minus 0.25 which is equal to 0.75, ठीक है। तो आपके पास में मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट और मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट आ गया।
एक्चुअल में अगर हम फॉर्मूला की बात करें तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट का मतलब होता है moles of solute upon total moles, है ना। और अगर आप सॉल्वेंट के फॉर्मूला की बात करेंगे तो मैम ये होता है moles of solvent upon total moles, है ना। यस, तो क्या मैं बेटा ऐसा लिख सकती हूँ, mole fraction of solute divided by mole fraction of solvent, ऐसा लिख सकती हूँ। अगर आप ऐसा लिख रहे हो मैम तो इसका मतलब है आप कह रहे हो moles of solute divided by total moles upon moles of solvent divided by total moles, है ना। यस, यानी कि मैम ये एक्चुअल में मोल्स टोटल से मोल टोटल कट जाए तो ma'am moles of solute upon moles of solvent के बराबर ही है। तो यानी कि जो मोल फ्रैक्शन का रेशियो होता है वो actually moles of solute upon moles of solvent का ही रेशियो होता है। और ये वैल्यू हमें पता है, ये वैल्यू किसके इक्वल है, ध्यान से देख लो, ये रहा। मैम हमें पता है कि मोल्स ऑफ सल्यूट कितने हैं, 0.25, और मैम हमें पता है मोल्स ऑफ सॉल्वेंट कितने हैं, 0.75। हाँ, तो ये जो इंपॉर्टेंट चीज आपको नोट करनी थी वो यही थी कि जो रेशियो होता है मोल्स फ्रैक्शंस का वो moles of solute to moles of solvent का रेशियो होता है, ठीक है। अगर आप ये देखोगे तो ये वन बाय थ्री आता है, ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको कैलकुलेट करनी है मोलालिटी। अब बेटा मोलालिटी कैलकुलेट करने के लिए हमें चाहिए होते हैं मोल्स ऑफ सल्यूट और हमें मास चाहिए होता है सॉल्वेंट का, किसमें, केजी में। अब हम ये कैसे निकालें इस पार्ट से, ठीक है। अब ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से देखना। हमें पता है moles of solute upon moles, mole fraction of solute upon mole fraction of solvent actual में किसके बराबर है, moles of solute upon moles of solvent के, है ना। हाँ, मोलालिटी में हमें मोल्स ऑफ सल्यूट तो चाहिए, लेकिन अगर आप, आपको मास ऑफ सॉल्वेंट चाहिए और आपको एक्वस यहाँ पे बोल के, एक्वस बोला है क्या, calculate the molality of aqueous, हाँ तो मैम एक्वस बोल के हमें ये बता दिया था कि सॉल्वेंट वाटर है, सॉल्वेंट वाटर है। तो अगर आपके पास में मोल्स ऑफ सॉल्वेंट है बेटा, अगर आप मोल्स को molar mass से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको गिवन मास मिल जाता है। यस मैम, तो क्या मैं इसको 18 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये एक्चुअल में मेरे पास क्या होगा, मास ऑफ सॉल्वेंट आ जाएगा केजी के अंदर। यस, अगर आपने इधर 18 से मल्टीप्लाई किया तो आपको इक्वल टू के इधर भी तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। हाँ, अभी आपका जो ये मास आया है वो ग्राम्स में आया है, मोलालिटी में मास जो होता है वो केजी में चाहिए होता है। तो अगर हम इस पूरी इक्वेशन को 1000 से डिवाइड करें, यानी कि यहाँ पे अगर हम 1000 लिखें तो मैम आपको यहाँ पे भी 1000 लिखना पड़ेगा, तो अब अगर आप ध्यान से देखो बेटा, तो ये जो पूरी इक्वेशन है ये एक्चुअली आपकी मोलालिटी ही है। मोल्स ऑफ सल्यूट, ये पूरा इतना पार्ट, ये इतना पार्ट जो है ये आपको दे रहा है मास ऑफ वाटर। कितना मास ऑफ वाटर है ग्राम्स के अंदर, जिसको आप केजी में कन्वर्ट कर सकते हो। यस, तो मैम ये जो पूरा पार्ट है वो मोलालिटी के बराबर ही है, यानी कि हम मोलालिटी कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, molality will be equal to thousand upon eighteen into इन दोनों का रेशियो, और इन दोनों का रेशियो जो था वो आया था वन अपॉन थ्री, तो वन अपॉन थ्री ये आपको पता है fifty five point five upon three, इसको सॉल्व कर लो, ये आपकी मोलालिटी आ जाएगी। ठीक है, so this is the beauty, और ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक बार और समझ लो मैंने क्या किया। मेरे को सिर्फ और सिर्फ मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट दिया हुआ था, तो मैंने मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट से मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट निकाल लिया। ठीक है मैम, 0.75, 0.25। जब मैंने इन दोनों का रेशियो लिया तो मुझे पता चला कि जो इनका रेशियो होता है वही moles of solute upon moles of solvent का रेशियो होता है। ठीक है, तो मैंने इन दोनों चीजों को ऐसे लिख लिया। मुझे मोलालिटी निकालनी है। मोलालिटी का फॉर्मूला होता है moles of solute upon mass of solvent in KG. मुझे मोल्स ऑफ सल्यूट तो दिख रहे थे, लेकिन मुझे मास ऑफ सॉल्वेंट निकालना था। मेरे पास सॉल्वेंट के मोल्स हैं और मुझे पता है कि सॉल्वेंट वाटर है, तो अगर वाटर है तो मैं यहाँ पे वाटर के molar mass से अगर मोल्स को मल्टीप्लाई कर दूं तो गिवन मास ऑफ वाटर मिल जाएगा। तो ये पूरा मेरे पास गिवन मास ऑफ वाटर आ गया, किसके अंदर, ग्राम्स के अंदर। लेकिन मैम मोलालिटी में तो केजी में होता है, तो मैंने इसको केजी में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड कर दिया। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा मेरे को मोलालिटी दे रहा था। अब इक्वल टू के इधर जो जो मैंने मल्टीप्लाई किया है वो वो मुझे इधर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यस, अब वो मोलालिटी है, यानी कि ये भी मोलालिटी ही है, ये मोलालिटी के इक्वल ही आएगा। तो मोल फ्रैक्शन का रेशियो वन अपॉन थ्री आया था, वैल्यू पुट करी और मोलालिटी कैलकुलेट कर दी। ठीक है, so this is very very important my dear students कि आप इस क्वेश्चन को जरूर अपने आप करो। पहली बार में नहीं होता है, लेकिन इस क्वेश्चन को करना है। ये प्रीवियस ईयर में जेई में भी पूछा गया है, नीट में भी पूछा गया है और ये रिपीट होता रहता है। सो, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, आई होप आप इस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करोगे। ठीक है, सो विद दिस हम अपने सेशन के एंड पर आ गए हैं। हमने पूरा mole concept चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से समझा है। And now I want to motivate you, और I would better से कि मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर आप कहीं पे मन में ऐसे आ रहा है कि नहीं यार अब मेरे से नहीं हो पा रहा है, मैं थक गया हूँ, मैं इतना नहीं पढ़ सकती या पढ़ सकता, तो this is your goal my dear students, this is your goal. And इस गोल को अचीव करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। जो चीज़ नहीं समझ आ रही उसके पीछे ज़बरदस्ती पड़ जाओ कि करना ही है, ऐसे कैसे नहीं समझ आ रहा, ईगो पे ले लो उस चीज को और बेटा you have to understand each and every topic. जो जो चीजें पेपर के लिए जरूरी हैं वो सब चीजें आपको पढ़नी है। Let me tell you, twelfth समझने के लिए इलेवेंथ के टॉपिक्स क्लियर होना बहुत जरूरी है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि इलेवेंथ छोड़कर सीधा ट्वेल्थ पढ़ लूं तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए अपने ड्रीम को हर दिन याद रखो and you will be motivated. आपको किसी और से मोटिवेशन वैसे भी नहीं चाहिए, है ना। यस, सो आई होप आप सभी पढ़ाई बहुत अच्छे से करेंगे। सारे टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं and thank you so much my dear students कि आप इस सेशन के एंड तक अगर आप आए हो तो इसका मतलब है that you are serious in your studies, ठीक है। क्योंकि ये इतना लंबा सेशन था कि कोई भी गिव अप कर देता। अगर आपने अभी तक गिव, गिव अप नहीं किया है, this means that you have that determination, ठीक है। You can do this and you will definitely do this. So keep studying my dear students. हम नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। अगला चैप्टर हम एटॉमिक स्ट्रक्चर करेंगे एंड जैसे हमने ये mole concept को एक्सेल किया है सेम उसी तरह से हम अपना नेक्स्ट चैप्टर भी एक्सेल करेंगे। So I hope all of you enjoyed a lot. Do let me know in the comment section कि हाँ मैम ये हमें समझ आया, ये पार्ट हमें सही लगा, ये बढ़िया लगा। आप जब मुझे मोटिवेट करते हो तो मैं और मोटिवेट होती हूँ, मुझे और अच्छा लगता है, तुम ही मेरी मोटिवेशन पिल्स हो, ठीक है। तो मैं उन्हीं कॉमेंट्स और उन्हीं, अ, जो आप मुझे चीज़ें बताते हैं, बोलते हैं, वही मुझे मोटिवेट करती हैं और मैं आपके लिए और अच्छे लेक्चर्स लेकर आ पाऊंगी, ठीक है। So keep studying my dear students, we'll meet in the next session. Till then keep studying, bye bye, all the very best.